नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का Bankers Hub YouTube चैनल पर अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे तो दोस्तों स्टार्ट करेंगे आज की क्लास स्कूल में हैं अब टोटल स्टूडेंट तो आप ऐसे दोहजार का 25 परसेंट याने की 500 हो गया ठीके दोहजार का 30 परसेंट याने की 600 हो गया फिर 25 परसेंट याने की 500 हो गया फिर बचा 20 परसेंट याने की 400 हो गया तो यह तो टोटल आप ऐसी निकाल सकते हो यह तो टोट का 25% यानि की 500 लोग इस वाले स्कूल में है, P वाले स्कूल में, फिर 2000 का 30% यानि की 600 लोग हैं Q वाले स्कूल में, 2000 का 25% यानि की R वाले स्कूल में टोटल 500 लोग हैं, 2000 का 20% यानि 400 लोग पूरे इस स्कूल में हैं, तो इसको आप क्या कर सकते हो भई, इस पूरे टोटल में अगर लड़कों को माइनस कर देंगे, तो लड़कियों की संख्या हमको पता चल जाएगी, तो बस वैसे ही आपको निकालना है, question number 1 में क्या बोला है, number of girls in Q and R, तो Q और R की लड़कियां आप लोगों को निकालनी है, तो Q में 600 में 320 लड़के थे, मतलब 280 लड़कियां, R वाले में देखो 500 में 360 अगर लड़के थे, मतलब 140 लड़कियां, तो टोटल कितने हो गए भई, 420, हाँ या ना, जल्दी बताओ, कुछ गलत कर दिया क्या, ठीक तो है यार, कैसे कर दिरे हो, सही है ना, नमबर ओफ गर्ल्स इन Q&R टुगेदर, तो भई, नमबर ओफ गर्ल्स इन Q&R, अगर हमको निकालना है, तो 600 में से अगर 320 लड़के हैं, तो 280 लड़कियां हो जाएंगी, 500 में से 360, अगर लड़के हैं, तो Q&R के boys कितने दिख रहे हैं आपको, 600 दिख रहे हैं, तो यहां पर more or less होना चाहिए था, दोस्तों, एक word यहां पर missing है, क्योंकि लड़कियां कम दिख रही हैं हमको, ठीक है, तो more or less होना चाहिए था, तो आपको दिख रहे है, 600 से 420 क्या है बई, कम है, 180 कम है यहांने 180 आपका आंसर बनेगा, उमीद करता हूँ सभी को समझ में आया होगा, next question जल्दी से आंसर दीजिए, total number of girls in P is what percent less than total students in S? चलिए, काफी लोगों का answer आ रहा है, बहुत easy है, बिल्कुल SBI clerk pre-level का question है, देखे, आपको क्या बोला गया है, total number of girls in P, तो पहले तो आपको P की girls निकालनी पड़ेंगी, P के total कितने थे बई, 2000 का 25% यानि की 500, 500 में अगर 280 लड़के हैं, मतलब 220 लड़कियां हैं, तो आपको पता चल गया, total number of girls in P, is what percent less than total number of students in S, तो S के total कितने थे बई, 20% of 2000 यानि की 400, तो बोल रहा है कि ये जो लड़कियां है, वो इस total से कितना कम है, मैंने आप लोगों को एक formula बताता है, पताया था बई, कितना पॉन किस से multiplied by 100, तो कितना कम दिख रहा है, 180 कम दिख रहा है, किस से कम है, 400 से कम है 180, तो 400 नीचे आ जाएगा, multiplied by 100, तो भई 20 से 20 कटे, 40 से इसको कटोगे, तो 45% आपका answer आजाएगा, उमीद करता हूँ, सभी का answer सेम आया होगा, तो बिल्कुल exact same level के question, आपको exam में देखने को मिलेंगे, तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचीगा, कि ये तो बहुत जादा easy है, ऐसे ही level के question, आपको exam में देखने को मिलेंगे, SBI clerk pre में, जल्दी से answer दीजे, थर्ड वाला, exam बिल्कुल हाँ, जुलाई में हो सकता है, अब notification आ गया, तो मान के चलिए, जुलाई end तक ये postpone हो सकता है, या फिर August 1st, 2nd week तक, जब तक cases डाउन नहीं हो जाते, वैसे दीले दीले डाउन हो रहे हैं, बट और अच्छे से, जब तक recover नहीं हो जाता है, तब तक paper नहीं होगा, अब देखें दोस्तों, यहाँ पर question number 3 का भी answer, काफी लोग दे रहे हैं, क्या बोल रहे हैं हाँ पर, if the table is in pie chart, अगर यह table जो है, यह अगर pie chart में हम convert कर देते हैं, then find the central angle of total girls in Q&P together, with respect to total students, तो बट टोटल students पहले तो आप देखें कितना है, 2000, मतलब बोल रहे हैं कि, अगर हम 2000 students का pie chart अगर ऐसे create करते हैं, आपर बनाते हैं, total क्या है 2000, तो इसका अगर हम pie chart बनाते हैं, तो बोल रहा है कि Q&P में लड़कियां जितनी भी होंगी, उसका central angle कितना होगा, तो Q&P की लड़कियां पहले निकालना पड़ेगा, बई Q में देखो 30% of 2000 मतलब की 600, और P की बात करें तो 25% याने की 500, अब 500 तो total थे, 500 में अगर 280 लड़कियां हैं, ठीक है, वैसे यहां पर देखो 600 में से अगर 320 लड़कियां हैं, तो 280 लड़कियां हो जाएंगी, तो total अगर हम यहां पर बोलें, तो यह कितना हो जा रहा है, बही 2, 2, 4 और यह 500 हो जा रहा है, मतलब 2000 में से अगर हमको 500 का पाई चार्ट में रिप्रेजेंट करना है, तो 1 by 4 होता है, 1 by 4 होता है, इसका 1 चौथाई हिस्सा हो रहा है न भई 500, तो पूरे पाई चार्ट में 360 डिगरी होती है, इसका भी 1 चौथाई कर दो भई, 90 डिगरी आपका आंसर आ जाएगा, उमीद करता हूँ समझ में आया होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, बई 2000 का 500 अगर 1 चौथाई है, तो पूरे पाई चार्ट का 360 डिगरी होता है, उसका भी 1 चौथाई याने की 90 डिगरी आंसर बनेगा न भई, चले इसका आंसर दीजिए, ग्राफ को सॉल्व करना चाहिए पहले, नहीं, ये सब चीजे आज से 2 साल पहले की जाती थी, जब कॉंपिटिशन लेवल इतना हाई नहीं था, अब नहीं कर सकते, अब करोगे तो बहुत पीछे हो फिर आप दूसरों से, कार्तिक जी बिल्कुल सही बात है, परसो आपको पता चल जाएगा पूरा डिटेल में, परसो एक वीडियो आ जाएगा चैनल पर, मैं करीब 15 दिन पहले बता चुका था, 15-20 दिन पहले, कन्फरमेशन परसो मिल जाएगी आप लोगों को, 7 by 8 यहाँ पर, 7 by 8 आंसर यहाँ पर आ रहा है, चलिए, स्टार्ट करते हैं, जिनका सॉल्व हो गया बहुत अच्छी बात है, जिनका सॉल्व नहीं हो, इधर ध्यान दीजेगा, बोल रहा है दोस्तो, if in school Z, भई, school Z तो दिया ही नहीं है, हमको तो PQRS दिया है, तो यहाँ पर Z बना लेते हैं, ठीक है, अब क्या बोल रहा है, total boys are 20 more than the total girls in S, बोल रहा है, जितने भी boys होंगे, वो S की लड़कियों से 20 जादा है, तो पहले तो S की लड़कियां निकाल लेते हैं, भई, S में देखो, 20% of 2000 मतलब की 400, तो 400 में 180 अगर लड़के हैं, तो लड़कियां 220 हो गई, तो आपको बोल रहा है, Z वाले school में जो लड़के होंगे, वो S वाले school की लड़कियों से 20 जादा है, मतलब 240 है, ऐसी होगा, Z के लड़के, S की लड़कियों से 20 जादा है, तो 240 हो गई, वही चीज बोला है, और बोल रहा है कि जितने भी लड़के हैं यहाँ पर, Z वाले school में जितने भी लड़के हैं, वो total का 60% है, total का 60% लड़के हैं, तो भई लड़कियां 40% हो जाएंगी, अगर 60% लड़के हैं Z में, total में से 60% लड़के हैं, तो लड़कियां 40% हो जाएंगी, होंगी ना, तो आपको बोले दर find ratio of total girls in R, तो R की जो लड़कियां होंगी, then find ratio of total girls in R, to that of in Z, तो भई R की लड़कियां, आप निकाल लीजी, R की लड़कियां कितनी हैं, यहाँ पर देखो, यह total 2000 का 25%, यानि की 500, इस में से 360 क्या हैं, लड़के हैं मतलब की 140 लड़कियां थी, तो आपको बोला किया है, then find ratio of total girls in R, तो girls कितनी हो गई, R में 140, यहाँ पर लड़कियां कितनी हैं, 240, तो 7 और 8 ही आपका answer बनेगा, नहीं, 7 और 8 नहीं, sorry, 20 से गाटों कि 7 हो गया, और 12, यार, 7 और 12 आ रहा हैं, आपको कैसे answer दे रहे हैं, अच्छा, sorry, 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 यह boys है, 240, ठीक है, ठीक है, यह boys है, 240, ठीक है, मैं गल्ती से इसको girls ले लिया था, एक मट फिर से बता देता हूँ मैं, यह देखो, यहाँ पर क्या बोला, if in school Z, total boys are 20 more, मतलब यह 240, जो है, यह लड़के हैं, तो बहीं, अगर Z के total जो भी होंगे, उसका 60% लड़के हैं, तो 40% लड़किया होंगी, तो पहले 40% आपको इसका निकालना पड़ेगा, फिर से बता रहा हूँ, ध्यान दीजेगा, बोला था, if in schools Z, total boys are 20 more than, total girls in S, S की लड़किया कितनी हैं, 220, उससे 20 ज्यादा, यानि की 240 लड़के हो गए Z में, जो की 60% है, तो हमको लड़किया निकाल ली हैं, तो लड़किया कैसे निकालोगी, अगर 240, 60% है, तो 40% कितना, ये 3, ये 2, ये 80, 80 into 2, यानि 160, और ये 140 के साथ इसका ratio बताना था, तो ये हो गया 7, ये हो गया 8, 7 by 8 आपका answer बनेगा, ठीक है, बिल्कुल सही है, मैंने थोड़ी सी गलती कर दी थी इसमें, तो उमीद करता हूँ दोस्तों, समझ में आ गया होगा, My idea, सर, खान सर ने पंचर वालो को इतना बुरा क्यों का, अरे देखो यार, मैं भी कुछ कुछ चीजे बोल देता हूँ, अब आप दिल पे ले लोगे हर बात को, तो गलत बात है ने यार, गलत चीजे, ऐसा नहीं करना चाहिए, टीचर अगर कोई भी चीज बो रहा, उसको दिल पे नहीं लेना चाहिए, हम क्या एक्जाम्पल के तौर पर कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं, हमको नहीं पता चलता कि, सामने वाला उस चीज का बुरा मान जाएगा, ठीक है, अब मैं बोल देता हूँ बही, कुछ स्टूडेंट्स को आप बहुत वीक हो, तो आप बुरा मान के बैट जाएगे, क्या, अगर बुरा मान के बैट बैट जाएगे, तो नुकसान तो उन्हीं का है ना भी, हमारा कुछ नहीं है, कॉंट्रोवर्सी जैसे उनके बहरे में हो रही है, वो तो famous हो रहे हैं, अच्छी बात है वो तो अच्छी बात है बहुत फेमस होंगे वो इस चीज से आप ये सब लफडों में मत पड़ो और कभी भी टीचर को जज नहीं करना चाहिए टीचर जो भी चीज बोलता है वो कुछ नकुछ सोच कर ही बोलता है ठीक है और इस टाइप के चीजों से आप कि दूर रहो तो जादा अच्छा है पढ़ाई पर ध्यान दीजिए मैं भी बीच बीच में कुछ भी कुछ बोल देता हूं तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि कल को फिर मेरे उपर भी वीडियो बनाने लग गए सर ने ऐसा क्यों बोला अरे मैं पढ़ा रहा था मुझे जो चीज उस समय सहीं लगी मैंने बोल दिया आप उस चीज का बुरा क्यों मान रहे हो उसको दिल पर मतलिया करो भी है सिर्फ क्लास तक रखा करो उस चीज को अब क्लास में मैं समझाते हुए आप लोगों को बोल देता हूँ आप आलू लेने गए थे आप आलू बेचने गए थे तो क्या सही में आप आलू बेचने चले गए थे या फिर मैं क्या आलू बेचने वालों की इंसल्ट कर रहा हूं ऐसा तो नहीं है न वो तो तरीका है अब ही समझाने का बताने का बोलने का हर किसी का अपना तरीका होता है हर किसी का इंडिविज्वल अधिकार है तो टेंशन मत लीजिए अपना पढ़ाई पर ध्यान दीजिए सराप बहुत मोटे हो गए हो ज्यादा नहीं हूँ यार ठीक हूँ पहले सिर्व ये छूपता था अभी थोड़ा यहां तक छूप रहा है अभी एकदम ज्यादा नहीं हूँ चलिए तो यहां पर आंसर आ रहा है काफी लोगों का देखें दोस्तों क्वेशन में क्या बोल रहा है सबसे पहले तो देखो यहां पर स्कूल दियें पी क्यू आर एस एम नहीं दिया एम को लिग देते हैं अब बोल रहा है कि स्कूल एम में जो बोईज होंगे वो 25 प्रतीशत जादा है more than किस से टोटल गर्ल्स इन क्यू तो भाई क्यू की गर्ल्स निकालनी पड़ेंगी पहले आपको तो क्यू में देखो टोटल कितने हैं 2000 का 30% मतलब की 600 अब 600 में 320 तो लड़के थे मतलब 180 लड़किया है sorry 280 लड़किया है होगा ना भाई देखो टोटल 600 लोग हैं यहाँ पर इस स्कूल में क्यू वाले स्कूल में टोटल 600 लोग है उसमें से 320 लड़के थे तो 280 लड़किया हो गई तो आपको बोर रहा है if in school M number of boys is 25% more than टोटल गल्स इन क्यू तो इसका 25% जादा यहाँ पर boys होंगे लिख देते हैं भई 25% इसका 25% जादा मतलब 300 calculate करके देख लिजेगा 280 का 25% जादा मतलब 125% मतलब 5 by 4 अब 4 से काटोगे 70 70 into 5 करोगे 500 आ जाएगा करके देख लिजेगा ठीक है तो अब आपको क्या बोल रहा है कि अगर यहाँ पर लड़के साड़े 300 हैं M वाले स्कूल में and ratio of boys to girls in M इस साथ 3 बोल रहा है कि और boys और girls का जो ratio होगा वो 7 और 3 का होगा तो आपको पूरा दर find average number of girls in R and M तो R और M की आपको girls का average निकालना है तो पहले तो R की girls निकाल लेते हैं R में 25% है मतलब की 500 लोग हैं टोटल 2000 का 25% याने 500 500 में 360 लड़के थे मतलब 140 लड़कियां थी अब यहाँ पर देखो यह साड़े 300 अगर 7 unit है तो 3 unit कितना कैसे निकालते हैं जो दिया है उसको उसी के ratio से divide करेंगे जो निकालना है उससे multiply करेंगे तो साड़े 300 दिया है उसको उसी के ratio से divide करेंगे जो निकालना है उससे multiply करेंगे 50 into 3 याने 300 गल्स तो अब आपसे पूछा क्या है भई यह दोनों का average मतलब 145 यह आप कामसर बनेगा सभी का आ रहा होगा भई यह उमीद करता हूँ तीन मिनट का समय मैं दे रहा हूँ जल्दी से बनाने की कोशिश करिए साड़े आठ बजे से मेरी plus class है दोस्तों तो इसलिए जितना जल्दी हो सके इसको complete करते हैं जितने question हो पाएं चार question वैसे मैं लेकर आया हूँ हिंदी में last एक word कट गया है तो वहाँ पर होगा यू लिवाइस ब्रैंड पसंद करता है ठीक है? Confuse मत होईएगा उसमें तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों जिन से नहीं बना इधर ध्यान दिजीगा क्या बोल रहा है 8 people R, S, T, U, V, W, X and Y are sitting in a circle facing the center सभी की सभी center की तरफ face कर रहे हैं तो इसको thread method में बनाएंगे जैसा मैंने आप लोगों को बताया था पहले भी कि अगर एक circle है उस circle को अगर आप ऐसे open कर दोगे तो वो एक straight line बन जाएगी एक धागे की तरफ सीधा हो जाएगा ऐसा ठीक है आगे आपको क्या बोल रहा है कि सभी की center की तरफ face कर रहे है मतलब या तो ऊपर की तरफ होगा या तो लीचे की तरफ होगा अगर हम इस पर बनाते हैं तो ऐसा ठीक है तो कितने लोग है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ठीक है अब आपको क्या बोल रहा है two person sit between we and the one who like leviis तो आपको बोल रहा है कि we और leviis के बीच में दो person है यहां लिख लेते हैं भई वी और leviis के बीच में दो person है ठीक है आगे आपको बोल रहा है the person who like spiker sits adjacent to the one who like leviis spiker वाला जो है वो leviis वाले के adjacent है मतलब कि या तो यहां पर spy हो सकता है या तो यहां पर spy हो सकता है आप पूरा चाहो तो पूरा लिखो वैसे कोशिश करो दोस्तो practice जो चीज हम करते है न घर पर वही चीज एक्जाम में होती है अभी अगर आप पूरा पूरा लिखकर practice करोगे तो एक्जाम में भी पूरा ही लिखोगे तो अभी से छोटा लिखने की आदत बनाई है s likes john players तो इसको सिर्फ john लिखेंगे हम s likes john player यहां पर लिख लेते है s john आगे आपको बोल रहा है r likes flying machine तो r को हम यहां पर लिख देते है fly ठीक है और क्या बोल रहा है आपको and sits opposite to v और r जो है वो v के opposite बैठता है मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है दोस्तों जो पुरानी class में आये है circle में अगर 8 लोग बैठे हैं तो opposite का मतलब होता है बीच में 3 लोग चाहे आप left से count करो ऐसे चाहे आप right से count करो अगर opposite बोला है मतलब बीच में 3 लोग होते हैं तो अगर बोल रहा है कि r को flying machine पसंद है और वो opposite to v बैठा है मतलब r से 3 छोड़ कर v होगा होगा ना आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है दोस्तों you sits opposite to the one who like arrow you जो है उस बंदे के opposite है जिसको arrow पसंद है तो इनके बीच में भी 3 लोग होंगे ठीक है आप बोल रहा w likes wrangler w को wrangler पसंद है and sits second to right of the one who like levis बोल रहा है कि भई लिवाइस वाला जो भी बंदा है उसके second to right में कौन बैठा हुआ है w likes wrangler and sits second to right of the one who likes levis तो इसके second to right में बैठा है w जिसको क्या पसंद है wrangler पसंद है ऐसे second to right में ठीक है और क्या बोला है आपको v likes uspa v को क्या पसंद है uspa पसंद है l likes arrow brand l को arrow brand पसंद है तो यहाँ पर l लिख देते है आगे बोल रहा है t is an immediate neighbor of the person who like Tommy t is the t is an immediate neighbor of the person who like Tommy तो यहाँ पर लिख देते हैं Tommy इसका neighbor कौन है t t is an immediate neighbor of the person who like Tommy y sits third right to s y sits third right to s तो s के third right में y हो जाएगा ऐसा पहला दूसरा तीसरा right third right में आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है दोस्तो you like Levi's brand तो यहाँ पर brand देखिए कौन सा बोला हुआ है you likes Levi's brand तो you को Levi's brand पसंद है यहाँ पर you लिख देते हैं यह you लिखा हुआ है यहाँ पर हम Levi's लिख देते हैं वैसे दोनों चकर लिखने की जरवत नहीं थी ठीक है उम्मीद करता हूँ यहाँ तक सभी को clear हो गया होगा भई condition ठीक है अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कौन सी condition सबसे important चीज तो वही है आपको सिर्फ और सिर्फ इस पर focus करना है कि ऐसी कौन सी condition आपको दिख रही है जिससे दूसरी तीसरी मतलब दो तीन conditions आपकी link हो और आप चीजों को set कर पाओ आपको ऐसा कुछ दिख रहा है यहाँ पर देखिए अच्छे से देखिए इन सारी conditions को जल्दी बताईए दूसरों का नहीं देख के बताना है अपना देखिए अपने इस आपसी बताईए दोस्तों जब आपको पता था कि यू जो है वो लिवाइस है ये लिवाइस लिखा हुआ है मतलब ये भी तो यू ही है अब हमको यू लिवाइस से direction पता है तो भई जिसमें direction पता होता है मैंने आप लोगों को पहले भी बोला हुआ है कि direction वाले को सबसे पहले set करना चाहिए, बहुत easy हो जाता है तो इस पूरी जगा पे आप कहीं पर भी set कर सकते हैं, तो मैं क्या करूंगा पहले you device को कहीं पर भी ले लो भी कहीं पर भी आपकी मर्जी है, तो मैं ले ले लेता हूँ चलो यहाँ पर, यह हो गया you और लिवाइस ठीक है, you device हो गया यहाँ पर अब देखिए, इसके बाद आप लोगों को क्या बोला है इसके बाद आप लोगों को पता है you device जब set कर लिया आपने तो एक छोड़ कर राइट में रैंगलर तो भई हम क्या करते हैं, हम direction ले ले लेते हैं उपर का, सभी का, क्योंकि सभी center की तरफ face कर रहे हैं, मतलब एक ही तरफ होगा अगर एक को मैंने उपर की तरफ बना दिया मतलब बाकी सारे भी उपर की तरफ ही होंगे ठीक है, तो आप देखो यू से second to right में W Wrangler है, तो यू से एक छोड़ कर यहाँ पर हो जाएगा W Wrangler ठीक है, ये वाली condition हो गई हमारी अब देखिए दोस्तों, आप लोगों को क्या पता है, यू लिवाइस के बगल में spiker वाला होना चाहिए, मतलब कि या तो spiker वाला यहाँ पर होगा या तो spiker वाला यहाँ पर होगा दूसरी चीज, यू से दो छोड़ कर V लेना है, तो यू से दो छोड़ कर या तो V यहाँ पर हो सकता है या तो यू से एक person दूसरा person छोड़ कर V यहाँ पर हो सकता है यही दो जगा बन रही है भई क्योंकि इसमें direction नहीं दिया है न आपको तो u से 2% छोड़कर v तो u से right की तरफ में 2% छोड़कर v यहाँ पर भी हो सकता है u से left की तरफ में 1% अब इसके बाद कुछ नहीं है मतलब यह था तो यह दूसरा person इसको छोड़कर यहाँ पर भी कोई भी कही पर भी हो सकता है हमको अभी नहीं पता ठीक है अब देखिए दोस्तों हमको क्या पता है इसके बाद ध्यान से देखिएगा यह condition हो गई थी u device से 3 छोड़कर arrow L सेट करना है अब कहीं से भी आप सेट करो एक ही जगह पर आएगा u device से 3 छोड़कर arrow L आपको रखना है तो u device से 1, 2, 3 छोड़कर यहीं पर आएगा L और arrow यह condition आपकी पूरी की पूरी हो गई उमीद करता हूँ यहाँ तक सभी को समझ भी आया होगा clear है यहाँ तक सभी को clear है सभी को यहाँ तक अराम से समझी भी thread method बहुत जबरदस चीज़ है अगर समझ गए तो कोई आप से जल्दी बनानी पाएगा भी question फिल समझने में थोड़ा सा समय लगता है बस तो यह condition भी हमारी हो गई थी इसको भी मैं काट देता हूँ बचा क्या है भी हमारे पास अब हमारे पास बचा है r fly 3 छोड़कर v uspa ठीक है r fly 3 छोड़कर v uspa अब धोस्तों ध्यान से देखेगा मैं color change करके दिखाता हूँ यहाँ पर हमारे पास जो भी दो चीज़े बच रही है इसमें से एक possibility जो मुझे लग रही है minimum जिसमें बनेगा वो कौन सी है v को यहाँ लेना अगर मैं v को यहाँ लेता हूँ तो क्या हो जाएगा भी एक दो तीन छोड़कर यहाँ पर r fly आ जाएगा अगर r fly यहाँ आ गया तो spy वाला यहीं पर आएगा एक ही possibility बन रही न उसमें तो सबसे पहले हम उसी को check करेंगे जिसमें minimum cases बनते हैं उनको आपको सबसे पहले check करना होता है जिसमें minimum cases होते हैं उसको सबसे पहले check करना होता है क्योंकि उसमें एक ही case है अगर वो गलत हो गया मतलब आपको ज्यादा tension लेना ही नहीं कि दूसरी possibility भी हो सकती है करके तो फड़ा फट इसको check करते हैं अगर मैं V को यहाँ पर लेता तो क्या हो जाता भई यह USPA हो जाता ठीक है तीन छोड़कर R fly एक दो तीन छोड़कर यहाँ पर हो गया R fly तो इस वज़ए से यह SPIKER जो है वो यहीं पर आएगा अब बचा क्या है दोस्तों आप लोगों के पास इसके बाद और देख लेते हैं और कुछ बच गया क्या हमारे पास यह condition तो हो गई S John रखना है और 2 छोड़कर Y रखना है ठीक है तो अब दोस्तों अगर मैं S John को यहाँ पर रखूँगा न तो 2 छोड़कर मैं यहाँ पर Y नहीं रख पाऊँगा मतलब definitely मुझे S John को यहीं पर रखना पड़ेगा जिस वज़ए से 2 छोड़कर Y यहाँ पर आ जाएगा तो दोस्तों हमारे पास क्या चीज़ बचिए है कि T जो है वो Tommy का neighbor है मतलब T को यहाँ पर रखोगे इसका इस तरफ neighbor मतलब यहाँ पर आ गया Tommy क्या यह सही है जल्दी से एक बार चेक करके बताईए क्या यह सही है इसको हम बोलते हैं दोस्तों minimum possibility मतलब जिसमें आपकी possibility जल्दी चेक हो रही है उसको आप पहले चेक करके देखोगे क्योंकि होता क्या है 70% cases में question पहली बार में ही solve हो जाता है आपको दूसरी possibility चेक करने की जर्वाती नहीं पड़ती यह कोई trick नहीं है यह सिर्फ एक approach है जिससे आप अपने multiple possibilities को reduce कर सकते हो तो इसको हम बोलते है minimum possibility अगर मैं V को यहाँ पर लिया होता तो क्या होता भाई अगर मैं V को यहाँ पर लिया होता तो 3 छोड़कर आप यहाँ पर रखते R fly को रखते की नहीं रखते चेक करके देखना भाई यह आपका answer सही है अब दूसरी possibility V को यहाँ पर लेकर आप चेक करके देखना आपका यहाँ पर आता spiker यह sorry V से यह R fly यहाँ पर आता just आपको चीजों को change करना पड़ता क्या चीज गलत होती किसी ने चेक की है तो जल्दी बताओ भी क्या चीज गलत होती मैं चेक कर भी लेता हूँ यहाँ पर बता भी देता हूँ आप लोगों को अगर हम V को यहाँ पर लेते तो आपका 3 छोड़ कर यहाँ पर हो जाता R fly जिस वज़े से spiker यहाँ पर हो जाता और U device तो है ही इसके अलावा आपका W Wrangler L arrow तो इसमें हमारा क्या गलत होता S John रखने के लिए है ना S John से 2 छोड़ कर Y नहीं होता S John से 2 छोड़ कर Y spiker में जाता यह होगी आपका S John 2 छोड़ कर Y ठीक है इसमें दोस्तों आप लोगों का जो condition गलत होती वो Tommy वाली condition जो है वो गलत हो जाती बना के देखेएगा भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा ठीक है चेक करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा और जैसे जैसे आपकी practice अच्छी होते जाएगी आपको चीजों का समझ में आने लगेगा कि भी कौन सी possibility कहाँ पर आपको पहले check करनी है कौन सी बाद में check करनी है दोनों एक साथ check करोगे तो दिक्कत होगी तो कहीं भी एक जगह से हम start कर लेते हैं जैसे कि यहां से हमने बनाया था T से हम start करते हैं right की तरफ में देखते हैं तो क्या क्या है भी T से यह देखो T से start करते हैं T से यह देखो T XSR T अच्छा ठीक है वो दूसरा answer है दो उसको मत देखेगा ठीक है वो थोड़ा गलत है उसमें मैंने change किया नहीं है तो यह हमारा answer perfect है आप लोगों ने बनाया है ना एक बार बता दीजे भई जिसने भी बनाया है मैंने उसमें थोड़ा changes नहीं कि यह question में जो नाम थे उसको थोड़ा change करना था उस वज़ा से वो answer गलत दिख रहा है आप लोगों ने बनाया है सही है कि नहीं जल्दी एक बार चेक करके बता दीजे भई एक आथ दो question में और दोस्तो जो भी thread method use नहीं करते हैं अभी नया नया देख रहे हैं हो सकता है दोस्तो आप लोगों को confusion हो tension हो कोई भी चीज जब हम first time देखते हैं तो हमको ऐसे ही लगता है कि यह तो बहुत hard है लेकिन जब आप उस चीज की practice करने लगेंगे जब उस पर थोड़ा सा time spend करेंगे आपको चीजे समझ में आएंगी झाल यह आप SSC और बैंक की तैयारी साथ में नहीं करोगे तो ज़्यादा अच्छा है वैसे अभी कोविट की वज़े से lockdown है एक्जाम थोड़े लेट होंगे आपके पास समय है दोनों चीजों पर focus करने का चाहो तो कर सकते हो लेकिन जैसे ही exam के dates announce होंगे तो किसी एक पर ही आपको focus करना पड़ेगा अभी से अगर आप पहले से तैयारी अच्छी खासी कर लोगे तो शायद दोनों ही चीजें हो जाए एक साल हो गया करते करते तो बहुत अच्छी बात है फिर कर सकते हैं फिर आप झाल हो जाए चलिए उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगोंने solve कर लिया होगा start करते हैं at least conditions तो note कर ही लिया होगे अभी तक तो साथ में देखते जाईए भी क्यों solve नहीं हुँ आपसे इधर ध्यान दीजे कैसे solve करना था 8% ABCDEFG and H parked their car in a straight line facing towards north direction but not necessarily in the same order each of them has different car सभी के बास अलग लग कार से हैं not necessarily in the same order तो आपको बोला गया है कि 8 लोग एक रो पर ऐसे अपनी कार पार्ट करते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है सभी के सभी north की तरफ face कर रहे हैं आगे क्या बोल रहा है G parked his car third to right of the one who has Honda car और क्या बोल रहा है H does not have Mercedes car H के पास Mercedes car नहीं है A and E parked their car adjacent to each other A और E ने अपनी गाड़ी एक साथ पार्क की हुई है adjacent साथ में हैं दोनों के दोनों Neither A nor E has either Honda or Mercedes car A और E के पास Honda और Mercedes दोनों ही नहीं है तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर A और E नहीं आएंगे यहाँ पर भी A और E नहीं आएंगे आगे क्या बोल रहा है H parks his car third to right of the one who has Tata car H ने अपनी गाड़ी कहाँ पर पार्क की है टाटा वाले के third to right में ऐसी बोला है H parks his car third to right of the one who has Tata car Tata से पहला दूसरा तीसरा ठीक है Only 2% park their car between E and the one who has Audi car तो E और Audi के बीच में total दो लोगों ने गाड़ी पार्क की है ठीक है E और Audi के बीच में दो लोगों ने गाड़ियां पार्क की है आगे क्या बोल रहा है Maruti car is parked on the immediate left of D D के immediate left में Maruti car है हाँ पर लिख देते हैं भी D के immediate left में ऐसे Maruti हो जाएगा आगे बोल रहा है Only 1% park his car between E and B E और B के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक ही गाड़ी है तो ऐसा लिख देते हैं E से एक छोड़ कर B Neither A nor E park their car adjacent to G तो A और E ने G के adjacent में पार्क नहीं किया मतलब ये वाली जगब पे A और E नहीं होंगे ये वाली जगब पे A और E नहीं होंगे ठीक है इसके अलावा देखिए दोस्तों और क्या बोल रहा है आपको Neither A nor E ये तो हो गया C parked his car second to left of the one who has Audi car C ने second to left में पार्क किया है Audi वाले से तो Audi से second to left मतलब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं भी ये देखो C ने second to left में Audi वाले से पार्क किया है ऐसा C parked his car second to left of the one who has Audi car आगे आपको क्या बोल रहा है दोस्तों बफरिंग का इश्यू आ रहा है बोल रहे हैं कुछ लोग सही चल रहा है आवाज आ रही है सही से ठीक है बीच में कुछ इश्यू हुआ होगा अब ठीक चल रहा है देखे क्या बोल रहा है आपको आगे E does not have Toyota और Ford car E के पास Toyota और Ford car नहीं है तो हम इसको ऐसा बोल सकते हैं भी ये देखो E के पास यहाँ पर ऐसा करके लिख देते है Toyota और Ford car नहीं है ठीक है और क्या बोला है The one who has Ford car parked his car at the extreme end of the line Ford वाले ने extreme end पे अपनी गाड़ी पाक की है दोस्तो इतना लिखने के साथ मुझे ये चीज तो समझ में आ गई इतनी condition लिख कर क्या किसी को दिमाग में ये चीज आया कि A और E शायद end पर हो सकते हैं अगर आपको समझ में आ गया तो मान के चली कि आपकी understanding धीरे-धीरे develop हो रही है सिर्फ condition लिखते-लिखते ही चीजें दिमाग में अपने आप solve होने लगती है ये जितनी condition लिखाने है conditions को merge करके लिखते समय ही दिमाग में ये आना चाहिए अगर E के password नहीं है मतलब definitely A के password हो सकता है A end पर हो सकता है ये सब चीजे दिमाग में अभी मेरे चल रही है आपके भी दिमाग में चलनी चाहिए शायद भई जरूरी नहीं है कि हो ही जाएगा बट शायद वैसा हो सकता है तो चलते हैं चेक करके देखते हैं ठीक है क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ भई क्योंकि देखो यहाँ पर आपको यह इतनी सारी चीजे दिख रही है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे टोटल छे दिख रहा है जिसमें से A और E यहाँ नहीं हो सकते यह एक जगा पर A और E कैसे रगदोगे भई यहाँ पर भी A और E नहीं हो सकते, यहाँ तो G है यहाँ भी A और E नहीं हो सकते, यहाँ भी A और E नहीं हो सकते तो definitely A और E या तो इस तरफ end पर होंगे या तो A और E इस तरफ end पर होंगे ठीक है, इतनी बात तो हमको clear हो गई भई अब दोस्तो अगर आप लोगों को पता है और क्या है इसके बाद पहले तो और देख लेते हम यहाँ पर कि क्या और सेट कर सकते हम तो D के लेफ्ट में है मारूती टाटा से दू छोड़ कर H C से एक छोड़ कर A-D और क्या है E से दू छोड़ कर A-D तो A-D से एक छोड़ कर C यह देखे दोस्तो ध्यान से देखेगा अब यहाँ पर मैं इस चीज को समझा रहा हूँ let's suppose भई हमको नहीं पता हम क्या करेंगे हमको यह तो पता चल गया ना भई कि A और E जो है वो end पर आ रहे है A और E जो है वो end पर आ रहे है अब यहाँ पर आपको क्या करना है भई A और E को अगर end पर लेना है तो मुझे एक चीज़ तो दिमाग में यह आ रही है कि अगर बोल रहा है A और E के पास यह देखो A और E साथ में होने चाहिए E के पास ford नहीं है और last में आपको क्या बोला है कि ford car parked his car at the extreme and मान लेते हैं कि यह ford था तो भी यहाँ पर तो E हो नहीं सकता मतब definitely A होगा यहाँ पर E होगा अभी काफी लोग यह सोच रहे हों कि सर उधर भी तो हो सकता है कोई दिक्कत नहीं है आप वहाँ पर रख दो बात एक ही है बात एक ही है अगर मैं इस board को ऐसे करके पूरा ऐसे घुमा दूँ जो कि मैं घुमा नहीं सकता आप अपने page को घुमा कर देखिएगा ऐसा बना लो A और E को और ऐसे पूरा page को ऐसे turn कर दो तो A और E आपको उस end पर दिख जाएंगे तो जो चीज आप page घुमा कर देख सकते हैं उसको जबरदस्ती लिख कर क्यों देखना है page घुमा कर देख लेना भाई अगर change करना होगा तो तो यहाँ पर हमने लिख दिया A, forward और E अब हमको क्या पता है E से 2 छोड़ कर Audi है तो E से 2 छोड़ कर यहाँ पर Audi लिख देते हैं ठीक है अब दोस्तो हमको पता है Honda जो है वो E पर नहीं आ सकता यहाँ पर तो अगर मैं Honda को यहाँ लेता हूँ तो चेक करते हैं क्या होगा अगर मैं Honda को लेता हूँ यहाँ पर तो Honda से 2 छोड़ कर G मतलब कि यहाँ पर G हो गया G से 1 छोड़ कर Mercedes मतलब कि एक छोड़ कर यहाँ पर Mercedes हो गया ठीक है इतनी चीज़े तो हो गई हमारी अब हमको पता है Audi से 1 छोड़ कर C लेना तो Audi से 1 छोड़ कर यहाँ पर C हो जाएगा Honda में अभी तक कि हमारी condition देखिए दोस्तों, ये वाली condition हमारी हो गई है, ये condition हमारी हो गई है, ये condition हो गई है, E से 2 छोड़कर और D हो गई है, E से 1 छोड़कर B रखना है, तो E से 1 छोड़कर यहाँ पर B हो जाएगा, ठीक है, D के just left में मारूती आपको रखना है, तो आप D को कहा पर रख सकते हो, A और E साथ में ये condition हो गई है, टाटा से 2 छोड़कर H रखना है, और क्या बच गया है, टाटा से 2 छोड़कर H रख सकते हैं, बस तो टाटा जो है, वो B में हो सकता है, या फिर E पे हो सकता है, ठीक है, अब देखो दोस्तों हमारे पस क्या बच रहा है, हमा यहां तो फॉर्ड है, यहां अगर मैं टाटा को रखना चाहूं तो E में टाटा नहीं हो सकता, E में टाटा नहीं हो सकता, यहां टाटा होई नहीं सकता, तो इसको देखो यहां तो Honda है, यहां भी टाटा नहीं रख सकते, यहां पर अगर मैं टाटा को रखूंगा, तो क्या मारूती नहीं रख पाऊंगा पर अगर मैं D को यहाँ पर रखता हूँ तो यहाँ पर मैं मारूती रख पाऊंगा हो जाएगा अब देखो आपको क्या पता है दोस्तों कि E के पास Toyota नहीं होना चाहिए अगर E के पास Toyota नहीं होना चाहिए तो जी के पास टोयोटा हो जाएगा, बचा क्या है भी आपके पास, क्या बजिया, एक नाम कौन सा बचा है या, रेनॉल्ट बचा था, लिख दो यहाँ पर, और बचा क्या, A, B, C, D, E, F, क्या ये सही है, एक बर चेक करके बताईए जल्दी से, सही है, देखें दोस्तों, अभी तो काफी लोगों के मन में डाउट चल रहा होगा, कि सर कैसे आप लेके कर दिये, अभी देखो, जो पुरानी क्ला से सटेंड करते हैं, उनको पता होगा, मैं अक्सर लेक्ट से स्टार्ट करता हूँ, इसके मतलब पीछे का reason क्या है दोस्तों, इसको हम बोलते है minimum possibility, ये काफी लोग समझते नहीं है, लोगों को लगता है कि तुक्का है, तो तुक्का ही तो है भई, 70% cases में ये चीज़ सही हो जाती है, अगर मान लोग कि ये left end पे नहीं भी होता, तो हम क्या करते, हम इसका direction प possibility में question solve होते हैं, सिर्फ और सिर्फ दिमाग का खेले दोस्तों, आपकी understanding अच्छी होनी चाहिए, आपको चीज़े समझ में आनी चाहिए, अब मैं बोलूगा भई, इसको अगर घुमा देंगे तो कैसा दिखेगा, तो नहीं होगा, अगर मैं बोल रहा हूँ, इसको मैं घु यहां गया, Toyota यहां गया, Maruti यहां गया, Mercedes यहां गया, खतम, यह तुरंट आपके दिमाग में आनी चाहिए, अगर यह चीज़ दिमाग में आती है, बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी आती है, तो develop कीजिए उसको धीरे धीरे, जितना जादा puzzle को आप समय दोगे, उतन आती आठ दस दिन ठीक है, मत बनाईए, लेकिन दस दिन के बाद स्टार्ट कर दीजे, लेट मत करिये, ठीक है, चलिए, तो यह question है, दोस्तों, बनाने की कोशिश करिए, देखते हैं, कौन answer देता है, जल्दी से जल्दी फटा-फट, SBI clerk prelims level का यह है question, किसी भी question में एक मिन आज doubt session होगा दोस्तों, इस class के थोड़ी देर बाद, काफी दिनों से doubt session नहीं हुआ है, doubt मतलब कि आपके जो भी banking exam से related doubts है, question answer वाले नहीं, मतलब कोई question में solve नहीं करवाऊंगो वहाँ पर, general doubts होते हैं आपके preparation के, तो उस पर session होने वाला है live, मुहित जी मैं teaching नहीं छोड़ रहाँ, पढ़ाना बंद नहीं होगा, यूट्यूब पे classes थोड़ी बढ़ जाएंगी, हर दिन की दो class होना चालू हो जाएगा next month से, और साथ ही साथ एक app भी launch होने वाला है बहुत जल्द, चले काफी लोगों का अंसर आ रहा है, बी, तो देखते हैं दोस्तों, देखें यहाँ पर क्या है question में, question को पहले तो data को समझी, यह data क्या दिया हुआ है, यहाँ पर bar graph में आपको यह जो values भी गई है, यह total population है, total population, ठीक है, अब total population में male भी हो सकते हैं, female भी हो सकते हैं, तो वही चीज यहाँ पर बता दिया है कि जो भी city का total population होगा, उसमें male कितने है, female कितनी है, उसका यहाँ पर आपको ratio बता दिया है, ठीक है, तो आप इस ratio से कितने male हैं, कितनी female है निकाल सकते हैं, अब दूसरी चीज, total population से एक और चीज आप निकाल सकते हैं, भी, total population में होंगे पढ़े लिखे होंगे कुछ लोग अनपढ़ होंगे तो वही चीज यहाँ पर दिया हुआ है percentage of literate population मतलब इस total population का 25% पढ़े लिखे हैं literate है मतलब कि 75% क्या हो जाएंगे इलिटरेट हो जाएंगे तो इस तरीके से आप सारी क्वेशन को क्वेशन में देखेंगे यहाँ पर क्या बोल रहा है आप लोगों को if in city M city M की बात कर रहा है ठीक है 45% of illiterate population is female तो भई सबसे पहले तो देखो M में 5000 क्या थे total थे अब 5000 में से यहाँ पर देखो बढ़े city M में 40% लिटरेट हैं मतलब पढ़े लिखे हैं हमको क्या बोल रहा है illiterate यानि कि 60% illiterate तो 60% होंगे न अगर 40% लोग पढ़े लिखे हैं तो 60% लोग अनपढ़ हैं और उनकी ही बात कर रहा था तो इस 5000 का 60% आपको निकालना है बढ़े निकालने की ज़रूत नहीं है आगे क्या बोल रहा है 45% of illiterate population इस females मतलब इसका भी आपको 45% निकाल देना है यह total illiterate है अब illiterate में मेल और फीमेल दो तरीके के लोग होंगे तो आपको फीमेल निकालना है और बोल रहे हैं वह 45% है तो कैसे निकालोगे 45% 60 का मैंने पिछली क्लास में भी आप लोगों को बताया था भी percentage calculate करते हो तो पैतालीस अगर निकालना है पहले 50 निकालो फिर पांच माइनस करो तो इसका 50% कितना होता है 30 30 में मैं 5% माइनस करूंगा इसका 5% कितना होता है 3 तो अगर मैं 30 में 3 माइनस कर दो मतलब 27% मैं बो बोल सकते हैं कि females है 33% बोल सकते हैं मेल से हैं भई मैं percentage से ही निकाल रहा हूं मैं value नहीं निकाल रहा हूं यहाँ यहाद रखेगा percentage से ही आप पूरा करोगे calculation तो ज्यादा आसान होगा अब आपको क्या बोल रहा है देन number of male who are illiterate in city M is how much more or less than number of females in city तो बोल रहा है कि भई जो male हैं यहाँ पर जो male हैं यहाँ पर city में तो male कितने हो जाएंगे भई यह 5000 का 33% निकाल लो उतने male हो गए ठीक है 5000 का आप 33% निकाल लो कितना हो जाएगा 33 into 5 कर लो भई आपका आजाएगा males ठीक है तो इसको मैं ऐसी लिख लेता हूँ यहाँ पर 33 into 500 33 into तो यह आपके जो आएंगे भई यह males आजाएंगे क्योंकि 5000 है वैल्यू आप इसमें 0 भी लगा लो ठीक है यह आपके males आजाएंगे यहाँ पर उमीद कतो है यहाँ तक सभी को समझ में आ जाओगा आप बोले कि यह कितने जादा या कम है किस से number of females in city o तो city o की females कितनी हाँ यह ना जन्दी बताओ समझ में आ रहे है कि नहीं भई समझ में आ रहे है ना तो देखो आगे o में female आपको निकालना है तो भई o की female कैसे निकालोगे 45 100 का अगर 1 और 2 के ratio में डिवाइड करते हो तो 1500 और 3000 आता है तो आपसे पूछ रहा था यह 33 इंटू 50 जो है वो 3000 से कितना कम या जादा होगा जल्दी बताओ solve कर लो भई जिन्होंने answer नहीं दिया था अब answer आप दे सकते हो 33 इंटू 50 जो कर रहे हो यह वाली value 3000 से कितना कम या जादा है percentage की तो बाती नहीं हुआ है सिर्फ value आपको calculate करना है इसको multiply करो और 3000 से देख लो कम है कि जादा है B answer देने वाले कहां गए भई मुझे ऐसा doubt हो रहा था इसलिए मैं इतनी देर से बूझर था मुझे लगा कहीं मैं तो नहीं गलत कर रहा हूँ पर answer तो सच में 1350 आ रहे है भई B वाले जो शुरुआत में answer दे रहे थे कैसे ला रहे थी भई कहां से ला रहे थे मुझे भी confuse कर दिये थे मैं बुला answer कैसे गलत हो रहा है मेरा ठीक है देखो भई इसको जब आप multiply करोगे तो यह कितना हो जाता है 5-3-15, 5-3-15 मतलब 1650 1650 जो है वो 3000 से कितना कम या जाद है तो 1650 जो है वो 3000 से 1350 कम है ठीक है आंसर सही है आगे चलते है next जल्दी बताईए एक मिनट का समय आप लोगों के पास समझना important है दोस्तों यह मत देखिए कि कितना slow है कितना fast है सर जल्दी जल्दी करा दू समझ में आना चाहिए चाहिए आदा घंटा लग जाए एक डियाई में quality matter करती है quantity कुछ matter नहीं करती कि आप खुद भी practice अगर घर पर करते हैं то quality study करिए quantity के पीछे मत भागो कि 50 पजुल बनाना है 100 पजल बनाना है 10 डि आई बनाना है 20 डि आई बनाना है चार बनाओ पर ऐसा बनाओ कि कभी जिन्दगी में उसके concept ना भूलो मुझे कुछ नहीं दिख रहा, आप resolution बढ़ाईए भई, मैं भी YouTube पर ही देख रहा हूँ, मैं भी screen पर ही देख रहा हूँ, सब कुछ clear दिख रहा है मुझे, resolution बढ़ाईए अपने settings में YouTube की, Unacademy पर topic wise नहीं, मैं सिर्फ D.I.E. पर focus करता हूँ, अगर आप D.I.E. पढ़ना चाहते हैं, तो वैसे मैं इस series यहां पर भी चालू कर चुका हूँ, मैं बता चुका हूँ, बार बार वही question मत करिए, दो जून को बात की जाएगी उस बारे में, अभी शान्त रहिए भी 10-12 दिन की बात है, वेट करिए थोड़ा, 5, 17, 6, 11, अलग-अलग answer क्यों आ रहे हैं, इतना easy तो D.I.E.E., 442 लोग है, कोई भी नहीं बना पा रहा है, कैसे कर दे रहे हो, चलो ठीक है, बिल्कुल, यहां पर ध्यान देजिए, देखें topic wise दोस्तों, मैं कोशिश करूँगा, मैं बहुत सारे students की request आ रही है, कि quant को topic wise कर अपनी तरब से, आज तक वैसे मैंने arithmetic के topic यहां पर पढ़ाएं नहीं, बट कोशिश करूँगा, कुछ थोड़े बहुत basic concept आप लोगों के हो जाए, वैसे D.I.E.E. के through अगर आप करोगे तो जादा best है, फिर भी अगर आप लोग चाहते हो, तो मैं एक आध क्लास ले लू इशो है, मतलब की आठ हजार का आधा मेल, आधा फीमेल, चार हजार, चार हजार, यह आगया, यह इतना निकल गया, ठीक है, यह ओरली दिख जाता है भी, आठ हजार का आधा, आधा होगा, वन इस तू बन का मतलब, ठीक है, अब बोला है, 20% of the literate population are female, तो सबसे पहले तो 30% लोग literate थे, अगर 30% लोग literate है, और literate में से 20% जो है, वो female है, तो 30 का 20% कितना होता है, 30 का 20% कितना होता है, 6% होता है, तो यह females है, 6% females है, then find the ratio of number of literate male to the number of illiterate female in that city, तो अब आप से पूछ रहा है कि भई, तो इसके literate male कितने होंगे, दोस्तों ध्यान से सुनिए, अगर female 6% है, अगर female 6% है, इस literate वाले में से, 30 में से 6% female है, तो बाकी के 24% जो होंगे, वो male हो जाएंगे, हाँ या ना, बाकी के जो 24% होंगे, वो male हो जाएंगे, तो हम बो आपके पास, अगर percentage of literate population, जो है, literate population, ध्यान से सुनना, अगर literate population जो है, वो 30% थी, तो illiterate population कितनी होगी, 70% होगी, अब इसमें कुछ male और female भी होंगे, हाँ या ना, कुछ male होंगे, कुछ female होंगे, अब ध्यान से देखिए दोस्तों, आप लोगों को पता था ना, भई, कि male भी बराबर है, male ये देखो, आप ऐसा बोल सकते हो ना, 50% male है, 50% female है, भई, total 100% होता है, ये 4000-4000 जो मैंने value लिखी, इसको अगर मैं percentage में बोलना चाहूँ, तो मैं ये बोल सकते हो ना, total population अगर 100% थी, 50% male थे, 50% female है, अब देखो, अगर यहाँ पर आपको male जो है, वो 24% दिख रहे हैं, तो इधर आपके male कितने होंगे, वैसे ही, अगर female आपको 6% दिख रही है, तो यहाँ पर female कितनी होगी, सोचिए थोड़ा सा, भई, total आपको female जो है, वो 50% चाहिए, अगर यहाँ प परसेंट दिख रही है, तो यहाँ पर female कितनी होगी, जल्दी बताओ, समझ में है भई, बहुत सिंपल है यार, देखो यहाँ पर अगर 6% female होगी, हमको total female 50% चाहिए थी भई, यह देखो, 50% male है, 50% female है, अगर 6% female यहाँ है, तो definitely हम बोल सकते हैं भई, कि 44% female यहाँ पर होगी, तो आपसे ratio क्या पूछा था, यह वाले, literate male का, illiterate female के साथ, देख लो भई, number of literate male to the number of illiterate female, तो 24 और 44 का अगर आपको ratio निकालना है, 4 से काटोगे, 6 हो गया, 4 से काटोगे, 11 हो गया, 11 हो गया, आपका answer, आपको value 4000, 4000, यह सब तो कुछ करना ही नहीं था, percentage से direct answer आजाएगा, समझ में आया भई, सभी को फिर से एक बार मैं बता देता हूँ यहाँ पर, ध्यान से सुनिएगा, जिनको नहीं समझ मैं repeat कर रहा हूँ, बई देखो, यहाँ पर L की population की बात कर रहा है, L की population कितनी है, यह number को छोड़ दो, 100% बोलते हैं इसको, total मतलब 100% होता है, अब 100% को अगर 1 और 1 की ratio में मैं divide करूँ, तो यह 50% male हो गए, 50% female हो गई, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, लिट्रेट अगर 30% है, तो illiterate कितने हो जाएंगे, 70% हो जाएंगे, बोला है, लिट्रेट वाले में male जो हैं और female जो हैं, तो female के लिए बोला था, 20% literate जो हैं, वो female है, तो लिट्रेट का 20% female, याने की 30 का 20% निकालोगे, तो 6% female आगे, तो अगर यह 6 है, 30 में से, तो यह 24 हो जाएगा ना, होगा, वैसे ही देखो दोस्तों, अगर आपको total female 50% चाहिए थी, जिसमें से 6 तो यहाँ मिल गई, तो definitely यहाँ में female जो आएंगी, वो 44 आएंगी, तो भीया, हमको यही तो निकालना था, 24 और 44 का रेशियो, तो 24 और 44 का जब आप रेशियो निकालोगे, 4 से काटोगे 6, 4 से काटोगे 11, 11, 11, 11, खटम होगे, अब ही आगे चलते, next जल्दी बनाएए, सौरो P.O.P.R.E. नहीं है, यह समझने वाली बात है, बहुत easy question है, बोल सकते हैं, वैसे P.O.P.R.E. में भी आ सकता है, इस टाइप का, clerical में तो बहुत ही easy आते हैं, पर मैं उतना easy अगर यहाँ पर कराऊंगा, तो students ही नहीं आएंगे class में, फिर सब भाग जाएंगे, कि सर यह तो बन जा रहा है, तो question ऐसा होना चाहिए, जो बनाने में थोड़ा सा दिमाग लगे, समझने वाली चीज है, 40-40 second में answer आएंगे इस question में, find the ratio of total number of literate population in city K and O together, k और O का literate निकालना है, k और O का literate तीन अज़र नौसा, illiterate population L और N की, 56, 35, तीन साथ answer आएगा मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से तीन साथ answer आएगा और ली निकल रहा है यह, और ली निकल रहा है बहुत हलवा question है, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं, बहुत लोग बता दियें, चलिए बहुत बढ़िया भई, अगर यह सब question आपसे बन जाते हैं, बहुत अची बात है, अगर बन जाते हैं तो फिर pen क्यों यूज़ कर रहे हो यार, अब जैसे इस ही question की मैं बात करते हैं, इसको औरली हम solve करते हैं, find the ratio of, हमको ratio निकालना है, ठीक है, किसका किसका ratio निकालना था, number of literate population city k और o की, तो भई अगर मैं k के literate और o के literate की बात करूं, तो k यहाँ पर आप देख रहे हो, 12,000 का 25% कितना होता है, 3000, होता है 3000, 2,0 का 8 आ देते हैं अभी, तो 12,000 का 25%, 30%, 3000 होता है, same चीज़ देखो, o का 20%, भई, o आपको कितना दिख रहे है, 45,00, शुरुवात वाले का double कर दो, 10%, यह होता है, 10%, 45, तो double कर दो मतलब 90, पर यह 900 है, इसलिए यह total मिला कर कितना हो जाएगा, 39 हो जाएगा, देखो, यह 900 क्यों हो रहा है, मैं फिर से इसको बता देता हूँ, जो beginner से उनमें शायद काफी लोगं confused हो गए होंगे, देखिए दोस्तों, आप लोगों को, यहाँ पर जो भी values दिये हैं, उसमें दो-दो-जीरो मैं हटा रहा हूँ, यहाँ से देखो, यह दो-जीरो को मैंने हटा दिया, यहाँ से भी मैंने दो-जीरो को हटा दिया, अब 120 में अगर आप 25 परसंट देखो गे तो 30 आता है, 45 का अगर आप 20 परसंट देखो गे तो 9 आता है, दोनों मिला कर कितना हो रहा है population in city L and N L और N का आपको illiterate निकालना है भई देखो लिटरेट अगर 30 है तो 70% illiterate यहाँ पर N वाले में देखो 50% अगर literate है तो 50% illiterate तो भई देखो L वाले का 70% निकालना है 2 0 8 2 8 7 56 होता है भई 80 का अगर आप 70% निकालोगे कितना होगा 8 7 जा 56 वैसी 50% किसका निकालना था भई N वाले का इसका 50% तो 70 का 50% यानि कि 35 होता है अब यह दोनों को total करो 5 3 8 91 अब divide करके देख लो 13 से तो 13 से divide करोगे तो यह हो जाएगा 3 times और इसको आप divide करोगे तो यह हो जाएगा आपका 7 3 7 आपका अंसर आएगा खीक है उमीद करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा चलिए आगे जलते हैं नेक्स जल्दी बनाईए लेकिन उसका जो फॉर्म आप फिल कर सकते हूँ वह बारा बजए के पहले आपको सब्मिट करके पेमेंट करना है अगर किसी ने भी पेमेंट नहीं किया है SvI Clear का फॉर्म भर दिया है पर पेमेंट नहीं किया है तो जरूर कर लिजेगा भी आज लास्ट डेट है 20 तारिक बारा बजए के बाद आप नहीं कर पाऊगे और रात होते होते दस बज़े के बाद बहुत जादा ट्राफिक भी बढ़ जाता है वेबसाइट पर जिसकी वज़े से वेबसाइट यह ओपन नहीं होती है काफी लोग यह गलती करते हैं आप लोग ऐसा गलती मत करियेगा भई लास्ट डेट के दो-चार दिन पहले ही भर देना चाहिए चलिए आंसर आने चालो हो गए यहाँ पर काफी लोग दे रहे हैं 34 आंसर कुछ लोग दे रहे हैं 28 1 बाई 8 परसेंट आंसर ठीक है चलो इस्टार्ट करते हैं देखते हैं सॉल्व करेंगे पता चल जाएगा क्या अंसर है देखो यह क्वेशन थोड़ा सा थोड़ा मौडरिट लेवल बोल सकते हैं पी ओ लेवल बोल सकते हैं इसको देखे क्या बोला है किए सब्सक्राइब करें 25 के बुए यहां पर कितना के आपको Bak Do000 इसको में दो और यहां थीकर अधर हो तो यह 4800 के ये 7200 हो जाएगा, कैसे करते हैं, total को total से divide करते हैं, जो निकालना है उससे multiply करते हैं, 12000 divided by 5, जो value आएगी 2400 आएगी, multiplied by 2 करोगे तो 4800 आगया, multiplied by 3 करोगे तो 4800 आगया, ये आपकी values निकल गए, वैसे value की जरुवत अभी नहीं है, बट फिर भी आप चाहो तो निकाल सकते हो, ठीक है, अब क्या बोला भी, 12000 का 25% जो हैं वो literate है, यानि कि 3000 literate थे, तो 9000 हम बोल सकते हैं कि illiterate है, 9000 illiterate हो जाएंगे, 75% of 12000, वो illiterate लोग हो गए, अब इसमें से बोल रहा है, मैं यहाँ पर 75% भी लिख देता हूँ, ताकि हम इसको पहले percentage से भी solve कर लें, ठीक है, 9000 यहाँ पर लिख देता हूँ, और यह है कितना, यह 75% के परादा है, 75, क्योंकि 25% illiterate थे, ठीक है, अब आपको बोला क्या 25% of illiterate, तो इसका आपको 25% निकालना है, देखो, अगर आप 75% का 25% easily निकाल पाते हो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप 75% का 25% निकाल पाते हो, बहुत अच्छी बात है, वरना आप 9000 का निकाल लो, ठीक है, बोला क्या है, 25% of illiterate in city K died due to alcohol consumption, in which half who were female, उसमें से आधी female सी, मतब 12%, बोल सकते हैं न, 12%, वो female सी, अब बो रहा है, then number of illiterate males who died due to alcohol consumption in city K is what percent of number of females in city L, वहीं, city L की पहले female निक निकाल लेते हैं, city L की female अगर आपको निकालना है, तो city L में ये देखो, 8000 का 1 और 1, यानि की 4000 females हैं, तो बहुत ये 4000 तो पहली लिख देते हैं, यहाँ पर, multiplied by 100 भी लिख देते हैं, ठीक है, number of, अब क्या निकालना था हमको illiterate male who died due to alcohol consumption in city K, क्या निकालना है, बताओ बहीं जल्दी से, साड़े बारा परसेंट निकालोगी इसका, साड़े बारा परसेंट क्या होता है, बहीं, one by eight होता है, हाँ या ना जल्दी बताओ, जल्दी answer बताओ, तो उमीद करता हूँ, समझ में होगा, बहुत लोगों को अभी बहुत लोग confused ने, बहुत हलवा question था है, समझने वाली चीज थी थोड़ा घुमाने की कोशिश किया है, इसमें, आपको घुमा रहा है वो, और अगर आप घूम गए question पढ़के, पूछा क्या है, तो नहीं ब और वन मतलब की 4000 हो जाता है, तो ये तो आपको पता है कि 4000 फीमेल्स है L में, ठीक है, तो ये तो पता चलिए है भी, इसको तो ऐसी दिख देते है, अब यहाँ पर कौन सी value हमको लिखनी है, जो उपर में आपको दिया हुआ है, बोला क्या है, के वाली city में, जो illiterate है, तो ill illiterate 25 परसंट थे, तो illiterate 75 परसंट हो जाएंगे, ठीक है, अब इस 75 परसंट में बोल रहा है, कि 25 परसंट लोग एलकोहल कंसम्शन की वज़ा से खतम हो गए, उस 25 परसंट का आधा females थी, आधा males थे, मतलब 12% male थे ना, तो आप बोल सकते हो, 12% अगर आपको निकालना है, त आप कर दोगे सीधा-सीधा illiterate का, illiterate का सीधा-सीधा 1 by 8 कर दोगे, मतलब भई, illiterate याने की 75%, के का 75% कितना हो रहा था, 9000, 9000 का 1 by 8 आप कर दोगे, यहाँ पर लिख दो भई, 9000 divided by 8, इसको solve कर दो, आप का answer आ जाएगा, 28, 1 by 8 बिल्कुल सही answer है भई, जिसने भी दिया 34 नहीं आ रहा है, कैसे निकाले भई 34, क्या उट-पटां कर दिये, क्या गलती कर दिये, देखो थोड़ा सा चेक करो, अरे teaching नहीं छोड़ रहा हूं भया, कैसे कर दे रहे हूं यार, बैंक की जॉब छोड़ा था teaching के लिए, अब teaching छोड़ दूँगा, तो मैं क्या करूँग teaching नहीं छोड़ रहा हूं मैं, समझ में आया है बहीं सभी को, अचा कुछ लोगों से ये भी solve नहीं होता है, दोस्तों बहुत ही simple सी चीज है, बहीं देखो, सबसे पहले क्या करना होता है, ये जो upon का sign है, ये बीच वाला, ये बड़ा sign है, ऐसा मान की चलो, जिनको नहीं आत बहीं, वो ऐसा पलट जाता है, मतलब ये जो one है, वो उपर की तरफ चला जाएगा, 4000 जो है, वो यहाँ पर आ जाएगा, ऐसा, और ये into 100 जो यहाँ पर लिखाता है, वो इस वाली line के साथ में ऐसा लगा लो, ठीक है, बस, इसको solve कर दो, ये सब भूल जाओ अब, 4000 के नीच है, इसको पलट दो, उपर ले जाओगे, तो one उपर चला गया, 4000 नीचे आ गया, ये 30 कट गया, ये 30 कट गया, ठीक है, अब 4 से काटोगे, तो ये आपका 25 हो जाएगा, 25 इंटू 9 करोगे, तो 225 हो जाएगा, और 225 डिवाइड बाइ 8 करोगे, तो आपका ये answer आ जाएगा, 28, 1 by 8%, उमीद करता हूँ, दोस्तों, समझ में आया होगा, सभी को कैसे करते हैं, परसेंटेज होता है, सभी के साथ होता है, बहुत सारे ऐसे, काफी कमजोर थे, हाँ, बहुत कमजोर थे, हाँ, बहुत कमजोर था भई, मैं maths में, बहुत जादा, इसलिए मैं उसी level तक जाकर समझाता हूँ, ताकि अगर मेरे जैसे level वाला भी कोई student तो उसको समझ में आ जाए, जो खोशे आरे भई, उसको जादा समझाने की जरुवत नहीं होती, उसको हलका फुलका भी बता दो, तो वो अपने आप कर लेगा, औरली भी मैं बता दूंग, ऐसा ऐसा कर लो, वो समझ जाएगा, तो उसको क्या समझाना, चलिए answer दीजे भई जल्दी से, कल एक mains level DI की class लेंगे दोस्तों, काफी दिन हो गए mains level DI नहीं हुआ है, तो कल एक मैं clerk mains level का DI करवाऊंगा, profit and loss based, तो अगर आप लोगों को profit and loss में दिक्कत होती है, तो कल की class जरूर देखेगा, profit and loss based एक DI करवाऊंगा मैं, clerk mains level का, चलिए काफी लोगों को answer आगया है, easy question है, यह clerk level, total number of male in city N and O together is what percent more or less than the total number of female in city L and M together, इसको दोस्तों, percentage से करने की ज़रूत नहीं है, direct direct value से करते हैं, क्योंकि values बहुत easy हैं, ठीके तो हम direct calculate कर सकते हैं, total number of male in city N and O, N और O के आपको male निकालने हैं, ये और ये, तो कितना कितना हो जाएगा भई, 1500 और 3000 मतलब की हो गया, 4500, ठीक है, आप orally calculation कर लेजेगा, जिनसे बन जाता है, जिनसे नहीं बनता, आप लिख कर कर लो, थोड़ा time लगेगा, आपको लेकिन दीरे दीरे practice हो जाएगी, 4000, 4000 हो गया, तो आपको बोला, ये 4500 जो है, वो इस value से कितना कम है, मैंने आपको एक गाना बताया था भी, जिनको doubt होता है, किसको उपर लिखते हैं, किसको नीचे लिखते हैं, कितना अपॉन किस से multiplied by 100, इस चीज को याद रखेगा हमेशा, जब भी ये आपको दिया जाए न, what percent more less than total, ऐस टाइप का अगर आपको कही पर भी दिखता है, what percent more less, तो आप ऐसा लिख लो भी, कितना अपॉन किस से multiplied by 100, बोला था 4500, 6000 से कितना, कितना कम दिख रहा है, भी 1500 कम दिख रहा है हमको, किस value से कम है, भी 6000 से कम है, तो 6000 को नीचे लिख लो, multiplied by 100, तो ये कटता ह है, four times, four से इसको काटोगे, 25, ये आपका answer, ठीक है, उमीद करता हूँ, दोस्तों, सभी को समझ में आया होगा, तो थोड़ा जादा वेट कर लेते हैं, पार्च मेट का समय दे रहा हूं मैं आप लोगों को, इसको जल्दी से बनाने की कोशिश करिए, देखे, जून में एक दस्त तक शायद पोस्पोन हो सकता है, बट कोई guarantee नहीं है, आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान देते रहिए, क्योंकि कभी भी आएगा, अचानक सिर्फ आपका admit card आजाएगा, और 10-12 दिन बाद paper होगा, तो आप पढ़ाई भी नहीं कर पाओगे, इसलिए अभी से तयारी क कर दो आपका झाल झाल पजल सीखने के लिए जादा समय लग जाता है कभी कबार किसी को तीन महीने लग जाते हैं पूरा का पूरा डिपेंड करता है आप कितनी जल्दी चीजों को समझ रहे हो आप अंडरस्टेंडिंग आपकी कितनी जल्दी ग्रो कर रही है झाल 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 एक दिन में दो मौक लगाना देखो सही तब होगा जब आप उसका अच्छे से कर रहे हो अगर आप अच्छे से करते हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है एक मौक टेस्ट बनाएं पूरा उसका प्रैक्टिस का अच्छा सोर्स होता है मौक टेस्ट चलिए उमीद करता हूँ दोस्तों सॉल्व हो गया होगा काफी लोगों के डन के मैसेज आ रहे हैं तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेशन को उमीद करता हूँ आप लोगों ने बनाने की कोशिश की होगी देखते हैं दोस्तों क्या बोला इसमें पता नहीं होगा जो फस्ट टाइम आये हैं यहां पर क्लास में बहुत ही जबरदस मैथड है दोस्तों ध्यान से सुनते जाईएगा यह चार कौन बेवकुफ लोगे बही पाँच हो गए चलो कोई बात नहीं ठीक है कुछ नहीं कर सकते इधर ध्यान दो तो बही देखो अगर एक स्क्वैर आप लोगों को दिया हुआ है ठीक है अगर इस चीज को समझने की कोशिश करिएगा बहुत आराम से समझाओंगा मैं आप लोगों को अच्छी चीज है बहुत जबरदस चीज है अगर मैं इस वाली लाइन को ऐसे नीचे की तरफ कर दूं तो भी ऐसा बन जाएगी ये वाली लाइन को अगर मैं ऐसे उपर से ऐसे उठा दूं तो ये ऐसा हो जाएगा अब ये पूरी जो लाइन जो है उनको मैं ऐसे नीचे गिरा दूं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा आपको मतलब हम बोल सकत में थोड़ा सा समय लगेगा आप लोगों को एक दो क्लास में आप नहीं सीख पाओगे continue आप 8, 10, 15 क्लासे तक आप देखते जाए और साथी साथ खुद मेहनत करना है अगर आप आपके अंदर सीखने की चाह होगी है कि भई मुझे thread method सीखना है तो definitely आप एक महिने के अंदर बहुत अच्छे हो जाओगे thread में ठीक है चली start करते हैं तो भई हम क्या करेंगे सबसे पहले एक यहां पर row बना लेते हैं यह है हमारा square यह हमारा square है जिसको हमने open कर दिया ठीक अब इसमें total 8 लोग बैठे थे 1 2 3 4 5 6 7 और यह 8 ठीक है 8 लोग हमने बना दिया अब दोस्तों एक बात का याद रखिए इसमें कौन सा corner है कौन सा middle of the side है हमको नहीं पता कौन उपर inside है या outside है नीचे inside है या outside है direction हमको नहीं पता और यह सब सोचना भी नहीं है वो अपने आप question पढ़ते पढ़ते आपको सारी चीज़े clear होते जाएंगी ठीक है चले question पढ़ते है क्या बोल रहा है P who like chess faces outside the table बोल रहा है कि P जिसको chess पसंद है यहाँ पर लिख लेते हैं P को chess पसंद है ठीक है और यह किस तरफ face कर रहा है यह outside face कर रहा है मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि यह उपर की तरफ face कर रहा है मैं बोल रहा हूं यह outside face कर रहा है ठीक है आगे क्या बोल रहा है W sits third to left of P W जो है वो P के third to left में अब हम इसको बना सकते हैं अब हम इस चीज को यहाँ पर draw कर सकते हैं लेकिन एक बात का याद रखेगा अभी मैं जैसे P को यहाँ पर बना लूँगा तो कुछ लोगों के मन में आएगा कि सर आपने P को यहीं पर क्यों रखा अब P को मैंने यहाँ रख दिया मैंने ऊपर की तरफ इसका direction face करवा दिया ऐसा ठीक है अभी कुछ लोगों के मन में आ रहोगा सर ऊपर ही क्यों नीचे क्यों नहीं तो आप नीचे भी face करा लो तो भी answer सहीं आएगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं होती है आप चाहे ऊपर face करा हो चाहे नीचे पहला बंदा जिसको भी आप रखोगे आप उसको कहीं पर भी रख सकते हो और उसका direction कहीं भी face करा सकते हो जिस पहले person को आप रखोगे इसमें उसकी मैं बात कर रहा हूँ ठीक है और middle वाले inside है तो हम बोल सकते हैं कि यह पूरा alternate बनने वाला था एक बाहर एक अंदर एक बाहर एक अंदर फिर एक बाहर फिर एक अंदर तो यार जब एक उपर की तरफ मिल गया तो alternate बना दो एक उपर एक नीचे फिर एक उपर फिर एक नीचे उस तरब भी वैसी हो जाए कि देखो उपर है तो ये नीचे ये उपर बन गया पूरा अब बोला किया भी पी जो है आउटसाइड फेस कर रहा है अगर पी उपर की तरफ फेस कर रहा है मतलब उपर आपका आउटसाइड है नीचे आपका इंसाइड है सेम चीज देखो मिडिल वाले जो थे वो इंसाइड थे मतलब ये मिडिल ऑफ दा साइड था ये वाला कॉर्णर ऑफ दा साइड है मतलब कॉर्णर ऑफ इसक्वार है हो गया बई सब कुछ पता चलिए आप चलो स्टार्ट करते हैं आप क्वेश्चन को तो P को चैस पसंद था लिग देते हैं यहाँ पर बहुत ही easy question है ये हो गया आपका चैस क्या बोला था इस वाली line को देखो W sits third to left of P तो P से पहला दूसरा तीसरा W यहाँ पर बैठा हुआ है अब क्या बोल रहा है two people sit between W and the one who likes rowing बोल रहा है कि W और rowing वाले की बीच में दो person बैठे हैं तो भाई W से दो person छोड़कर यहाँ तो chest है rowing तो रख नहीं सकते है तो W से दूसरे direction में देखो W से यह दो person छोड़कर W से यह दो person छोड़कर इधर कुछ नहीं है मतलब यह वाला person है क्योंकि यह पूरा जुड़ा हुआ है तो इसके बाद अगर कुछ नहीं दिख रहा मतलब यह वाला person तो यहाँ पर आ जाएगा rowing यहाँ पर लिख देते हैं rowing ठीक है आगे देखे दोस्तों और क्या बोल रहा है आप लोगों को both s and t are in the neighbors of you and face inside the table ठीक है तो क्या बुरा s और t जो है वो neighbors है यू के तो हम बोल सकते है s, u, t और यह दोनों के दोनों inside face कर रहे हैं बोल सकते हैं ऐसा मतलब नीचे की तरफ face कर रहे होंगे यह लोग तो अगर मालो नीचे की तरफ face कर रहे होंगे बोथ s and t are neighbors of you and face inside the table तो s और t दोनों के दोनों inside face कर रहे हैं मतलब दोनों के दोना ऐसा direction आना चाहिए और इनके बीच में यू आना चाहिए तो बैई यू यहाँ पर होगा और उसके बाद यहाँ पर s और t में से कोई एक बंदा होगा भई यह देखो यह नीचे वाला यह नीचे वाला दोनों के बीच में यू ऐसे ही होगा हा या ना जल्दी बताओ होगा की नहीं होगा समझ में आया देखो समझना important है इस method से fast कोई method नहीं होता जो square में बनाते हैं उनको लगता है कि वो fast बना रहे हैं लेकिन इससे fast method नहीं होता जब आप सीख जाओगे तब आपको खुदी समझ में आ जाएगा ठीक है समझाने में तो आदा आदा घंटा एक एक गंटा भी लग जाता है भई बनाने में एक से देड़ मिनट लगता है इस method से अब देखिए आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है दोस्तों ध्यान से सुनिएगा आपको बोल रहा है Q who like football sits to immediate left of S बोल रहा है कि Q who like football sits to immediate left of S अगर मैं यहाँ पर S को रखता तो S नीचे की तरफ देख रहा है immediate left में यहाँ पर आप रख सकते हो क्या भई Q को नहीं रख सकते मतब definitely यहाँ पर आप S को नहीं रख सकते थे तो यहाँ T आपका fix हो गया यहाँ S fix हो गया S यह T ऐसा Q fix हुगा क्यों कि बोला है भई T के immediate left में Q रहता है जिसको क्या पसंद है भई football पसंद है अब देखे दोस्तों आगे क्या बोला है the one who likes surfing sits second to right of Q अब Q का second to right यहाँ पर यह वाला परसन आ जाएगा surfing और आगे क्या बोल रहा है आपको R doesn't like surfing R को अगर surfing नहीं पसंद है तो एक ही जगा बचती है यह वाली R के लिए तो बचा क्या है भई P Q R S T U V बचा है V को यहाँ पर रख दो सारे नाम सैट हो गए और देख लेते हैं अब आगे क्या बोल रहा है the one who likes tennis sits second to right of R तो R का second to right यह हो जाएगा भई नीचे देख रहा है तो यह second to right में यहाँ पर आगे tennis और देखो क्या बोल रहा है आपको the one who likes tennis sits second to right of R and sits opposite to the one who likes baseball तो tennis वाला baseball क्या opposite है मतलब बीच में तीन परसन होगे यह देखो अगर opposite आप देखते हो तो इधर भी तीन लोग है इधर भी तीन लोग है तो tennis वाले से opposite में baseball वाला बैठा है मतलब tennis से एक, दो, तीन छोड़कर यहाँ पर रख दो baseball ठीक है अब last में देखो क्या बोल है two people sit between the one who like surfing and the one who like volleyball तो भई surfing से दो छोड़कर यहाँ तो volleyball आ नहीं सकता तो surfing से दो छोड़कर यहाँ पर आ जाएगा volleyball एक sports का नाम बचा है भही क्या था एक sports का नाम देख लो hockey बचा होकी को यहाँ रख देते हैं question आपको solve हो चुका है आपको कुई दो possibility बनाने की जरुवत नहीं थी कुछ लोग दो possibility बनाकर दो दो डब्बे बनाते हैं फिर डब्बा बनाएंगे फिर उसमें arrow खीचेंगे यह सब चीज़े करने की जरुवत नहीं होती दोस्तों चीजों को सीखने की कोशिश करिए देखो main चीज मैं बार बर क्यों बोलता हूं ऐसा कुछ लोग ना अपनी जिद में ही अड़े रहते हैं कि भाई नहीं हम तो square में बनाएंगे वही best है हम तो circle में बनाएंगे वही best है भाई आग घर पे बड़ा सा TV लग जब लखे रते ह जब वह खराब हो जाएगा तो वह बड़ा वाला टीवी आपको भी रखने का मन नहीं करेगा आप भी सोचोगे LCD LED लेकर आते हैं जो latest चल रहा है Nokia 6600, Nokia 1100, mobile अगर आपके पास है वह खराब हो जाएगा तो आप खुद सोचोगे कि चलो यार मेरे पास भी Android phone होना चाहिए ठ समय के साथ approach भी अपनी change करते जाएं, competition बहुत बढ़ते जा रहा है, बहुत जादा बढ़ते जा रहा है, इस method को सीखो, इसको बोलते है thread method, जबरदस्त method है, इसको सीखोगे बहुत जल्दी questions आप बना पाओगे, तो ये है आपका answer, अच्छा कुछ लोगों के मन में एक ची होगा है, ठीक है, तो direct इसी के हिसाब से आप बस देखकर answer दे सकते हो, कोई पूछेगा कि मतलब hockey वाले को face कौन कर रहा है, तो hockey वाले से 3 बंदे को छोड़ दो, hockey से 1, 2, 3 छोड़ दो, volleyball वाला, मतलब S जो है, वो hockey वाले को face कर रहा है, देख लो भी यहाँ पर, hockey वाले को S जो है, वो face कर रहा है, तो सब चीज़ें ऐसी दिखते ही है, आप पूरा का पूरा आप answer बना सकते हैं, चलो, next question भाई, जल्दी से बनाओ, 3 मिनट का समय दे रहा हूँ, मैं आप लोगों को 3 मिनट, इस से जादा समय नहीं लगना चाहिए, जल्दी बनाइए, कुछ लोग यहाँ पर like, dislike खेर रहे हैं, मत करो यार, पढ़ाई करो, सब चीज़ें से कुछ फरक नहीं पड़ता है, किसी को कोई फरक नहीं पड़ता है, आप किसी के वीडियो को कितना like कर लो, like इसलिए बोला जाता है, क्योंकि हम आपकी तरफ से appreciation कैसे मांगेंगे, like दे काफी का समय वेस्ट हो रहा है, तो ये सब समय वेस्ट मत करिए, पढ़ने लिखने का समय है, ये समय आप लोगों का निकल गया ना, तो बाद में बहुत पच्छता होगे, कि काश हम उस समय हसी मजाक ना करके हम पढ़ाई कर रहे होते, तो पढ़ाई पर ध्यान दीजे, औ और लाइफ में कुछ अच्छा करिए, ये सब चीजों को कुछ नहीं रखा, कुछ लोग कमेंट्स में बाते करने में लगे होते हैं, क्वेश्चन बनाओ यार, क्या करोगे बातचीत करके, क्लास खतम हो जाए उसके बात करना बढ़िया बातचीत, चलिए डन का मेसेज भी लागे बाताओ चलिकाफी लोगो के डं के मैसेज आ रहे हैं दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं बहुत लोगों का solve हो चुका होगा काफी लोगों का solve नहीं भी हुआ होगा तो तीन मिनट होने वाले हैं थोड़ा सा और रुख जाते हैं चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों उम्मीद करता हैं सॉल्फ हो गया होगा देखें यहां पर क्या बोल रहा है question में question बोल रहा है seven parcel MnO PQR and S of different colors are placed one above the other in stack but not necessarily in the same order the yellow parcel is placed below the pink one ध्यान से सुनिएगा भई आपको बोल रहा है कि 7 parcel है 7 कुछ लोग ऐसे number लिख देते हैं 7,6,5,4,3,2,1 दोस्तों वो चीज़ आपको तभी लिख रही है जब उसके बारे में कुछ mention किया गया हो कि second number के box पर यह है 7th number के box पर यह है 6th number के box पर यह है ऐसा कुछ बोलेगा तभी करना है वरना dot method का use करेंगे हम अब dot method क्या होता है अगर use होगा तो मैं बताऊंगा भी देखते जाहिए तो क्या बोल रहा थे हैं आप the yellow parcel is placed below the pink one मतलब बोल रहा है कि pink के नीचे yellow होना चाहिए यह pink है इसके नीचे yellow होना चाहिए अब देखो मैंने बीच में arrow क्यों use किया है भी क्योंकि यह बोला है नीचे होना चाहिए ऐसा नहीं बोला है कि just नीचे होना चाहिए या immediate नीचे होना चाहिए अगर immediate बोलता तो मैं ऐसे side में arrow दे देता ठीक है यह आप representation अपने तरीके से कुछ भी बना सकते हो यह मेरा representation है कि pink और yellow के बीच में अगर arrow मैंने दिया है मतलब pink के नीचे कहीं पर भी एक box छोड़कर दो box छोड़कर तीन box छोड़कर कहीं पर भी हो सकता यह ठीक है आगे बोल रहा है two parcels are placed between o and the black parcel बोल रहा है o और black वाले के बीच में दो लोग है ठीक है यहाँ पर बना देते हैं more than two parcels are placed below q more than two parcels are placed below q मतब हम बोल सकते हैं कि q के नीचे कम से कम 3 तो होने ही चाहिए ऐसा बोल सकते हैं more than two बोल है 2 से जादा क्या होता है भी कम से कम 3 फिर 4 भी रख सकते हो 5 भी रख सकते हो 6 भी रख सकते हो ठीक है आगे आपको क्या बो रहा है, blue parcel is placed near r, मतलब कि r जो होगा, वो blue के near होगा, इसका मतलब क्या है भई, r या तो उपर होगा, या तो नीचे होगा, near का मतलब क्या है भई, उसके past में है, तो past में मतलब blue के just उपर, या तो just नीचे, ठीक है, आगे आपको क्या बो रहा है, three parcel are placed below the brown parcel. अब यहां से आपको पता चल गया कि brown के नीचे 3 parcel होने चाहिए. तो यहां पर मैं लिख देता हूँ. यह मैं इसमें बना लेता हूँ पहले तो. ठीक, इसमें बनाऊँगा मैं. तो यहां पर देखें क्या होला आपको? कहां गया? 3 parcel are placed below the brown parcel तो यहाँ पर आप पूरा अपसेट कर सकते हैं इसमें dot method की कोई जरुवत नहीं पड़ेगी 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ऐसे numbering करने की भी जरुवत नहीं थी वैसे तो बढ़ ठीक है समझने के लिए चलता है अपना तो आपको बोला है यहाँ पर कि 3 parcels 3 parcels are placed below the brown parcel तो brown वाले की नीचे 3 parcels होने चाहिए मतलब brown यहाँ पर आगया तो यह brown आगया यहाँ पर आप देखे क्या बोल रहा है 4 parcels are placed between the red parcel and P तो red और P के बीच में total 4 parcels होंगे ऐसा बोल रहा है तो इसको बना लेते हैं यहाँ पर red and P यह हो गया red ब्लैक नहीं होना चाहिए तो black लिखके ऐसे cross कर देते हैं अब बोल रहा है आपको M is placed immediately above O M जो है वो O के just उपर है तो O के just उपर इसको हम ऐसा बना सकते हैं भी O के just उपर M मैंने बताया था भी side में है रो अगर just बोला है तो ठीक है O which is not blue O जो की blue color का नहीं है तो यहाँ पर लिख देते हैं भी यह blue color का नहीं होना चाहिए और क्या बोला है Q is placed near to white parcel Q जो है वो white वाले के pass में है मतलब white के उपर नीचे यहाँ पर ऐसा Q बोल सकते हैं आप ठीक है और क्या है Two parcel are placed between Q and the blue parcel तो Q और blue के बीच में दो है तो यहाँ पर ऐसा लिख देते हैं भाई यह blue Two parcel are placed between the brown parcel and R तो R और brown के बीच में टोटल दो लोग होने चे इसको यहाँ पर लिख देते हैं R से दो छोड़कर brown अब आधे से जादा लोग तो confused इसी में हो जाते हैं कौन सी condition ले एक बना सारी conditions को आप अच्छे से देखो आपको खुदी समझ में आ जाएगा घ्यान से अच्छे से देखो भई थोड़ा सा आपको चीजे समझ में आने लगेंगी कभी भी अगर puzzle को improve कर रहे हैं तो उसको जल्दी बनाने का मत सोचो उस पर जादा से जादा समय दो और उसको सोचने की कोशिश करो कि क्या क्या आप कर सकते हो इसे आपका दिमाग तेज होगा आपकी understanding डेवलप होगी दिख रहा है ना भी सभी को अब देखे दोस्तों ध्यान से सुनना आए हाँ पर मैं चीजे बता रहा हूँ आप लोगों को कि क्या क्या हम यहाँ पर कर सकते हैं एक होता है दोस्तों यह देखो यह जो आपको दिख रहा है न क्यू से दो छोड़कर ब्लू अब इसके दो केसे बनते हैं ध्यान से देखेगा यह क्यू से दो छोड़कर ब्लू है दो cases क्या बनते या तो यह जो blue होगा वो ऐसे नीचे की तरफ होगा या तो यह जो blue है वो Q से कहा होगा भई ऐसा उपर की तरफ होगा ठीक है अब यहाँ पर minimum case कौन सा बनेगा minimum case की बात करते हैं अगर आप Q को ऐसे blue को ऐसे नीचे की तरफ लोगे तो आपको एक, दो, तीन, चार ही परसन दिख रहे है लेकिन अगर आप blue को ऐसे उपर की तरफ ले लेते हो तो कितना हो जाएगा भई एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, टोटल साथ और साथ ही बॉक्स थे मतलब एक ही possibility बन रही है उसको सबसे पहले चेक करो ऐसा क्यों होता है दोस्तों मैं क्यों बोल रहा हूँ ऐसा इस चीज पर फोकस करना भई अगर आप blue को नीचे लोगे न तो possibilities बहुत सारी बनेगी तो बहुत सारी possibilities को चेक करने से best है कि जो एक possibility बन रही है पहले उसको चेक कर लो maybe वो सही हो जाए तो आपका समय बच जाएगा maybe 50% chances है कि वो सही हो जाए तो अगर सही हो गया तो आपका समय बचेगा तो क्या करेंगे भई क्यू को हम क्या करेंगे अब मैं पूरा possibility ले रहा हूँ अलग color से तो ध्यान दीजेगा color मैं different use कर लेता हूँ black use कर लेता हूँ ठीक है तो देखो भई क्या पता था आपको Q से 3 छोड़कर 1,2,3 यहाँ पर Q हो जाएगा possibility है यह ठीक है Q से 2 छोड़कर blue तो Q से 2 छोड़कर मैं blue को उपर की तरफ ले लेता हूँ ठीक है अब देखें दोस्तो blue से related आपको क्या पता है भई कि blue के just उपर या नीचे r होना ची तो blue के उपर तो r हो नहीं सकता नीचे r हो जाएगा अब देखो r से 2 छोड़कर bright लेना है तो r से 2 छोड़कर brown हो जाएगा यह देखो यह आपको यही पर समझ में आ गया कि पर यह चीज गलत थी क्योंकि brown से 2 छोड़कर r लेना थे यह condition तो मैं देखा ही नहीं था ठीक है यह तो मैं देखा ही नहीं था ध्यानी नहीं दिया इस पर इसको लेनी जरुवत ही नहीं पड़ती खेर चलो जब next time कभी जरुवत पड़ेगी इस tag की तो मैं फिर से explain करूँगा ठीक है यहाँ पर तो जरुवत ही नहीं है इस question में जरुवत नहीं पड़ेगी दोस्तो ठीक है यह वाली condition है कि यहाँ पर हमने लिखी हुई है इस पर देखो यहाँ पर क्या दिया ब्राउन से दो छोड़कर R तो ब्राउन तो अल्रेडी सैट है ना तो यहाँ से direct सैट करेंगे हम भाई ब्राउन से आर दो छोड़कर अगर आपको लेना है तो या तो R उपर या R को यहाँ पढ़िए देखो यह वाली condition brown से 2 छोड़कर मैंने R को ले लिया अब R के उपर या नीचे blue होना चाहिए तो भी उपर तो होगा नहीं नीचे ही होगा blue क्या ये चीज possible है सोचो क्या ये चीज possible है हाँ या ना जल्दी बताओ भई क्या ये चीज possible है अच्छा कुछ लोग इसमें confused हो रहेंगे भई ये minimum 3 है ना ये 4 भी हो सकता है 5 भी हो सकता है शुरू में बताया था ये वाली condition देख लो कहा गया more than 2 parcel are placed below Q more than 2 क्यूँके नीचे 2 से जादा होने चाहिए कितने भी हो सकते है अब देखो दोस्तो यहाँ पर न अगर आप blue से रखना चाहोगे न तो blue से 2 छोड़कर यहाँ ये देखो Q Q के नीचे 2 से जादा होने चाहिए भई है ये चीज possible ही नहीं है नहीं है ना possible फिर से देख लो भई ब्लू से 2 छोड़कर Q रखना था तो blue से 2 छोड़कर जब आप Q रखोगे तो Q के नीचे कम से कम 3 तो चाहिए 4 भी हो सकते है 5 भी हो सकते है मतलब आप R के उपर नहीं ले सकते थे हो गया भई R को यहाँ रख दो क्यों R को यहाँ रखे ये देखो R से brown 2 तो brown से 2 छोड़कर R हो गया ठीक है अब R से हमको क्या सेट करना था भई blue जस्ट उपर में तो R से blue जस्ट उपर में अब blue से 2 छोड़कर Q लेना था तो blue से 2 छोड़कर यह क्यों हो गया यह condition भी हो गया अब देखो भई क्या बच गया है क्या ले सकते अब Q के उपर नीचे white यह देखो Q के उपर या नीचे white होना चाहिए तो Q के नीचे तो white हो नहीं सकता तो Q के उपर white हो जाएगा यह वाली condition Q के उपर या Q के नीचे white तो क्यों के नीचे तो white हो नहीं सकता उपर की तरफ होगा यह condition देख लोगी अब white से एक छोड़कर S रखना है तो white से एक छोड़कर S यहाँ पर हो जाएगा यह condition पूरी हो गई और देखो भही इसके अलावा क्या दिख रहा है आपको अब देखो दोस्तों हमारे पास दो चीजे बचती है एक तो M और O को रखना है भही आपको यह दोनों एक साथ रखना है न अगर मैं M और O को रखता हूँ तो O blue हो जाएगा जो की possible ही नहीं है मतलब सिर्फ और सिर्फ यही जगा बचती है जहाँ पर आप M और O को रख पाओगे और कोई भी जगा नहीं है दोनों साथ में चाहिए थे यह वाली जगा और यह वाली जगा यहां रखोगे तो O blue हो जाएगा जो की मना किया गया है मतलब possible नहीं था उपर ही रखेंगे ठीक है चलिए और देखिए भही और क्या हो गया O से 2 छोड़ कर black लेना है इसको भी set कर देते O से 2 छोड़ कर black इसमें तो कुछ था ही नहीं यार question में हलबा question था ये तो अब क्या बज़ गया भाई आपके पास देखो यहां पर red से 4 छोड़ कर आपको P रखना है red से 4 छोड़ कर आपको P रखना है तो भाई आप P को आप कहां पर रख सकते हो P को आप कहां पर रख सकते हो यहां पर रख सकते हो P को तो 1,2,3,4 छोड़ कर यह red हो जाएगा यह देखो यह red हो गया 1,2,3,4 छोड़ कर यहां पर हो गया P क्या बचा है भाई एक नाम बता दो और यह pink के नीचे यह लो रख दो यहां इसमें तो कुछ नहीं था यहर सिखाने लाएग यह तो अलवा question था मैं सोच रहा था कुछ होगर दमदार तभी ज़्यादा लोगों का done message नहीं आ रहा था क्यों नहीं बना पा रहे थे भाई इसको यह तो इतना easy question था पर जल्दी से देखिए question को समझने की कोशिश करिए और अगर आप बना पाते हैं तो answer भी दीजिए तो देखते हैं कितने लोग answer दे पाते हैं इस question का जल्दी से जल्दी answer देना है pre-level का question है और दोस्तों जिनसे question बन जाते हैं आप लोगों से एक ही request करूँगा कि अगर आप से question बन जाते हैं तो try करो orally solve करने का क्योंकि pen से अगर आप pen use करके अगर आप बना पा रहे हो तो जितना जादा आप try करोगे orally solve करने का आपका memory बहुत बढ़ेगा और calculation आपका fast होगा तो घर पे practice के दोरान जरूर आप orally calculation करने की कोशिश करिए अगर आप से questions बन जाते हैं तो चलिए काफी सारे लोगों का answer आ गया है तो एक बर मैं इसको explain कर देता हूँ देखे दोस्तों यह जो graph आप लोगों को दिया हुआ है इस graph में सबसे पहले तो चीजों को समझे क्या बोल रहा है यह आपको बोल रहा है कि percentage of students who cleared the written exam मतलब आपको बता रहा है कि यहाँ पर कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने written exam clear कर लिया है दूसरा आपको बोल रहा है total number of students who appeared in the interview in the written exam तो मतलब कि सिंपल सी बात है अगर माल लो 100 बच्चे पेपर दे रहे हैं तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि 100 के 100 पास हो जाएंगे कुछ limited ही पास होंगे सेम चीज यहाँ पर देखो 8000 लोग अगर पेपर दे रहे हैं 30% अगर पास हो जाते हैं मतलब कि 70% पेल हो जाते हैं तो इसी प्रकार से आप सारा data निकाल सकते हो इसका पूरा data निकालने की जरुवत नहीं है आप सिर्फ question पर ध्यान दीजे ठीक है आप सिर्फ question पर ध्यान दीजे तो यहाँ पर question में देखे पहले question में क्या बोला है find the difference between number of aspirants who cleared the written exam of IES तो IES का exam clear करने वाले लोग जितने भी होंगे सबसे पहले आपको वो बोला है तो जो भी पहले बोला भी उसको निकाल लो उसके बाद ये question को आगे पढ़ना ठीक है तो आपको बोला थे यहाँ clear करने वाले आपको निकालने है तो अगर 6000 का 55% calculate करना है तो orally calculation करने की कोशिश करिए 6000 का 50% कितना होता है 3000 6000 का 50% कितना होता है ये आपका बंगया 3300 जो की clear किये है IES exam ठीक है अब इसका difference आपको बताना था किसके साथ difference बताना था number of aspirants who did not clear the return exam of CDS तो बोल रहा है कि CDS में जितने भी लोगों ने exam clear नहीं किया है तो यहाँ पर देखते हैं भई 5000 लोगों ने paper दिया था जिसमें से 45% लोगों ने clear कर लिया तो clear नहीं करने वालों की संख्या कितनी हो जाएगी भई 55% तो हमको 55% निकालना है 5000 का सेम वही आपको तरीका apply करना है जो अभी मैंने इसके लिए किया 5000 का 50% कितना होता है पहले तो यह देख लो तो 5000 का 50% याने आधा होता है 2500 2500 ठीक है अब इसका 10% देखो 500 होता है तो 5% कितना हो जाएगा उसका आधा तो 500 का आधा कितना होता है 200 तो 2500 और 2500 मतलब कि 2750 आप बोल सकते हो तो पूरा का पूरा जो students orally calculation कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है दोस्तों question अगर आपसे बन जाते हैं तो सिर्फ question बना बना कर practice करने से अच्छा है कि orally calculation करके आप practice करो ताकि आपकी speed बढ़े ठीक है 3300 में 2750 माइनस करोगे तो 500 आपका answer है इसको माइनस मत समझ लेना कुछ लोग इसको माइनस समझ रहोंगे भाई ये dash लगा हुआ है बीच में ठीक है options का dash है वो तो 500 इसका answer बनेगा पहले question का next question जल्दी बनाईए भी देखते हैं कौन देता है answer पहले अच्छा एक तरीका और बताऊंगा दोस्तों आप लोगों को पहले इस question को बना लिजे एक तरीका और था पिछले question में जो कि मैं बताना भूल गया पर वो तरीका देखो इसे लिए मैं नहीं बताना चाहूंगा क्योंकि वो तरीका जरूरी नहीं कि हर बार आपके दिमाग में आए क्या कर सकते थे दोस्तों देखिए पिछले question की बात करता हूं मैं इसका तो answer काफी लोग ने दे दिया ध्यान से सुनिए पिछले question में एक चीज़ आप और कर सकते थे बही यहाँ पर आपको 6000 का 55% निकालना था और यहाँ पर आपको 5000 का 55% निकालना था और फिर दोनों का difference निकालना था तो भी 6000 और 5000 का difference कितना होता है? 1000 होता है ना 6000 और 5000 का difference कितना होता है? 1000 आप डाइरेट एक हजार का 55% निकाल लो शाड़े 500 आंसर ठीक है आप यह चीज भी कर सकते थे लिकिन होता क्या है ना हर बार दिमाग में नहीं आता जैसे मेरे भी दिमाग में तुरंत नहीं आया बो चीज एक्जाम में प्रैशर इतना होता है कि आपके दिमाग में जरूरी नहीं है कि हर बार ऐसी टाइप के ट्रिक्स जो है वो याद आ जाए तो इसलिए बेसिक से आप अगर करते हैं और यह सब चीजों को आप ध्यान में रखते हैं तो हो सकता है कभी कभार याद आ जाए तो जल्दी भी बन जाएगा फिर से बता दे रहा हूं एक बार ध्यान स का डिफरेंस कितना आया एक हजार तो एक हजार का 55% कितना होता है उमीद करता हूं समझ में आया होगा क्या बताया यह मैं पिछले question की बात कर रहा हूं ठीक है इस question की बात करते हैं अब देखिए इस question में क्या कर सकते हो the total number of aspirants who cleared written exam of CDS were called for interview ठीक है and only 20% of them cleared the interview तो आपको क्या बोल रहा है भी कि CDS the total number of aspirants who cleared written exam of CDS CDS वाले कितने लोग clear किये हैं सबसे पहले तो यह देखते हैं यह CDS है इसमें 5000 लोग paper देते हैं 5000 में से 45% लोगों ने exam clear कर लिया return exam अब आपको क्या बोला है भी जितने return exam clear किये 20% लोग interview clear करते हैं तो हम direct बोल सकते हैं 45% का 20% direct हम बोल सकते हैं 45% का 20% जो भी होगा उतने लोगों ने paper clear किया है तो 45% का 10% कितना होता है साड़े चार बीस परसेंट कितना होगा 9% direct निकाल दो 5000 का 9% तो 95,000 45,000 आपका answer आ लिया औरली calculation करना है भी मैं बार बार बोल रहा हूं टोटल अभी तक 54 classes में ले चुका हूँ डियाई की जरूर देखिए अगर आपने ये पूरी playlist नहीं देखिए तो तो direct करना था भई देखो 5000 लोगों ने paper दिया था 45% लोगों ने return clear किया है तो इन 45% लोगों का interview होगा अब उसमें से 20% लोग क्लियर करते हैं क्या interview तो 45% का 20% अगर निकालोगी तो कितना हो जाता है 45% का 10% होता है 4.5 तो 20% हो जाएगा 9% अब direct आप निकाल दो 5000 का 9% तो आजाएगा 4.500 जो कि आपका answer बनेगा उम्मीद करता हूं सभी को समझ में आया होगा next question देखिए जल्दी से answer दीजिए इस series में जितनी भी DI करवाऊंगा दोस्तों वो आपके IBPS, PO, IBPS clerk, SBI PO, SBI clerk, RRB PO, RRB clerk, RBI assistant जैसे जितने भी banking के exams होते हैं उन सभी के prelims में काम आएगी ये जो series चल रही है इसके साथी साथ हफते में मैं दो classes mains की भी लेना start कर दिया हूँ DI की उसको भी जरूर देखिए अगर आप maths में कमजोर है तो DI को इतना strong कर लो कि और कुछ करने की जरवती नहीं पड़ेगी फिर चलिए answer आ गया है यहाँ पर काफी लोगों का देखे दोस्तों question में क्या बोल रहा है आपको find the ratio of number of aspirants who did not clear return exam of CSE तो सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले हमको निकालना है कि ऐसे aspirants जिन्होंने CSE का exam clear नहीं किया है तो CSE वाला देखो भई यह है 15,000 लोगों में से 40% लोगों ने clear कर लिया मतलब कि 60% ऐसे थे जिन्होंने clear नहीं किया तो हमको वही तो बोल रहा है find the ratio of number of aspirants who did not clear written exam of CSE तो CSE का paper clear नहीं करने वाले 60% 15,000 का 60% निकालना है तो कैसे निकालोगी भई 15 into 6 यानि कि 90, 1,0 लगा, 2,0 लगा दो क्योंकि 15,000 था तो यह हो गया 9,000 15 into 6 करेंगे 15 into 6 करेंगे तो आगया 90 1,0 यहां का लगा दो 1,0 यहां का लगा दो क्योंकि 2,0 तो percentage से कड़ जाते हैं उमीद कर तो यह सभी को पता होगा ठीक है जो beginner से उनकी इसाब से मैं बता रहा हूँ तो 9,000 आगया आपका अब इसका ratio आपको किसके साथ निकालना था भी 9,000 का ratio आपको निकालना था किससे निकालना था The number of aspirants who cleared the written exam of SCRA तो बोल रहा है कि SCRA clear करने वाले students से तो यहां पर देखो भी इसका clear करने वाले 8,000 का 30% कितना होता है 8,000 यानि कि 2400 होगा हाँ या ना जल्दी बता हो गई 8,000 का 30% लोगों ने SCRA clear किया है तो 2400, अब देखो भी 2,0,2,0 तो SC cut गए है ठीक है, वैसे तो options देखके भी आप बोल सकते हो कि 90 सिर्फ और सिर्फ 15 से divide होता है बट काफी लोगों के मन में एक सवाल होता है सर, none of these भी तो है तो इसलिए भी आप इसको direct 6 से अगर आप divide करते हो तो 6,4 जा 24 और 6 से इसको करोगे तो 15, 15,4 आपका answer बिल्कुल यही level रहता है दोस्तो, SBI clerk के paper में ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि सर, यह तो बहुत easy है इतने easy आते हैं कि exam में, इससे भी easy questions आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि clerical का pre है ठीक है, लोग 90, 95, 97 तक स्कोर करते हैं clerk pre में अगला question जल्दी से बताईए answer क्या होगा RRB scale 2 के लिए दिनेश जी बिल्कुल same paper होता है आप यह जो classes मैं ले रहा हूँ, आप बिल्कुल उनको देख सकते हैं, कोई सी भी class हो RRB का scale 1, scale 2 पूरा same paper होता है उसमें सिर्फ वो जो gk वाला जो portion होता है, वो अलग हो जाता है scale 2 में बाकी का पूरा paper reasoning match का पूरा same रहेगा जितने भी नए students हैं, चैनल को subscribe नहीं किये हैं, तो जरूर कर लीजे दोस्तों और सिर्फ नई classes का wait मत करिए, पुराने बहुत सारे classes, 900 से जाधा classes मैं इस चैनल पर ले चुका हूँ, जो की बहुत जाधा useful हैं आप सभी के लिए पुरानी classes देखना start कर दीजे, मैंने playlist बना कर रखी हुई है, puzzles की mains level puzzles की DI की काफी सारे videos आप लोगों को मिल जाएंगे यहाँ पर तो free time जब भी हूँ, आप लोगों के पास इस चैनल में आप देख सकते हैं, maths और reasoning के काफी सारे videos आपको मिल जाएंगे चलिए, answer आ गया है बहुत लोगों का, देखिए, ध्यान से सुनिए भई क्या बोल रहे है, the number of aspirants who did not clear the written exam of CSE ठीक है, तो बोल रहा है कि CSE का exam clear नहीं करने वाले लोगों की संख्या, अभी just हमने निकाली थी भई, 60% 15,000 का, अभी just निकाले थे 9,000 था यह अभी just निकाले थे, थोड़ी दिर पहले पिछले question में, number of aspirants who did not clear the written exam of CSE ठीक है, is how much percent more or less, देखो दोस्तो ध्यान से, कभी भी आपके question में जब बोलता है न, percent more or less how much percent more or less तो आप न, एक चीज को याद रखिए, जो नए लोग हैं, उनको बता रहा हूँ भई, कितना upon किससे multiplied by 100, इसको याद रखिए अगर आपको एक confusion होता है, किसे divide किससे करते हैं, समझ में नहीं आता उपर कौन सा होगा, नीचे कौन सा होगा, तो इस चीज को याद रखिए बस आप, ठीक है तो अभी क्या बोला था, कि ऐसे लोग जिनोंने CSE exam clear नहीं किया है तो वो है 9000, ठीक है किससे जादा है 6000 से 3000 जादा था तो नीचे आजाएगा 6000 multiplied by 100, तो यह सीधा-सीधा आपको दिख रहा है भई, 50%, ओरली कोई भी बता सकता है कि 9000, 6000 से 50% जादा है, ठीक है पर अगर आप beginner है, तो आप बिल्कुल इस तरीके का use कर सकते हैं, चाहे कैसा भी question हो अगर percent more or less लिखा है तो आपको बस यह देखना है कि कितना जादा है, तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो 6000 से 3000 जादा था तो 3000 को उपर लिख दिए किस से, मतब कौन सी value से आप compare कर रहे हो कि जादा है, तो भई हम 6000 से compare कर रहे हैं, कि 6000 से 3000 जादा था, तो इसलिए वो वाली value नीचे आ जाएगी तो इसको याद रखेगा, कितना पॉन किस से multiplied by 100, यह तब तब यूज होगा जब आपको question में percent more or less लिखा होगा, याद रखिएगा, ठीक है उमीद करता हूँ, सभी को समझ में आया होगा, तो मेरे ख्याल से यह dii खतम हो चुका है, एक question और है, चलिए जल्दी से इसका भी answer देतीजे, फिर यह dii खतम होगा, और थोड़ी देर में दोस्तो आठ बजे आप लोगों की class start होगी, pre-level puzzle की, जरूर अटेंड करिएगा telegram channel कैसे join करना है, मैं बता देता हूँ, वही पर आप लोगों को link मिल जाएगी add the rate banking chronicle yt आप अपने telegram app को open कीजिए और अपने किसी भी friend को add the rate banking chronicle yt लिख कर भेज़ दीजिए, वो link बन जाएगा, उस पर click करोगे तो join हो जाएगा channel ठीक है, किसी भी friend को, किसी भी group में आप ये link करोगे, तो वो अपने आप एक link बना लेगा, और वो link पर आप click करोगे, तो आप channel join कर सकते हो spelling बस नहीं लिखिएगा, capital small से कोई फर्क नहीं पड़ता, add the rate banking chronicle yt बस ये लिखना है और send कर दिना है message किसी को भी और उस पर click करिए, तो channel आप मेरा join कर सकते हैं, वहाँ पर आपको अगली class की link मिल जाएगी, सारी classes की link मैं वहीं देता हूँ चलिए, यहाँ पर देखिए, दोस्तों, question में क्या बोला गया है आप लोगों को तो देखिए, question में क्या बोला है, find the average number of aspirants who did not clear the written exam of SCRA and NDA तो आपको बोला था कि SCRA और NDA के वो students जिन्होंने exam clear नहीं किया है, उनका average बताना है यहाँ पर देखो, 10,000 में से 60% लोगों ने clear किया है मतब सीधा-सीधा बोल सकते हैं, 40%, 4000 लोगों ने clear नहीं किया होगा इसमें देखिए दोस्तो, 8,000 में हमको पता था ना भई, 30% जो था वो clear किया है तो इसका 70% निकाल दो, वो clear नहीं किया है तो 8,000 का 70% कितना होता है, 8 into 7 करो और 2,0 लगा दो तो 8,7,56 होता है, 2,0 लगा दो टोटल कितना हो गया, 9,600, अब इसका average निकालोगे तो कितना आ जाएगा, 4800 यह आपका answer, तो यह था आपका SBI clerk pre-level का DI, बिल्कुल ऐसे ही level का DI आप लोगों को exam में देखने को मिलेगा, ठीक है चलिए, पहला question जल्दी से बनाईए दोस्तों, फड़ा फट solve करने की कोशिश करिए चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ, आप लोगोंने solve कर लिया होगा, काफी समय हो चुका है जिन्होंने solve कर लिया, बहुत अच्छी बात है, जिन से नहीं हुआ, इधर ध्यान दीजे तो यहाँ पर क्या बोर रहे हैं, आप लोगों को 8 people, MNOP, PQRST, having different refrigerator brands अलग-लग brands के नाम लिखे हैं, but not necessarily in the same order, they also like different colors, सभी को पास अलग-लग colors भी हैं ठीक है, but not necessarily in the same order, as likes whirlpool, देखे, सबसे पहले तो नाम आपको दिये हुएं दोस्तों, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम या तो नाम set कर सकते हैं, या तो refrigerator के जो brand दिये हैं, उनको set कर सकते हैं, या फिर उनके color को set कर सकते हैं, ठीक है, तीन चीजे हैं हमारे पास, तो दो-तीन condition पढ़ते हैं, उसके बाद हम decide करेंगे कि हमको set क्या करना है, तो आप लोगों को क्या बोल रहा है यहाँ पर, यह simple सी चीज है दोस्तों, यहाँ पर brand को set करते हैं, क्यों brands को set करने के लिए मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर क्या है दोस्तों, brands को अगर आप set करोगे न, तो इतने बड़े-बड़े नाम आपको बार-बार नहीं लिखने पड़ेंगे, ठीक है तो इसको brands को हम सबसे पहले यहाँ पर set कर लेते हैं, तो सबसे पहला क्या नाम दिया हुआ है भई, LG दिया हुआ है, उसके बाद देखो और क्या दिया हुआ है, whirlpool, फिर Samsung, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, पूरा लिखने की जरवादी आप इसको short shot में भी लिख सकते हो, ठीक है, Samsung, उसके बाद क्या बना है, Godrej, और कौन सा था, Electrolux, वीडियो कौन, और है Kelvinator, और Bosch, तो यह दोस्तों हमने सारे के सारे नाम लिख लिए, अब क्या करेंगे, एक एक करके हम इसको set करने की कोशिश करते हैं, क्या क्या set, इसमें set हो रहा है, जो set नहीं होगा, उसको अलग से condition हम नोट कर लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर दो possibility, दो तो खेर जर्वत नहीं पड़ेगी हमको, यहाँ पर बस हमको लेना है color, और एक लेना था, कि कौन है, ठीक है, चलिए, तो अब शुरुवात से इसको एक एक करके हम यहाँ पर पढ़ते हैं, तो क्या बोल रहा है दोस्तों, आप लोगों को S likes whirlpool and orange color, तो S को whirlpool पसंद है और orange color पसंद है, ठीक है, यह हो गया, इसके बाद देखिए दोस्तों, आप लोगों को क्या बोल रहा है, O likes Electrolux, तो O जो है वो Electrolux में यहाँ पर आ जाएगा, इसके बाद देखिए आप लोगों को क्या बोल रहा है, O likes Electrolux, but not pink color, लेकिन इसके पास pink color नहीं होना चाहिए, तो pink को यहाँ पर ऐसे cross कर दो, pink यहाँ पर नहीं आना चाहिए, ठीक है, अब आगे क्या बोला है, P neither likes Kelvinator nor VideoCon, मतलब P जो है वो ना तो Kelvinator में आएगा, मतलब यहाँ पर आप P नहीं रख सकते, और ना ही वो कहाँ पर आएगा, VideoCon में, तो यह वीडियो वाले में भी यहाँ पर भी P को आप नहीं रख सकते, ठीक है, आगे आपको बोल रहा है, the one who likes LG also likes red, जिसको भी LG पसंद है, उसको red color पसंद होगा, तो यहाँ अलग से मैं लिखने की ज़रूती है, LG को red यहाँ पर लिख देते हैं, जिसको भी LG पसंद है, उसको red color पसंद होगा, ठीक है, आगे इधर likes video con और बोश्ट, तो बोश्ट में यहाँ पर देखिए दोस्तों, video con, R के लिए बोला है, तो दोस्तों हम यह बोल सकते है, या तो R यहाँ पर आएगा, या तो R यहाँ पर आएगा, और तो कहीं पर आई नहीं सकता, बोल दिया है भी, इधर, अब बोरे दावन who likes video con also likes yellow color, तो video con वाले को yellow color पसंद है, लिख देते हैं यहाँ पर yellow, आगे आपको बोरे T like silver color, T को silver color पसंद है, तो यहाँ पर अलग से लिख देते हैं, T को silver पसंद था, ठीक है, आगे बोरे M neither likes Bosch nor video con, ठीक है, तो यहाँ M के लिए बोल दिया है, दोस्तों, M यहाँ पर नहीं आसकता और M यहाँ पर नहीं आसकता, ठीक है, और क्या बोला है, P likes pink color, P को pink color पसंद है, तो यहाँ अलग से मैं लिख देता हूँ, P को pink color पसंद है, ठीक है, और क्या बजगिया, the one who likes Electrolux, doesn't like black color, तो Electrolux वाला जो है, यहाँ पर black color नहीं आना चाहिए, ठीक है, और क्या बो नहीं आसकता, यहाँ पर नहीं आसकता, टी, और गोद्रेज में भी नहीं आसकता, टी, अब देखें दोस्तों, इसमें हम क्या चीज़ को set कर सकते हैं, कुछ रहे गया, क्या, N likes, Samsung रहे गया, कहा रहे गया, देख लेते हैं, हाँ, एक चीज़ दोस्तों, यह चुड़ गई मुझसे, N likes Samsung, ठीक है, तो N जो है, उसको Samsung पसंद नहीं, यहाँ पर N को लिग देते हैं, चलो, अब यह चीज़े हो चुकी है, दोस्तों, एक तो यहाँ, क्या है, दोस्तों, चल नहीं रहा है, अभी भी network issue है, बहुत जादा, मुझे mobile में देखना पड़ रहा है, चली, मैं comment सिधरी देख लेता हूँ, चली, तो यह हो गया, दोस्तों, इतनी चीज़े, तो हमने set कर ली, अब यह बताईए, जल्दी से, कि इसके बाद हम क्या चीज़ को set कर सकते हैं, हमको कुछ दिख रहे कभी, जिसको हम set कर सकते हैं तो यहाँ पर देखो दोस्तों, हमको पता था कि R जो है, या तो इधर आएगा, या तो इधर आएगा, इसके अलावा और कहीं नहीं ले सकते हैं, इसके अलावा अगर हम और देखें, तो P को pink color पसंद है, T को silver color पसंद है, तो T इधर नहीं आ सकता, यहाँ नहीं आ सकता, यहाँ पर T को इसलिए नहीं रख सकते हैं, क्योंकि T के साथ silver color होना चाहिए, यहाँ पर भी T नहीं आ सकता, इसके अलावा देखो दोस्तों, T यहाँ पर भी नहीं आ सकता, क्योंकि उसके साथ silver color आना चाहिए, तो सिर्फ ये last वाली जगा बच रही है, जहाँ पर हम T और silver को रख सकते हैं, और तो कोई भी जगह नहीं है, जहाँ पर आप silver और T दोनों एक साथ रखो, ठीक है, तो यह चीज़ तो हमारी set हो गई, इसके बाद देखिए और क्या बच रहा है हमारे पास, अब देखिए दोस्तों, P pink हमारे पास बचता है, तो अगर P यहाँ पर नही पास, अब देखिए दोस्तों, अगर R यहाँ पर नहीं आ सकता, तो R सिर्फ और सिर्फ यही पर आएगा, और तो कोई जगह ही नहीं है, इसके लिए, ठीक है, क्या बच गया अब हमारे पास, अब हमारे पास बचता है दोस्तों, Q में brown color आना चाहिए, तो भई Q के लिए ए सिर्फ यह टॉप वाली जगह खाली है, तो M को यहाँ रख देते हैं, black color यहाँ पर नहीं आ सकता, तो black color यहाँ पर आ जाएगा, आखरी नाम क्या बच गया, जल्दी से देख कर बताईए, कौन सा color बच गया है, orange, silver, yellow, black, orange, brown, blue, blue color बचा हुआ है, blue को लिख देते हैं यहा अरे कैसा सवाल है यहां सर, देखो एक सवाल आ रहा है यहां पर कि सर आपने refrigerator के brand को कैसे fix कर दिया, यहां पर बोल रहा है कि not necessarily in the same order, अरे देखो इसका मतलब वो नहीं है, आप question को गलत समझ रहे हो, question को आप गलत समझ रहे हो, यहां पर आपको क्या बोला है कि 8 people जो है, उ not necessarily in the same order, इसका मतलब कि M के पास जरूरी नहीं है कि LG होगा, N के पास जरूरी नहीं है कि whirlpool होगा, O के पास जरूरी नहीं है कि Samsung होगा, यह बोला है, तो उसका मतलब यह है, आप उसको गलत वे में मत समझ रहे हो, ऐसे में तो आप हर question गलत करोगे फिर, ठीक है, वो जिस order मे दिया है न कि हाँ, यह आठ लोग है और यह आठ ब्रेंड है, तो ऐसा नहीं है कि पहले वाले को पहला पसंद है, दूसरे वाले को दूसरा पसंद है, ठीक है, तो यह चीज था उसका मतलब, चल आगे चलते हैं दोस्तों, next question जल्दी बनाईएगा, सबसे पहले इसको आप बनाईएगा जजब हैं चलते हैं जल्दी कर दिने पहले हैं, चलते हैं, बनाईएगार ग land को आप लोगह हैं, अबनाईएगारlles, स्य घसara आपनाउन लोग है पहले हैं तोस्तों और लो स्तों खिया टूसरा यह वाले हैं तोर र Iya र लिया याजनाण हैं... झाल झाल पीडिएफ को क्या करोगी भाई देखो आप दोस्तों आप लोग इतना पीडिएफ पीडिएफ क्यों करते हो पीडिएफ को क्या करते हो आप लोग सब आप एक बार इन questions को solve कर लोगे उसके बाद आपको दुबारा फिर से अगर question solve करने तो classes तो होती ही रहती है ऐसा नहीं कि classes नहीं होती है आप पुरानी classes भी देख सकते है पीडिएफ को क्या करोगे हर जगा सारे स्टूडेंट सिर्फ PDF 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 करते रहते हैं भया class पे ध्यान दीजे class में पढ़िए class में बनाईए सब कुछ PDF में कुछ नहीं रखा हम भी PDF कलेक्ट करते थे कभी बना solve नहीं कर पाते थे आप 10% PDF ही solve करोगे guarantee 100% guarantee के साथ बोल रहा हूँ आप जितनी मर्जी मैं अगर आपको PDF दे दूँगा बहुत सारी आप सिर्फ 10% solve करोगे उसका limited दूँगा तो हो सकता है पूरे कर भी लोगे लेकिन अगर एक साथ मैं बहुत सारी PDF दे दूँग दो 400-500 कोई नहीं solve करने वाला बस इधर उधर वो शेर होते रहती है कभी किसी ग्रूपने कभी किसी ग्रूपने चली उमीद करता हूँ solve हो गया होगा स्टार्ट करते हैं दोस्तों जिनसे बन गया बहुत अच्छी बात है जिनसे नहीं बना इधर ध्यान दीजे तो देखे दोस्तों क्या बोरहा है एट बीपल पीक्यों आरे स्टी यू वी और डूपने की कोशिश करूँगा मैं अपना पूरा 100% दूँगा ताकि आपको समझ में आए जिनको नहीं भी आता है अच्छे से ध्यान दीजेगा इधर क्या बोल रहा है आप लोगों को सबसे पहले तो आपको क्या देखना है कि अगर मानलो कोई एक square है ऐसा अगर मैं इसको यहां से ऐसे काट दू यह वाला जो line है इसको मैं ऐसा कर दू तो यह ऐसा हो जाएगा अब यह जो पूरी line है इसको अगर मैं ऐसा कर दू तो यह पूरा ऐसा आजाएगा यह दोनो line ये वाली इधर आ गई ऐसे और ये उपर वाली और उसके आ गई और इधर वाली ये जो लाइन थी इसको मैं इधर ऐसे तरफ गिरा दू ऐसा तो ये ऐसा नीचे आ जाएगा तो ये एक तूरा थ्रेड मिल गए आपको मिलेगा ना थ्रेड आप माल लो ये जो कॉर्णर है ये जो कॉर्णर मतलब ये जॉइंट्स जो थे ये कॉर्णर बन गए ये ऐसे बन गए न ये जो जॉइंट्स थे ये कॉर्णर बन गए ऐसे आप बोल सकते कि मिडिल में भी आप लोगों को एक एक दिख रहा था मतलब ऐस अब कौन सा corner है कौन सा middle है हमको नहीं पता और हमको सोचना भी नहीं है ठीक है वो अपने आप पता चलेगा question पढ़के आखरी तक में अपने आप पता से जाएगा हमको सोचने की भी जरुवत नहीं है आगे आप लोग देखो दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर बोला था four of them sit at corner face outside मतलब की जो भी corner पे बैठ रहे होंगे वो outside face करते हैं और जो भी middle में बैठ रहे होंगे middle of the side में वो inside face करते हैं ठीक है अब हमको इसको भी कोई लेना देना नहीं है भी उसको भी भूल जाओ थोड़ी देर के लिए हमको कोई लेना देना नहीं है कि उपर वाला inside है कि नीचे वाला inside है कि उपर वाला outside है कि नीचे वाला outside है वो सब कुछ question अपने आप बताएगा आपको आपको कुछ नहीं करना है आपको सिर्फ question को पढ़ते जाना है और रखते जाना है तो ध्यान दीजे इधर अब बोल रहा है P who likes chess faces outside the table P who likes chess faces outside the table मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि भई P को chess पसंद था ठीक है और ये कहां पर face कर रहा है भई out face कर रहा है outside साइड बोल सकते हैं इसा रख देते हैं इसको ठीक है आगे क्या बोल रहा है w sits third to left of p w जो था वो third to left में था P के कौन है भई दिभ्यान दू क्या हो गया भई क्लास पर क्यों नहीं ध्यान दे रहे हो कैसे कर दे रहे हो गलती से blue pen से 3-4 एर लाइन सेल्फ डेक्लेरेशन लिख दिया black pen यूज करने बोला था अरे तो ऐसी गलती कैसे कर सकते हो गई आप कैसे कर सकते हो कि देखो जिन्होंने भी इस टाइप की गलती कर दी है आगे से ध्यान रखिए अब देखो अगर आपको एकदम बहुत ही जादा gut feeling है एकदम की यार मेरा तो paper निकली जाएगा आपके बहुत अच्छे तक की उमीद करके रखूं तो आप ये कर सकते हो कि दे दो बस paper एक मतलब पैसे फिर से waste करने का मतलब नहीं अगर आपको ऐसा लगते है कि हाँ बही कुछ नहीं होता प्रॉब्लम नहीं आएगा लेकिन मैं इस चीज पर कोई guarantee नहीं ले सकता बही कल को अगर reject हो गया तो आप पता चला मुझे मेरे उपर blame लगा रहे है इसे लिए मैं बोल रहा हूं भई आप फिर से भर दीजे योगेश जी class के बाद बात करेंगे अभी इधर ध्यान दीजे चलो इधर ध्यान दो भई दोस्तों देखो क्या बोल रहा है भई पी जो है वो chest outside यहां तक हो गया था अब क्या बोल रहा है दोस्तों W sits third to left of P यहां से हमारा question होगा start अब ध्यान देना भई जिनको भी threat नहीं आता क्या बोल रहा है आपको W sits third to left of P आप condition कुछ ऐसी note करते ना भई P के third to left में ऐसे W बैठता है ऐसा बनाते ऐसा बनाते ना भई इसको condition को condition ना बनाके आप उसको direct यहां पर लिख दो direct आप इसमें set कर दो अब कुछ लोग बोलेंगे कि sir कहां रखें कैसे पदा चलेगा आप कहीं पर भी रख सकते हो आप P को यहां रख दो यहां पूरे के पूरे जो आठ बनेंगे ना हो सकता है कोई यहां रखे कोई यहां रखे कोई यहां रखे मैं यहां रखूंँ आप लोग यहां रखे हर किसी का answer दिखने में different होगा पर जो पांच questions पूछे जाएंगे वो बिलकुल आपके एक ही answer आएंगे उसमें एक ही answer आएग ठीक है तो कोई tension वाली बात नहीं कहीं पर भी ले लो जहां आपकी मर्जी मैं यहां पर ले लेता हूँ चलो यह P हो गया तो क्या बोला था भी देखो W सिप 3 to left of P P सिप अब देखो P का direction अब कुछ लोग बलेंगे सा direction नीचे ले की उपर ले वो भी आपकी मर्जी वो भी दिखने में वो different होगा दोस्तों लेकिन answer गलत नहीं होगा answer एक ही आएगा आपका भी मेरा भी तो ध्यान से देखो भई मैंने direction ले लिया उपर ठीक है अब मुझे क्या बोला है भई देखो P के third to left में था तो ये पहला left भई उपर देख रहा है तो left इस तरव बनेगा पहल ये लोग ऐसे बाहर की तरफ face कर रहे हैं ठीक है ये लोग अंदर की तरफ face कर रहे हैं इस method को सीख गया ना जो मैं guarantee देता हूँ दो मिनिट के अंदर ही question solve होगा आपका हर बाद चाहे square हो चाहे square हो चाहे circular हो यहाँ पर देखो एक चीज़ आपको समझे आ रही एक अगर बा फिर definitely ये उपर होगा बोल सकते हैं बस पूरा direction आपको मिल गया ये उपर था ये नीचे ये उपर ये नीचे ये उपर ये नीचे अब ये देखो ये उपर था तो ये नीचे ये उपर direction भी मिली गए हमको हमको कुछ नहीं करना पड़ा आपने आप question में समझ में आता है भी हमको कुछ भी नहीं करना है अब दोस्तों आपको बोलाएं कि P जो है वो बाहर की तरफ face कर रहा है अगर पी बाहर की तरफ face कर रहा है मतलब question में बता दिया कि ऊपर outside है मतलब हम बोल सकते हैं कि उपर वाला जो है ये corner है जो भी उपर face कर रहा है ये corner पे बैठा है ये corner पे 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 ये जो चार लोग है ये लोग middle पे बैठे हैं ये middle है और ये inside face कर रहे हैं सारे के सारे ठीक है तो ये चीज़ तो question से ही समझ में आ गए ह आगे चलते। अब देखो P को क्या पसंद था? Chess, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Chess. ठीक है? बाकी यह सब को मैं हटा देता हूँ. अब आगे पढ़ते हैं भी condition को. इतना अराम से नहीं बनाना है ठीक है? न मैं यह समझा रहा हूँ करके मैं बहुत आराम से बना रहा हूँ हर दिन ऐसा नहीं समझाऊंगा दोस्तों क्योंकि बहुत time waste होता है ठीक है बार बार पूरा basic से समझाना तो अच्छे से देखिए दो बार तीम बार चार बार देखिए class को बहुत easy method है और बहुत जबरदस method है two people sit between w and the one who likes rowing अब आपको बोर रहा है कि w वाले से 2% छोड़कर rowing वाला होना चाहिए देखो w से या तो इधर या तो इधर w से 2 छोड़कर यहां तो rowing रखे ली सकते यहां तो chest है तो w से इस तरफ देखो w से यह 2 छोड़कर यह 2 छोड़कर कुछ नहीं है मतलब यह वाला person rowing हो जाएगा क्योंकि भई इसको पूरा ऐसे करके आप जब join करोगे square बनाने के लिए तो यह और यह ऐसे जाके जुड़ेंगे ना मतलब neighbor बनेंगे तो भई इसके बाद कुछ नहीं है मतलब यह है ठीक है तो यह rowing आ गया आगे देखो क्या बोर है both s and t are the neighbors of you and face inside the table both s and t are the neighbors of you बोल रहा है कि s और t जो है यह दोनों ही neighbors है किसके you के and face inside the table मतलब हम बोल सकते हैं कि s और t जो है यह नीचे की तरफ face कर रहे होंगे you उपर की तरफ face कर रहा होगा बोल सकते हैं ऐसा हाँ या ना बोल सकते हैं बहुत simple है देखते जाओ अभी कैसे इतना easily solve हो जाएगा both s and t are neighbors of you and face inside the table s और t जो थे वो you के neighbor थे ठीक है और दोनों के दोनों inside inside नीचे ना मतलब यह दोनों नीचे face कर रहे है और you उपर की तरफ face कर रहा है तो तीनों ऐसे साथ में आने चाहिए अब देखो भी तीन जगत अहां थाली दिख रही है तीन आपको यहां तो सिर्थ दो ही जगत खाली दिख रही है यह दो ही जगत खाली दिख रही है मतलब मैं यह बोल सकता हूँ कि यह देखो एक यह नीचे की तरफ देख रहा है यह नीचे की तरफ देख रहा है यहां पर S और T में से कोई एक हो सकता था अब इसके इधर कुछ नहीं है मतलब यह वाला है यहां पर मैं U को रख सकता था, ऐसा फिर से बोल सकते हैं, यहांपर S और T में से कोई एक हो जाएगा बोल सकते हैं हाँ या ना बोल सकते हीने ने मैं जल्दी बताओ फटा फट अब आपको दिखरा नहीं है, यह देखो S और T में से कोई भी एक बंदा फिर u है और उसके बगल उधर कुछ नहीं है मतलब यह था s और t यह देखो s और t यह ऐसा ही दिख रहा है न आपको यह देखो यह वाला यह वाला यह वाला जिनको इधर doubt हो रहा है कि सर यह इधर बन रहा है वो उधर कैसे समझने आ रहा आप एक काम करो आप इतने portion को यहां से ऐसे erase कर लो और इस s और t वाले को यहां पर ऐसा बढ़ा के ऐसे नीचे direction देखे लिख लो आपको बहुत अच्छे से और समझ में आएगा ठीक है तो यह condition भी हो गई भी आगे देखते हैं और जो कोशिश नहीं करेगा दोस्तों जो खुद कोशिश नहीं करता है उपर वाला भी उसका साथ नहीं देता ठीक है तो कोशिश तो आप लोगों को करनी पड़ेगी भी मैं अपनी तरफ से 100% दे रहा हूं ताकि आपको समझ में है तो आपको भी थोड़ी कोशिश करनी पड़ेगे क्यों फुडवाल सिट्स टू इमेडियेट लेफ्ट ऑफ एस बोल रहा है क्यों जो है जिसको फुडवाल पसंद है वो एस के इमेडियेट लेफ्ट में अब ध्यान से सुनना अगर एस यहां रखता हूं अगर मैं एस यहां रखता हूं नीचे की तरफ देख क्यों क्या क्यों को नहीं रख सकते भई यहां तो यू था मतब डेफिनेटली यहां पर एस नहीं आना चाहिए एस यहीं पर आना चाहिए तो इससे हमारा एस और टी भी फिक्स हो गया भी कि यहां पर तो टी ही आएगा और यहां पर एसा आएगा फिक्स हो गया, अब फिर से पढ़ो, क्या बोला था, Q who like football sits to immediate left of S, यह देखो, S नीचे देख रहा है, left इस तरफ होगा, भई मैं ऐसे अगर देख रहा हूं, नीचे की तरफ, तो मेरा left इस तरफ होगा न, बस वही चीज़ है, यह देखो, S नीचे की तरफ देख रहा है, left इ यहाँ पर, यह देखो, पहला right, दूसरा right, यह वाला हो जाएगा, surfing, आगे आपको क्या बोल रहा था, the one who like tennis sits second to right of R, and sits opposite to the one who like baseball, क्या बोले, the one who like tennis sits second to right of R, R कहां दिख रहा है भई आपको, कही नहीं दिख रहा, तो दोस्तों, आप ध्यान से देखे, इसमें आप एक तीन लोग होते हैं, चाहे आप इधर देखो, चाहे आप इधर देखो, बीच में तीन लोग होते हैं, याद रखना अगर opposite बोला है, तो वही चीज यहाँ पर बोला है, the one who like tennis, मतलब tennis जो है, वो second to right में बैठा है R से, and sits opposite to the one who like baseball, मतलब हम बोल सकते है, tennis और baseball जो है, वो आ तो अगर R को surfing नहीं पसंद, तो R यहाँ पर आजाएगा, बोल सकते हैं, और तो कोई जगह ही नहीं है, हमारे पास, यह line मेरे से में सो गए थी, ठीक है, direct solve हो रही है, R does not like surfing, R को अगर surfing नहीं पसंद, मतलब यह surfing वाली जगह पर R नहीं रख सकते है, यहीं रखना आर अगर नीचे की तरफ देख रहा है, तो पहला right यह, दूसरा right यह, तो यहाँ पर आजाएगा कौन भई, tennis, और क्या बोले है, tennis वाला जो है, वो baseball वाले के opposite बैठ है, भई opposite का मतलब क्या था, बताया हो ना बीच में तीन लोग, चाहे आप इधर से count करो, चाहे आप उध यही पर आएगा देख लेना, tennis से, एक, दो, यह तीन चोड़कर यही पर आएगा, baseball, और कहीं आई नहीं सकता, भई यह हमेशा होता है, ठीक है, याद रखना है, क्या बजगिया भई आपके बस, two people sit between the one who like surfing and the one who like volleyball, तो surfing वाले से 2% चोड़कर volleyball रखना था, surfing वाले से 2% चो चले पहला question आपकी screen पर जल्दी से इसको बनाने की कोशिश करिए, दोस्तों इसका answer दीजे, देखते हैं कितने लोगों का percentage और ratio का concept clear है, अगर आपका percentage और ratio का basic concept clear है, मतलब यह question आपको hardly 40 seconds लगेंगे solve करने के लिए करना कि रिखख आपको झाहते हैं कि सकतिता हैं कि अगते हैं कि अगzne सोअगए हैं, तो Ground के मbung Day का Father Nye चलिए काफी लोगों का आंसर आ गया है दोस्तों काफी लोगों का आंसर आ रहा है और यह काफी लोग है करीब तीन से चार लोग कैसे कर दे रहे हो चलिए तो उमीद करता हूं दोस्तों ट्राइ की होगे अगर लेवल अच्छा लगा क्वेश्चन का तो एक लाइक कर दीजेगा अगर आप चाहें तो कोई जबरदस्ती नहीं है करने के लिए ठीक है लाइक ड देखे इधर ध्यान दीजे वही देखो एक मस्त वाला कंसेप्ट बता रहा हूं आप लोगों को अगर वह चीज को आप समझ गए मैं समझाने के लिए उसको थोड़ा इजी करके आपको बताऊंगा जितने भी नए स्टूडेंट से अध्यान दीजेगा तभी समझ में आए भी फीमेल होगी उसका जब आप परसेंटेज कैल्कुलेट करोगे उतने मेल आएंगे मतलब कि अगर मान लो यहाँ पर बोल रहा है 125 परसेंट के वाले के लिए बोल रहा है 125 परसेंट तो 125 परसेंट क्या है मेल है यही बोला है क्योंकि Males as a percentage of female दिया है तो अगर हम मान ले कि 100% female थी तभी तो 125% male हो रहे हैं मतलब 25% जादा बोल सकते हैं नो अगर 100% female है तो उससे 25% जादा males है सेम चीज़ अगर हम आगे और देखें यहां पर तो L वाले में मान लेते हैं कि 100% female है तो male कितने हैं 80% मतलब कि 20% कम है males female से यहां पर देखें 75% दिख रहा है M में इसका मतलब क्या है कि अगर females 100% होंगी आप percent को भूल जाओ आप ऐसा मानो कि अगर मान लेते हैं कि उस जगह पर 100 females हैं तो 75% males हो जाएंगे तो 100 का 75% कितना होता है 75 बस इसलिए हमको क्या करना है हर जगह पे आप females को 100% मान लो क्योंकि percentage में आप कुछ भी मानो values की हिसाब से वो सेम ही रहेगा कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है आपको तो यहां पर हम क्या करेंगे हर जगह females अगर हम मान लेते हैं 100% है तो आपको males निकल जाएंगे यहां पर 75% males है यहां पर 130% males है यहां पर 140% males है ठीक है अब question को देखिए पहले तो question में क्या बोला था what is the ratio of number of female in L to the number of males in N number of females in L तो L में females कैसे निकलेंगे भई देखो दूसरा वाली चीज़ आपको क्या दिए हुई है difference between male and female अगर मैं बोल रहा हूँ कि females जो है वो 100% है ठीक है males जो है वो 125% है तो आपको difference कितना दिख रहा है देखो दोनों में difference कितना दिख रहा है 25% का दिख रहा है मतलब यह जो difference की value आपको दी हुई थी यह हम बोल सकते हैं कि यह 25% है क्योंकि यह difference दिया हुआ है percentage का difference है 25% value में difference दिया है 1450 तो हम बोल सकते हैं कि 1450 जो है वो 25% है same ऐसे ही हर जगा होगा तो अगर हर जगा ऐसे ही करना है तो किसकी females निकालनी थी L की females निकालनी थी कैसे निकालेंगे देखो L में 100% females हैं ठीक है males कितने दिख रहे हैं आपको 80% यहां लिख देता हूं males और females में तो बोल सकते हैं कि भई जो difference की value 720 दी है ये 720 20% के बराबर था बोल सकते हैं जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं तो 720 difference था उसका percentage कितना है तो इहां आप ऐसे मल्टिप्लाय करते हैं मतलब की into 100, तो यहां आप ऐसे बोल सकते हूं कि ऐसे आप females निकाल सकते हो, हाँ या ना जल्दी बताओ, निकाल सकते थे ऐसे females हम, निकाल सकते न भई, एक मिनुट को कुछ hang हो रहा है, ठीक है, तो यह निकल गया भई आपका, females निकल गई, अब इसका ratio आपको किसके साथ निकालना थ इसका ratio आपको निकालना था, number of males in N, तो N के males अगर आपको निकालने हैं, कैसे निकालेंगे भई देखो, females मान लेते हैं 100%, तो males कितने हो जाएंगे भई, आपको दिया हुआ है, या देखो 130% males है, यह दिया हुआ है males, तो difference आपको कितना दिख रहा है, 30% का difference दिख रहा है, और यहाँ difference में value कितनी दी हुई है, 1680 दी हुई है, मतलब हम बोल सकते हैं कि 1680 अगर difference है, तो difference को difference के percentage से divide करेंगे, इस difference को इस difference के percentage से divide करेंगे, जो निकालना है, हमको क्या निकालना है, males निकालने थे, जो की थे, 130%, तो जो निकालना है, उससे multiply करते हैं, इसको आप solve आपका आंसर आजाएगा 4591, चाहो तो solve करके देख लो, भई ये 0 से 0 कट गया, ये 2 से काटोगे तो 36, यानि कि 3600 यहाँ आ गया, नीचे वाले को भी ऐसी solve कर लो भई, 0 से 0 कट गया, 3 से काटोगे 5 और 6, अब इसको आप solve करो, आपका आंसर आजाएगा, हमेशा solve कर देते हैं, जिद्धे को ratio में solve नहीं करना होता, आप उसको एक साथ solve किया करो, तभी तो आप जल्दी कर पाओगे दूसरों से, उमीद करता हो, समझ में आया होगा सभी को, solve करिए भी जल्दी से, 45 is to 91 आपका आंसर आएगा, ठीक है, आगे चले, next, what is the total number of people in M, M के total number of people बताने हैं, भी बताओ जल्दी से, जिनको समझ में आगया, वो तो बता देंगे, जिनको नहीं समझ में आया, टेंशन वाली कोई बात नहीं है, इस question में, फिर से मैं वैसे ही पूरा explain करूँगा, basic से, जिनको भी नहीं समझ में आया, wait करिएगा, प्लस में अभी मेरी DI की कोई क्लास नहीं चल रही है, पंदरा तारिक से स्टार्ट होगा, प्लस पे DI का course, mains level का, आप पुराना pre वाला, जो मेरा 100 DI का course है प्लस में, आप उसको देख सकते हो, एक 200 डियाई वाला कोर्स भी आप उसको भी देख सकते हो दोनों कोर्सेस मिलाकर करीब 2500 डियाई मैंने करवाय हुए है प्रेलिम्स लेवल के उससे आपका पीयो और कलर्क दोनों का हो जायेगा वो more than enough है प्री के लिए बाकी मेंस के कोर्से से बहुत सारे उनको देखना स्टार्ट कर देना अगर आपसे अर्थमेटिक नहीं बनता है तो अर्थमेटिक बेस डियाई बहुत सारे मैंने करवाय हुए है 7840 काफी सारे लोग आंसर दे रहे हैं चलो बहुत अच्छी बात है देखो दोस्तों जिनको समझ में आ गया था बहुत ईजी चीज है बही देखो क्या है एम का आपको क्या बुला था टोटल नंबर ओफ वीपल आपको एम में देखो मैंने क्या बता है आभी आप फीमेल को मान लो 100 ठीक है तो मेल कितने हो जाएंगे बही मेल दिया हुए आपको 75% मेल as percentage of female मतलब फीमेल जितनी भी होगी उसका 75% तो वही 100 का 75% तो 75 ही होता है तो यह मेल हो गए आप देखो दोनों का difference आपको कितना दिख रहे है difference दिख रहे है 25% का दिख रहे 25% का difference और यहाँ difference में value दिख रही है 1120 तो इक गाना याद रखेगा हमेशा परसेंटेज का गाना होता है जो दिया है उसको उसी के परसेंटेज से डिवाइड करते हैं और जो निकालना है उससे मंटिपलाई करते हैं तो हमको क्या दिया हुआ है भी ग्यारा सो बीस दिया हुआ है यह क्या है डिफरेंस है यह परसे मिल मिलाकर याने 175 तो ये 175 से आप इसको multiply कर दो, तो 25 से अगर इसको काटोगे तो ये हो जाएगा 7 साथ से इसको multiply कर दो आपका answer आ जाएगा उमीद करते हूं समझ में आया होगा 7840 सभी का आ रहा है चलिए आगे चलते हैं दोस्तों उमीद करते हूं समझ में आया होगा, मैं फिर से basic से समझाओंगा जिनको नहीं आया बने रही है class के end तक आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा ये difference वाला कैसे करते हैं question बहुत easy है, गाना बस याद रखिए जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है उससे multiply करते हैं करते हैं करते हैं काफी लोगों को लग रहा होगा सर ये तो बहुत lengthy है, कुछ lengthy नहीं है L के mail 80% दिया हुआ है, ये 80% है ठीक है ये 130% है Males और Females का जो difference आएगा उसका आपको average निकालना है, मतलब divide by 5 करना है मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई थी भई, day 4 में, day 3 में, day 2 में तीन दिनों तक continue मैंने एक चीज़ बताई थी, एक base value ले लो बताया था, उसी को यहाँ पर use करना है, जिसने वो classes नहीं देखी भई, पुरानी classes जरूर देखिएगा एक base value मान लो, हम क्या करेंगे भई, हम base value मान लेते हैं कि males जादा है हम males को base value मान लेते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको दिख रहा है males as percentage of females और यह दिख रहा है difference between males and females, तो difference तो दिया हुआ था, कुछ लोग क्या की होंगे, direct difference को add कर दी होंगे, पास्ते divide कर दी होंगे, जो कि गलत है, ऐसा नहीं होगा कुछ जगा पे males जादा है, कुछ जगा पे females जादा है, तो हम क्या करेंगे, हम एक base value मान रहे है males को, ठीक है, अब percentage से आपको समझ में आ जाएगा, कौन जादा है, कौन का मैं देखो, अगर हमने हर जगा 100% females माना था, तो अगर 100% से यह कम दिख रहा है, 80%, इसका मतलब कि females जादा है यहाँ पर, females जादा है, वैसे ही जहाँ पर आपको 100 से जादा percentage दिख रहा है males का, मतलब males जादा है, simple सी बात है यह चीज उमेद करता हो, समझ में आया होगा, आया सभी को समझ में, अगर मैं बोल रहा हूँ कि 100% females है, और 130% male है, इसका मतलब जो difference दिया है, वो क् क्योंकि males जादा है, यहाँ पर देखो भई, यह वाला 1680 को plus में ले लो, इसमें 1250, इसमें भी males जादा दिख रहे हैं, इसको भी plus में ले लो, मतलब कि आप 1450, 1680 और 1250 को add कर दो, 1450, 1680, और कितना दिया हुआ है, 1250, तो यह आपका total कितना हो जाएगा दोस्तों, 1000, 2000, 3000, 4000 4,380, करके देखो एक बार, 4,380 हो रहा है, पूरा total, जिसमें males जादा है, वो 4,380 हो गया, अब जहां पर females जादा है, वो कितनी है, 720 और 1120, इसमें females जादा थी, तो हम बोल सकते हैं, 1120 में अगर मैं 720 को add कर दूँ, तो 1840 होता है, तो इसमें अगर मैं 1840 माइनस कर दूँ, तो अब मेरे पास कौन सी value बचेगी भई, 2540 बचेगा, इसको आप 5 से divide कर दो, यह आपका answer, तो यह था भई, काफी लोगों ने गलत किया होगा, काफी लोगों ने गलत किया होगा, अब कैसे, इसके लिए मैं आप लोगों को एक चीज बताता हूँ, ध्यान से सुनते जान भई, क्यों गलत हुआ था आप लोगों का, मैं थोड़ा समझा देता हूँ, जिनको समझ में आगे बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं समझ में आया, थोड़ा से समझने की कोशिश करिएगा, हरबड़ी मत मचाओ भई, quality पर जाओ, quantity पर मत जाओ, ठीक है, आप इस देखो भई, female सो सम्में 100 ले रहे थे हम, अब देखो दूसरे वाले में 80% मतलब 80 male मान लेते हैं, यह मैं example दे रहा हूँ न, इसको सिर्फ समझने की कोशिश करिएगा, यहाँ 75 males हैं, यहाँ पर 130 और फिर 140, अब देखिए दोस्तों, जब आप यहाँ पर देख रहे हो, तो यह आपको 25 का difference दिख रहा है, यह आपको 30 का difference दिख रहा है, यह आपको 40 का difference दिख रहा है, पर एक थोड़ा सा logic लगाओ न भई, यहाँ पर क्या था male जादा, पर यहाँ पर क्या है female जादा, तो भई, किसी एक को आप plus मानोगे, कि तो किसी एक को तो minus मानोगे, आप चाहो तो करके देख लो, इन पूरे का टोटल, इन पूरे का टोटल, इस पूरे टोटल के बराबर नहीं होगा, क्योंकि ये 25 क्या है, ये males ज़्याद है, तो हमने males को base value माना, तो मतलब हम इसकी value को plus में लेंगे, और जहाँ males कम है, तो males 20 कम है, यहाँ 25 males ज़्यादा थे, यहाँ 20 males ज़्यादा है, पर फलाना दूसरी वाली city में 20 males कम है, तो इधर वाले जो 25 ज़्यादा थे, 20 उधर डालोगे न, क्योंकि वहाँ कम है males, तो उसे 5 कई जो difference आ रहा है, तो बस वही चीज़ आपको समझनी थी, कि जहाँ पर females ज़्यादा दिखरी, यहाँ को यह देखो, यह वाली value plus में, क्योंकि इसमें 100 से ज़्यादा है, इस वाले में भी 100 से ज़्यादा है, यह भी plus में, यह भी plus में, यह तीनों को add करके, यह और यह वाली value को उनमें minus कर दो, जो value आएगी, 25, 140 आपकी value आई थी, इसको आप 5 से divide करोगे, तो आपका average आ जाएगा 508, उमीद करत चलतें next question पर जल्दी से answer दीजें इसका, देखें मैंने आप लोगों को पहले ही बोला था, level मैं थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाते जाओंगा, इसलिए daily classes देखी, अगर आप सोचोगे, पहली class easy थी, तो सारी classes ही easy होंगी, या पहली class hard हो गई, तो सारी class वैसी रहेगी, ऐ इसा नहीं है, level मैंने zero से start किया है, बिल्कुल basic level से, आप सारी classes देखते जाएए, धीरे धीरे चीजे समझ में आने लग जाएंगी आपको, कैसे हो sir, बस बढ़िया हूँ, चिराग जी, आप कैसे हो, आप बताओ, घर पे सब कैसे है, बस हो गया, हो गया, कितने message करोगे, मै बढ़िया हो गई, चलिए, उमीद करता हूँ, दोस्तों समझ में आया होगा, ये वाला question भी आप लोगों ने बना लिया होगा, तो एक बार देखते हैं, इसको इसमें क्या बोला गया है, बोल रहा है दोस्तों, what is the difference between average number of females in K and L, and the average number of males in M and N, तो आपको K और L की females निकालना पड़ेगा, what is the difference between, दियान से सुनेगा, what is the difference between average number of females in K and L, तो K और L की अगर मैं बात करो, तो यहां की females आपको निकालनी है, द average number of males in M and N, तो M और N के आपको males निकालने हैं, इसके males आपको निकालने हैं, इसके females आपको निकालनी है, ऐसी करना है, हाँ या न, जल्दी से comment करके बताओ, यही करना था, जल्दी बताओ भी, जल्दी, फटा फट करिए, कि क्वेश्चन समझ में आया कि निई इन दोनों के फीमेल सिंगालने झीन कि कि को बेखोत अब एकच्दम से पीच से यहां क हूँ कि अगर मुझे यहां की फीमेल सलसब लोगा तो च् WHO तो मेंस कितने हो ऑजाएंगे 125 क्यांकि 105 में या 162 होता चैश चते तो हम बोल सकते हैं कि भई यह जो difference है वो है 25 का और यहां आपको difference कितना दिया है 1450 का तो अगर मुझे females निकालना है तो मैं क्या करूँगा जो दिया है 1450 दिया है उसको मैं इस difference से divide कर दूँगा और जो निकालना है मुझे female निकालना था 100 तो मैं इससे multiply कर दूँगा तो चार टाइम इसको multiply करने से कितना होता है 5800 आजाएगा 5800 भई 14 forza 56 और 50 into 4 से 200 तो 56 और 200 मतलब 5800 आ गया यह 5800 क्या निकल गई females निकल गई same चीज L वाले में करना है ध्यान से देखते जाओ भई मैं बहुत basic से बता रहा हूँ यह 4 निकालते तक आपको सब समझ में आ जाएगा अगर आप ध्यान दोगे तो इस वाले में भी मान लेते हैं कि females थी 100 तो मान लेते हैं कि भई अब 100 का 80% कितना होता है 80 तो वो हो जाएंगे males आप देखो difference आपको दिख रहा है 20 का यहाँ difference दिख रहा है 720 का तो हम बोल सकते हैं 720 जो difference है वो इस 20 के बराबर है और हमको क्या निकालना है यह 100 females तो यह 5 times कटेगा तो यह 3600 आपका 3600 होता है न भी यह 3600 आगया तो यह दोनों जगा की females निकल गई ठीक है अब अब उसके बाद क्या करना भई इन दोनों के males निकालने है कैसे निकालने है सेम वही प्रोसीजर वही रहेगा यह अगर मालो यहाँ पर females जो है 100 तो male आपको 75% दिख रहे है मतलब 75 difference आगया 25 का 1120 दिया है difference तो difference is difference के बराबर होगा यानि कि 1120 अगर 25% के बराबर है तो हमको निकालने है males यानि कि 75% तो 25 से एक अटेगा तीन टाइम 11 इंटू 3 करोगे 3300 और 20 इंटू 3 करोगे 60 मतलब बोल सकते हैं 3360 हो गया सेम चीज लास्ट वाले में अगर यहाँ पर female है 100 तो male कितने दिये हुए देखो भई 130% of females मतलब कि 100 का 130% तो वो 130 ही होता है difference देखो 30 यहाँ difference दिया है 1680 तो बोल सकते है 1680 जो है वो अगर इस 30 के बराबर है तो 30 से divide करो जो दिया है उसको उसी के percentage से divide करते हैं जो निकालना है हमको क्या निकालना है भई हमको निकालने थे males यानि की 130 इससे multiply करो 0 से 0 कट गया 3 से इसको काटोगी तो 5 6 और 0 multiply करो अभी जस निकाले तो थोड़ी देर पहले याद हो नीच यह भई values थोड़ी देर पहले ही हम नहीं उस समय calculate नहीं किये थे अभी calculate करो 7 2 8 0 मेरे ख्याल से 5,013 6 ठीक है 13 5 13 5 65 होता है मतलब कि 6,500 तो ऐसी ही हो गया कैसे calculate करता हूँ भी मैं बता रहो देखो 13 इंटू पहले 5 करूंगा तो 13 इंटू 5 कितना होता है 65,500 यह तो ऐसे ही हो गया अब 13 इंटू 6 करूंगा तो 13 इंटू 6 कितना होता है 78,78 और 0 add कर दो भी कितना हो गया आपका 7 2 8 0 ठीक है तो यह आ गया भी आपका 7 2 8 0 करना क्या था question में आप question को देखो जिनसे नहीं बनता है न यह मैं ऐसा इतना अराम से slow slow क्यों कर रहा हूं ताकि आपको एक चीज समझ में आए कि हर चीज को सीखने की आपको fast अगर कोई चीज करनी है तो पहले आपको slow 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 करना पड़ेगा आप पहले दिन से सोचोगे कि लोग अगर 30 सेकंड में निकाल दे रहे मैं भी 30 सेकंड में निकाल लो मुझे बस कोई shortcut मिल जाए तो आप ऐसे घूमते रहोगे चार शे महीने तक आपकी speed नहीं आने वाली तो अराम से start करिए धीरे धीरे हो सकता है एक दीर महीन दिफरेंस निकाल लो दोनों का दोनों का डिफरेंस निकाल लो कितना हो जाएगा भी 5389 9400 यह है ठीक है यह वाला कितना है 7, 3, 10, 10, 5, 6, 8, 6, 14, और 4, 10,640, calculate कर लो भी एक बार, क्योंकि मैं हलवडी में कर रहो तो शायद थोड़ा गलती हो सकती है तो देख लीजेगा एक बार, 10,640 है ना तो 6, 6, 1240, 1240 को अगर आप divide करते हो, यह देखो, यह 9400 है, यह दोनों टोटल किया मैंने, यह 9400 यह दोनों को टोटल किया, यह 10,640, तो 10,640 और 9400 की बीच डिफरेंस कितना होता है 600 इधर, इधर 640 मतला टोटल, 1240, 1240 का आधा कितना होता है, 620, यह इसका average था बहुत से लोगों को समझ में नहीं आया होगा दोस्तों, क्लास को एक बार फिर से जरूर देखेगा, ताकि आप यह सब चीजे समझ पाएं क्योंकि question कभी कबार ऐसे type के आते हैं, और यह question जिसको समझ में आ गया, वो बोलेगा बहुत हलवा है लेकिन वही चीज एक ऐसा student जिसको समझ में नहीं आ रहा, उसके लिए यह बहुत hard question है पर ऐसा नहीं होता दोस्तों, यह hard नहीं है, यह बहुत ही simple question है hard क्या होता है वो आप लोग मेंस लेवल की जो मैं classes लोंगा उन में आके आप देखिएगा आज रात को एक मेंस लेवल डी आई की class होने वाली है अगर time मिल पाया तो जरूर मैं आज एक मेंस लेवल डी आई करवाऊंगा रात में, जरूर आईएगा दोस्तों मिस नहीं करिएगा रात को ग्यारा बज़े अमरीत जी क्या हो गया हाँ यहीं यूट्यूब पर ही होगी रात को ग्यारा बज़े मेंस लेवल इसका अंसर आप लोग कोई देना भी इसका अंसर आप लोग कोई देना भी नंबर अप मेलस इन ओ इस वाट परसेंट अफ टोटल स्ट्रेंथ इन एल देखो इसको निकालने का तरीका मैं सिर्फ आपको fraction बना के दे दे रहा हूँ यहाँ पर आप उसको solve खुद करोगे ठीक है यह आप लोगों का homework टाइप रहेगा मान के चलो आपको आंसर खुद निकालना है मैं सिर्फ बता देता हूँ कैसे करना है the number of males in o तो o की अगर बात करें मान लेते हैं यहाँ पर females कितनी है 100 तो males कितने हो जाएंगे 140 परसेंट यानि की 140 तो difference कितना आया चालिस का 40 का difference दिख रहे है न भी दोनों में तो वो difference यहाँ पर आपको बता दिया है 1250 तो जो दिया है 1250 दिया है difference उसको उसी के percentage यानि difference के percentage तो 40 था उससे divide करते हैं हमको क्या निकालना था males, males कितने हैं 140 उससे multiply करते हैं तो यह आगए males बोल रहा है number of males in o यह number of males आगए ok solve नहीं कर 5 by 100, अब किसे percentage निकालना था इसका, to the total strength of L, तो L का total strength कैसे निकालेंगे, देखो L में female कितनी मान लेते हैं 100, तो male कितने, यहाँ पर देखो 80% दिख रहा है, 100 का 80% होता है 80, difference कितना 20, जो दिया है 720 difference दिया है, 720 को उसके difference यानि कि 20 से divide करेंगे, यहाँ का difference है 20, यह difference दिया ह 720, जो निकालना है हमको total निकालना था, तो 180 कितना होता है 180, इस पूरे को आप solve कर दो, आपका answer आजाएगा, अब यह आपको करना है solve, ठीक है, यह आप लोगों के लिए है, इसको solve करिए, answer बता दीजे मुझे 67.57, ठीक है, काफी लोग दे रहें 67.57, देखो मैं check नहीं कर आपको ही solve करना है, आप ही answer निकालोगे, तो एक बर answer मैं दिखा देता हूँ, इसका ताकि आप लोगों सही है कि नहीं, तो 67.52 आ रहे है भई, answer इसमें, छीक है, बिल्कुल सही answer है, तो calculate खुद से करके देखिएगा, ठीक है, calculate खुद से करना है आप लोगों को, चलिए, start क झालोग गर्या रहे बिल्कुल सही है, वाई bringing in दिके ताकि लोगों सही है, तो regret में जुद से करना है, तो membership dot n prawn anyway, वहा है लोगों को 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 आप।, कहीं? झाल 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 चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने solve कर लिया होगा तो चलिए start करते हैं इस question को देखे तीन मिनट मैक्स तो मैक्स इससे ज़्यादा समय लगना नहीं चाहिए था इसमें तो question में क्या बो रहा है 7% namely PQRSTUV sell different laptops तो वो अलग अलग laptop बेचते हैं ठीक है आगे आपको बो रहा है but not necessarily in the same order they have three different number of shops तो तीन different number की shops हैं दो चार और पाँच ठीक है अब बो रहा है never skip puzzle मतब कभी छोड़ना नहीं चाहिए इस type के question को और बनाने का तरीका क्या होता है दो चार पांच को आप set कर लो ठीक है तो इस तरीके से आपको बनाना होता है अब यहाँ पर आपको क्या बोल रहा है कि कम से कम दो तो हर जगा आने ही चाहिए भई दो इधर दो इधर दो इधर तो साथ में से कोई एक person ऐसा होगा मतब कोई एक shop ऐसी होगी जहाँ तीन लोग होंगे क्योंकि दो दो तो minimum ठीक है आगे क्या बोल रहा P sells Lenovo and R has four shops P जो है वो Lenovo बेचता है और क्या बोल रहा है R has four shops तो four shops किसके पास है R के पास है आगे आपको क्या बोल रहा है T has more shops than V T के पास ज़्यादा shops है V से ठीक है Q does not sell Lava and Asus तो Q जो है वो Lava sell नहीं करते हैं यहाँ पर लिख देते हैं Q जो है वो Lava और Asus sell नहीं करता ऐसे cross कर देंगे आगे क्या बोल रहा है U does not sell Lava U जो है वो भी Lava sell नहीं करता तो यहाँ पर ऐसे U लिखके इस तरफ भी ऐसे cross का sign बना देते हैं ठीक है यह भी sell नहीं करता आगे बोला है आपको P has more shops than U P के पास U से ज़्यादा shops है T sell A sir T जो है वो A sir sell करत एस दा one who sells Dell बोल रहा है कि T जो की A sir sell करता है same number of shop होगी उस बंदे के जैसे ही क्या बोला है देखो ध्यान से पढ़ना भी कंडिशन बहुत important है U कहां गया T sell A sir T जो है वो A sir sell करता है and has same number of shop only as the one who sells Dell मतलब Lava यह जो A sir T और Dell वाला है यह दो ही person साथ में होंगे बस इसके अल ध्यान से देख लो भी T sell A sir and has the same number of shop only as one who sells Dell मतलब सिर्फ यही दो बंदे एक साथ आने वाले हैं आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है दोस्तों यहाँ पर अच्छा एक चीज़ और इससे हम इसको confirm कर सकते हैं कि यहाँ पर होगा 5 वाले में बोल सकते हैं बहुत जब बोल वाले में नहीं हो सकता तो डेल एसर टी को आप यहाँ पर रख सकते थे क्या सोचिए थोड़ा सा क्या आप यहाँ पर रख सकते थे S sells Samsung and has two shops तो S जो है वो उसके पास दो shops है और वो Samsung sell करता है यहाँ पर लिख देते हैं Samsung ठीक है और क्या बोला है the difference between the number of shops between P and U is an even number तो P और U के बीच का जो क्या होगा P और U के बीच में क्या बोल रहा है आपको difference जो होगा shops का वो क्या है even number मतलब 2 और 4 P और U के लिए ऐसा बोल सकते हैं P और U जो है वो इन दोनों जगह में ही आ सकते हैं और कहीं नहीं आ सकते अब आपको और क्या बोला है भाई आगे the one who sells Lava and Asus have same number of shops तो Lava और Asus वाले same number of shops मतलब Lava यहाँ है तो Asus भी यहीं पर होगा बोल सकते हैं ऐसा बोल सकते हैं अब देखो दोस्तों जब आपको पता है P Lenovo है तो वो Lava और Asus में तो हो नहीं सकता अगर P Lenovo है तो वो Lava और Asus में तो हो नहीं सकता तो P के लिए तो सिर्फ यहीं दो जगह दिख रही थी आपको तो जब P यहाँ पर नहीं हो सकता मतलब definitely बोल सकते हैं कि P यहाँ पर होगा और इसमें आ ठीक है आप देखो Acer जो था वो T था क्या बच गया आपके पास यहाँ पर देख लेते हैं हम यह देखो अगर P यहाँ पर आ चुका है मतलब कि U definitely उपर जाएगा अगर P यहाँ पर आ गया है तो definitely U यहाँ पर होगा क्योंकि आपको बोला था दोनों की number of shops का difference even number है तो अग पूस बेचेगा ठीक है अब देखे दोस्तो हमारे पास और कॉंसी condition बच गई है T के पास जादा है V से ध्यान से सुनना T के पास जादा number of shops है V से तो अगर T के पास 5 shops है मतलब definitely V के पास 5 यहाँ तो नहीं हो सकता V क्योंकि V से जादा shops है तो अगर T के पास 5 shops है मतलब V के प पचा है आपके पास Q, उसको यहाँ पर रख दो, और एक ही company का नाम बचा है, उसको आप यहाँ पर रख दो, जो भी company का नाम बचा है जल्दी से देखो और बताओ कौन सी company थी, HP थी मेरे ख्याल से, HP को यहाँ पर रख देंगे, question आपका solve हो चुका है, ठीक, उमीद करता हू दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा, चलते है next question पर, जल्दी से बनाईए, तीन मिनट का समय है आप लोगों के पास, का समय होते हैं, अखर मोगों का समय होगा धभरे खाम होगों का समय है, य Are यूटर झाल झाल चलिए तो उम्मीद करता हूँ दोस्तो सॉल्व हो गया होगा यह सिंपल सा क्वेश्चन था एक दम बिल्कुल क्लरक लेवल का तो स्टार्ट करते हैं तो इसको बनाने का तरीका दोस्तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है 9 और 18 दिया है तो अब इसको ऐसा नोट करूँ 9, 18, 9, 18, 9, 18, 9, 18 ठीक है कुछ लोग 9 इधर लिखकर 18 इधर लिखते हैं और फ्लेट फ्लूर वाले पजल की तरह बनाते हैं वैसा मत बनाएगे कि confusion उसमें जादा होता है ठीक है यह बहुत सिंपल तरीका होता है इसमें बहुत जल्दी बन जाता है अब देखे आपको मंत कौन-कौन से दिये थे जैनवरी, फैबरेरी, मार्च, एप्रेल यह हो गया जैनवरी, फैबरेरी, मार्च और एप्रेल तो 31, 28, 33, अब देखे दोस्तों आप लोगों को बोला क्या है आगे G was born in month having least number of days मतलब कि G के लिए आपको पता है कि फैबरेरी वाले मन्थ में आना चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हो G को यहां रख दो, यहां रख दो ठीक है पर फिर भी हम कोशिश करेंगी single में ही बनाए 3% were born between G and F, G और F की बीच में 3 लोग बैटे हैं आप चाहो तो ऐसा बना सकते हो, G से 3 छोड़कर F यहां पर और G से 3 छोड़कर F यहां पर क्योंकि और उपर की तरफ possible ही नहीं है मैं दूसरा भी तरीका बता देता हूं कि कैसे आपको बनाना था आगे आपको क्या बोला है, D was born before G but not in the same month आपको बोल रहा है कि D जो है, वो G के पहले born हुआ है लेकिन same month में नहीं है, मतलब D के लिए आपको पता है कि यही वाला month होगा आगे आपको क्या बोला है, 5 person were born between B and C who was born after B मतलब बोल रहा है कि 5 person B और C के बीच में है और 1, 2, 3, 4, 5 और यह C और आपको बोला क्या था कि C who was born after B, मतलब B के बाद ही C born हुआ होगा तो 5 लोग इसके बाद होंगे, तो दोस्तों यह वाली condition से आप इसमें set कर दोगे, दोनों में दोनों चीजों में set हो जाएगा, आगे आपको क्या बोल रहा है हाँ पर E was born before H and both of them were born on same date तो E, E उपर की तरफ होगा, H, ऐसी बोला है आपको E was born before H and both of them were born on the same date मतलब हम इसको बोल सकते हैं, same date ठीक है, और क्या बोला है आपको A was not born on an even number date मतलब की A जो है, वो 9 तारिक को born हुआ होगा ठीक है, क्योंकि even 18 में वो born नहीं हुआ है, ऐसा आपको बता है अब देखो दोस्तों ध्यान से सुनिए इस question को काफी लोग औरली भी solve कर लेते हैं, इसलिए जल्दी done लिख दिये थे, काफी लोगों की understanding बहुत अच्छी होती है, वो तुरंत देखते साथ चीज़ों को समझ जाते हैं, ये वाली condition बहुत perfect थी उस चीज के लिए जब दोस्तों आप ये वाली condition को देख रहे हो, B और C वाली को, तो अगर ये वाली possibility में आप रखना चाहोगे, तो खुँछ सोचिएगा कि B को यहां रख कर possible होता क्या, 1, 2, 3, 4, 5 यहां पर C आप नहीं रख पाते मतलब definitely B यहां पर और आपको C यहां पर रखना पड़ता, यही possible था, इस वाले case में क्या होता, B यहां पर आता C यहां पर आता, और कुछ possibility ही नहीं बनती, तो D के लिए ये वाली जगा, ये वाली जगा बन रही है तो understanding के हिसाब से अगर देखा जाए, दिमाग लगाने वाले जो students होते हैं, वो क्या सोचते हैं, उनको पता है B और D यहीं पर आने वाले उपर, वो fix नहीं करेंगे उसको, वो सिफ दिमाग में रखेंगे, भई B और D यहीं आने वाले F और C यहीं आने वाले नीचे ठीक है, इतनी चीज़े confirm हो गई, तो बाकी की condition से वो चेक करते हैं, कि भई क्या यह possible है, सोचिए जल्दी से, क्या यह possible है E और H वाली condition, किसमे possible है, किसमे possible दिख रहा है आपको E और H वाला, देखो खुद आपको समझ में आ जाएगा, बाई, सिंपल सी चीज़ थी न, देखो, 18 और 18 में यह दुनों आएगे, तो 9 वाला बचेगा E के लिए, बस, यही वाला तो था condition, solve हो गया, E जो है, वो H के उपर है, H यहाँ पर E यहाँ पर A आ जाएगा, इस वाले में क्या गलत होगा, बाई, A जो है, वो 18 पर आ इसको बनाईए जल्दी से, तीन मिनट का समय दे रहा हूँ, मैं आप लोगों को वैसे, पिछला question तीन मिनट के लायक नहीं था, वो देड़ मिनट के लायक था, यह तीन मिनट का समय है, बनाने के कोशिश करिए, काफी सारे लोगों के डन के messages आ रहे हैं, दोस्तों अगर आप लोगों ने solve कर लिया, बहुत अच्छी बात है, जिन्हों ने solve नहीं किया है, टेंशन वाली कोई बात नहीं है, इधर ध्यान दीजिए, ठीक है, देखो, क्या बोल रहा है, the one who is vice president, इससे पहले तो फट लेते हैं यहाँ पर, क्या बोल रहा है, eight colleagues, PQ, R, S, T, U, V, and W, are sitting around a circle table facing the center, but not necessarily in the same order, each one of them holds a different post, manager, company, secretary, chairman, vice president, clerk, accountant, and managing director, चलिए, तो start करते हैं, दोस्तों, बोल रहा है कि एक circle में आठ लोग बैठे हुएं, तो हम circle को break करेंगे thread में, मतलब कि circle को open कर देंगे, तो यह ऐसे करके, एक thread बन जाएगा, एक सीधी, रेखा, अब यहाँ पर देखो, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, आठ लोग हो गए, इसको आप अगर पकड़ के ऐसे join कर दो, तो वो circle बन जाएगा, तो इसी चीज़ को थोड़ा सा imagine करना है, बस आप लोगो को, शुरुवात में थोड़ी तकलीफ होगी, इस question को इस तरीके से बनाने में, किसी भी circular को, लेकिन बाद में आपको बहुत आसान ल left में बैठा हुआ था T से, ऐसा, ठीक है, अब बोल रहा है, P sits third to right of MD, P जो है, वो third to right में बैठा है MD से, तो MD के third to right में ऐसे P बैठा हुआ है, और देखें आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है यहाँ पर, only two people sit between MD and W, तो बोल रहा है कि दो ही बन्दे बैठे हैं, किसके किसके बीच में, only two people sit between MD and W, तो MD से दो छोड़कर अगर इस तरफ P है, तो definitely बोल सकते हैं कि MD से दो छोड़कर W इस तरफ हो जाएगा, ऐसा बोल सकते थे हम, हाँ या ना जल्दी बताओ, भाई, हिंदी मीडियम वालों का अभी दिएण रखा करू भाई, तो ये, ये कौन सी language है, कैसे कर दे रहे हो, नित जैन, ये कौन सी language है हिंदी, हिंदी ही तो है, अपनी तरश से मैं कोशिश करता हूं कि मैं हिंदी में प्रोवाइड करो थोड़ी बहुत गलतियां होती है फिर भी मैं प्रोवाइड करता हूं क्योंकि मुझे पता है भई कि हर कोई इंगलिश में नहीं बनाता है अटलीस आपको थोड़ा बहुत जो कुछ गलती होगी इधर से देख के समझ लो इतना तो आप भी अज़ेस्ट कर सकते हो भई ये कंदिशन समझ में आई M-D से दो छोड़ कर अगर राइट पे P है और बोल रहा है M-D और W के बीच में दो लोग थे तो डेफिनेटली M-D से दो छोड़ कर W यहां कैसे रखो दो पे वहां तो P है न तो डेफिनेटली लेफ्ट की तरफ में होगा अब ध्यान से देखिए दोस्तों, अगर मैं MD को यहाँ पर बना लूँ, let's suppose, कि मैंने MD को यहाँ पर बना दिया, यह managing director, इसका direction मैंने उपर की तरफ दिखा दिया, ऐसा, हमको नहीं पता न, किस direction में face कर रहा है, वो उपर की नीचे, लेकिन question में आपको क्या बोला था, सारे क सारे कहां face कर रहे हैं, यह देखो, facing the center, मतलब एक direction मैंने उपर ले लिया, तो सारे direction उपर की तरफ ही होंगे, तो यह भी उपर हो गया, यह भी उपर हो गया, यह भी, यह भी, यह भी और यह भी, आप कहीं पर भी ले सकते हो, MD ज़रूरी नहीं कि यहीं लेना है, आप यहा पर, आएगा ना, भी, T यहाँ पर आएगा ना, तभी तो second to left में W होगा, मतलब यह condition भी हो गई, यह condition भी हो गई, अब आगे देखते हैं, क्या बोल रहा था आप लोगों को, neither P nor W is a vice president और a company secretary, तो P और W यह दोनों के दोनों ना तो VP हैं, ना तो CS हैं, तो यह VP और CS नहीं होने चाहिए, ठीक है, और आपको क्या बोला था, W के right में VP नहीं है, मतलब W के immediate right यहाँ पर भी VP नहीं होगा, यही बोला था, आगे देखो क्या बोल रहा है आपको, VP is not an immediate neighbor of managing director, VP जो है, वो MD का neighbor नहीं है, मतलब VP यहाँ पर नहीं हो सकता, VP यहाँ पर नहीं हो सकता, बई कोई जगा है VP के लिए, और तो कोई जगा ही नहीं थी, आगे आपको क्या बोल रहा है, M, manager sits second to left of T, manager जो है, वो T के second to left में, मतलब definitely यही manager था, था ना भई, यही, T के second to left में manager, आगे क्या बोल रहा है, the manager is an immediate neighbor of both clerk and accountant, तो manager जो है, वो clerk और accountant का neighbor है, मैंने आपको एक चीज ब लिखता है, तो oblique करके लिख दो, तो आपको पता चलिए भी, यहाँ पर या तो clerk आएगा, या तो accountant आएगा, same चीज, manager का दूसरा neighbor कौन होगा भई, इस तरफ वाला neighbor, तो इस तरफ कुछ नहीं है, मतलब यह वाला person, तो यह या तो clerk होगा, या तो accountant होगा, ठीक है, तो दो और accountant sits third to right of Q, accountant जो है, वो third to right में बैठता है, किस से Q से, accountant जो है, वो Q से third to right में बैठता है, ऐसा, आगे देखे क्या बोरा, Q is not the vice president, ठीक है, Q जो है, वो vice president नहीं है, यहाँ पर लिख देते हैं, Q जो है, यह VP नहीं है, मतलब VP वाली जगा पर, यहाँ पर Q नहीं आ सकता, ठ ज्यादा होच-पोच लग रहा है, अब देखे दोस्तों, आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है, आगे बोल रहा था आपको, R sits to immediate right of chairman, R जो है, वो immediate right में बैठता है, किस से, chairman से, ठीक है, थोड़ा writing अच्छी नहीं बनी, देख लीजेगा, इसको लिख लीजेगा, तो आ और क्या बोला है, आपको, P is not the chairman, U is not an immediate neighbor of P, U जो है, वो P का immediate neighbor नहीं है, मतलब हम बोल सकते हैं, U यहाँ पर नहीं आ सकता, और U यहाँ पर नहीं आ सकता, अब बताओ दोस्तों, इसमें क्या चीज़ को हम set कर सकते हैं, जो जो हो गया है, उसको तो मैं हटा देता हूं पहले था कि आप लोग को अच्छे से दिखें, जल्दी से बताओ दोस्तों, कौन सियसी कंडिशन जिसको हम set कर सकते हैं, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, एक्जाम में कैसे हटाएंगे, एक्जाम में आपको हटाना नहीं है न भी, यहां मैं चीजे समझा रहा हूं, clear दिखेंगी, तब तो अच्छे से समझ में आएगा, एक्जाम में तो सिर्फ आप ही को समझना है, दूसरों को तो नहीं समझना है, ठीक है, तो आप ऐसी राइ राइटिंग डॉक्टर पढ़ लेता है, भले हमको ना समझ में आए, यह क्वेशन तीन मिनट का नहीं है, यहां सही बोले, धाई मिनट का था, सही बात, थ्रेड मेथट से लागर बनाओगे, इस मेथट से अगर बनाओगे, तो धाई मिनट लगेगा, बहुत जादा समय नहीं लगेगा, तो बताओ जो मैं पूछ रहा हूँ, उसको बताओ, क्यू से दो छोड़कर अकाउंटेंट आपको रखना था, Q से दो छोड़कर आपको अकाउंटेंट रखना था, अब दोस्तो ध्यान से देखिए, जब आपको पता है अकाउंटेंट Q से 2% छोड़कर रखना था आपको ऐसे राइट की तरफ में, अगर मैं यहां पर Q को रखूंगा P की जगा पे तभी तो एक परसन फिर दूसरा परसन छोड़कर यहां अकाउंटेंट आता वो तो पॉसिबल ही नहीं क्यों कि यहां तो P बैठा हुआ है तो definitely हम बोल सकते हैं कि Q को हम यहां पर लेंगे यह वाली जगा पे ताकि 2% छोड़कर यहां अकाउंटेंट आ जाए यहां पर कलरक आ जाए तो भई इसको देखो एक्जाम में ऐसे आप हटा नहीं सकते तो आप क्या करोगे यहां से अकाउंटेंट को काड़ दोगे और यहां से कलर को काड़ दोगे ऐसा एक्जाम में ऐसा बनाना होता है पर आप लोगों को clear दिखे इस वज़ देसे मैं इसको पूरा से clear करके यहां पर लिख देता हूँ कि यह लिख ज़ग है ठीक है, वैसे ही ये वाला accountant है, बहुत simple था यार, इसमें कुछ लोगों को समझ में नहीं आया क्यों नहीं समझना है, तो वो accountant हो गया भई, क्यू भी set हो गया, ये वाली condition हो गई हमारी, अब क्या बचा है भई हमारे पास chairman के just right में R आपको रखना है chairman के just right में आपको R रखना है, और U रखने के लिए आपके पास कौन-कौन सी जगा है, भी देख लेते हैं यहाँ पर ये दो जगा पर U नहीं आ सकता है, मतलब ये दो जगा पर U आ सकता है, तो U के लिए ये दो जगा है आपके पास, और क्या चीज बचिए आपके पास, देख लो भी Q तो हो चुका था chairman P नहीं है, और chairman के just बगल में R है, ध्यान से देखना, भी chairman को अगर मैं यहाँ पर रखता हूं, तो MD में R हो जाएगा अगर मैं chairman को यहाँ रखता हूं, तो MD में R हो जाएगा, अगर मैं chairman को यहाँ रखता हूं, तो यहाँ R हो जाएगा, हो जाएगा P पे chairman नहीं आ सकता, मतलब दो possibilities बन रही है, आपकी chairman R chairman R, बन रहा है न, दो possibility और क्या चीज बच रही है आपके पास और क्या चीज बच रहा है आपके पास CS के लिए बताओ CS कहाँ पर रख सकते हो, T का कोई condition दिया था कहा है, यार मैं कुछ हटा दिया हूं, ऐसा मुझे लग रहा है, एक बर पढ़ लेता हूं Even who is vice president does not sit immediate right of W who sits second to left of T P sits third to right of managing director only two people sit between MD and W ठीक है VP and the CS are immediate neighbors of each other ठीक है, दोस्तों यह वाली condition को मैंने लिखा नहीं है या तो मैं note नहीं किया मतब या तो मैं note नहीं किया, या तो दिमाग से निकल गया VP and the company secretary are immediate neighbor of each other अगर वो दोनों एक दूसरे के neighbors हैं तो VP के बगल में CS तो यही दो जगा दिख रही है आपको यहां CS नहीं आ सकता, तो CS तो यहीं आना था तो अब जो यह वाली condition थी ना chairman के बगल में R तो chairman यहां नहीं रख सकते मतब यहीं पर रखोगे यह हो गया आपका chairman, इसके just बगल में R अब देखो दोस्तों, U यहां नहीं आ सकता U यहां नहीं आ सकता, तो U के लिए यहीं जगा है यहां पर जो एक नाम बच गया, उसको रख दो और क्या बचा था आपके पास और क्या बचा है भी इसके अलावा यह देखो, यहां पर एक नाम क्या बचा भी, एक नाम बताओ जल्दी से पहले तो MD हो गया, और क्या-क्या नाम बचा था जल्दी नाम बताओ भी, यहां पर क्या आएगा इस वाली जगा पर प्रेसिडेंट बचा था, प्रेसिडेंट हो गया यहां पर अब यह बता, अकाउंटेंट कौन होगा अकाउंटेंट कौन होगा, जल्दी से आंसर दीजे बही, किन से किन से बन गया है, पता चल जाएगा जल्दी से बताइए, अकाउंटेंट कौन होगा अकाउंटेंट पे कौन आएगा, कौन है, अकाउंटेंट आंसर दीजे, जितने भी लोगों ने बनाया है है फटाफट जल्दी से यह कौन है जो वाइडन वाला वाइस प्रेसिडेंट एंड दे कम्पनी सेक्रेटरी आर इमेडियेट नेबर्स और इच अधर अभी किसी ने सवाल किया था कि सर कैसे आपने यह फिक्स किया तो दोस्तों यह एक कंडिशन दी हुई है वाइस प्रेसिडेंट एंड दा कम्पनी सेक्रेटरी आर इमेडियेट नेबर्स ऑफ इच अधर तो यहां पर देखो आपको सीएस नहीं इसके बगल पे ही रखना था वीपी के तो यहां सीएस आ नहीं सकता मतलब सीएस सिर्विया ही पर आएगा और तो कुई जगह ही नहीं है ठीक है तो काफी लोगों ने आंसर सहीं दिया है काफी लोगों ने गलत भी दिया है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं कुछ और चोड़ दिया हूं इसमें देख लेते हैं भई सहीं आंसर दिये हो पर मुझे क्यों गलत लग रहा है सहीं तो बनाया हो ऐं है टीं इस थेटव राइटावमैनग को ने राइटार मानजिंग डिरेकटर उपन ह Конelle compartil से स्थेटव द olan य is vice-president or a company should program, it is not an immediate member, agent director, manager sets second to left of T, the manager is an immediate member of both clerk and of the content. क्या हो गया, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, क्या condition छूट गई मुझसे? मुझे line बताओ, पता नहीं क्यों वो line नहीं दिखरी है, मैं तीन बार पढ़ चुका हूँ, मैं तीन बार पढ़ चुका हूँ, मुझे line ही नहीं दिखरी है, manager V के पास नहीं है, अरे या, तभी मैं सोच रहा हूँ, उसमें तो है ही नहीं है, condition, हद है मतलब, यहां तो ही नहीं वो condition, condition तो question में इधर दी हुई थी, तभी आप लोग बना लिए और मैं सोच रहा हूँ कि मेरे से क्यों गलती हो और या आप लोग कैसे बना लिए, V is not an immediate neighbor of the manager, यह condition तो उधर मैंने leech नहीं थी, ठीक है चलो भई समझ में आ गया, V जो है वो manager का neighbor नहीं हो सकता मतलब V यहां नहीं आएगा, V यहां आएगा, ऐस यहां आएगा, हद है, चलो, खेर, कोई नहीं होता है ऐसे छोटी-छोटी चीजे, बड़े-बड़े शहरों छोटी-छोटी बाते होते रहती है, ऐसी बड़ी-बड़ी classes में छोटी-छोटी बाते होते रहती है, Telegram Channel, Banking Chronicle, join कर लीजेगा. पहले question का answer जल्दी से दीजेए. पहले पाद कीजेखे होते हैं, आएगा, Bentley अटेगो रहती है, बारी पाले है, कोई वैस हा रहती है, औराया है, कातंजे दीजेखे लीजेगा, का मुझा कीजेगारी ज्टी झाले ह rätt़ एक फढ़ेए, चलिए तो काफी लोगों का आंसर आ रहा है 280 kg तो यहां पर देखते हैं दोस्तों देखिए question को सबसे पहले तो समझें इसमें क्या दिया हुआ है आपको बोल रहा है कि graph shows the sales of fruits by Reliance Fresh in month of December December के महिने में Reliance Fresh ने कितना कितना fruits बेचा है तो यह red वाला जो है वो आपको kg में बता रहा है quantity और साथ में यह बता रहा है price per kg मतलब 1 kg का कितना price है ठीक है और सारे fruits के नाम यहां पर आप लोगों को दिये हुए तो अगर जैसे बात करें गुवावा की तो गुवावा 350 kg बिक price of guava increases by 25% तो आपको बोल रहा है कि गुवावा का जो price था पहले 40 रुपए पर kg था दिसंबर के महिने में यह देखो दिसंबर में पर बोल रहा है कि जनवरी में क्या हो जाएगा यह 25% से increase हो जाएगा तो अगर मैं 40 को 25% से increase करूँ तो 40 का 25% कितना होता है दस उतना price आगे आप लोगों को क्या बोल रहा है if his earnings from guava in January are constant अगर उसकी earnings जो है जैनवरी में वो constant है मतलब कि उतना ही पैसा वो कमा रहा है जितना वो दिसंबर में कमाया था तो find the quantity that he sold in January तो कितनी quantity वो बेचेगा कि जैनवरी में भी उसका जो मतलब पैसा जो वो कमा रहा है वो से किम ही रहे दिसंबर महीने से तो दोस्तों बड़ा simple सा सवाल है ये ध्यान से सुनिए आप लोगों को पता है कि पहले वो साड़े 300 kg बेचता था 40 रुपए के हिसाब से तो अगर मैं साड़े 300 kg 40 रुपए के हिसाब से बेच रहा हूं मतलब 35 into 4 करोगे 140 और 2-0 लगा दो मतलब 14,000 रुपए का वो गुआवा बेच रहा था दिसंबर के महीने में अब जनवरी के महीने में भी अगर उसको 14,000 रुपए का ही बेचना है ठीक है total और 50 रुपए पर kg के हिसाब से तो आप इसको 50 से डिवाइड कर दो तो 0 से 0 गया 5 से इसको अगर आप काटोगे तो 280 मतलब 280 केजी अगर वो बेचेगा 50 रुपए के हिसाब से तो उतना ही पैसा मिलेगा जितना 40 रुपए के हिसाब से 35 केजी बेचने में मिलेगा उमीद करता हूं सभी को समझ में आया होगा ठीक है चलिए आगे चलते है नेक्स्ट क्वेशन जल्दी से इसका आंसर दीजिए है तो है? शीवम बिल्कुल सही है आपकी अप्रोच 350 डिवाइड बाइ 50 इंटू 40 बिल्कुल सही अप्रोच है चलिए काफी सारे लोगों का अंसार आ रहा है देखते हैं दोस्तों सेकंड कोशिशन में क्या बोला है समझने की कोशिश करिए ठीक है समझोगे तो सारी चीज़े असान लगेंगे क्वेशन नमबर टू क्या बोल रहा है इफ शौपकीपर ड्यूटो क्रिस्मस मंत उफ़रद डिसकाउंट ओफ 20 पर्सेंट आन चाहा चैपरिए इसन। क्या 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 रहा है इसका जो चै Deborah का चैपरिए का 200 kg भी करा था पर discount देने की वज़े से क्या हुआ 35% उसका sales बढ़ गया मतलब कि अगर पहले 200 kg भी करा था तो 200 में 35% बढ़ा दो, 200 का 35% होता है 70, यानि कि 270 kg अब वो बेचेगा ठीक है, और discount कितना दे रहा है 20% का तो भई पहले price था 120 रुपए अब 120 में अगर 20% का discount दिया तो भई 120 का 20% कितना होता है 24 उतना minus कर दो discount देने के बाद 96 रुपीज में बेचेगा, तो आप इसको multiply करो 96 से अब दोस्तों इसको पूरा multiply करने की जरुवत नहीं है क्योंकि आपके जितने options दिख रहे हैं, भई पहला तो 0 आ रहा है क्योंकि यहां 0 है, तो पहला तो 0 ही आएगा अब उसके बाद देखो 6, 7, 42 होता है 6, 7, 42 होता है मतलब कि 2 आपका unit digit इस तरफ से, 0 को हटा दोगे तो पहला digit 2 दिख रहा है, मतलब पहला वाला option आपका right answer था तो पूरा multiply करने की जरुवत नहीं है अगर none of this लिखा होगा option में तो जरूर multiply करके check कर लेना गलती मत करना, ठीक है फिर से एक बार बता देता हूँ, बही 200 जो था, पहले 200 kg बेच रहा था अब 35% से sales increase हो गया मतलब कि 200 जो था, वो 270 हो गया 35% बढ़ गया ऐसी ही 120 जो था, उसमें 20% कम हो गया तो 120 का 20% होता है 24, वो कम कर देंगे तो 96 रुपीर्स पर kg के हिसाब से 270 kg बेच रहा है तो price आपको पता चल जाएगा 25920 next जल्दी answer दीजे, फटा फट अरल, आपको झा भग्ड़ा झाल पजल का वीडियो कल आएगा कल पजल बनाएंगे चलिए तो इस question को देखते हैं दोस्तों देखे क्या बोल रहे हैं आपर by selling which fruit shopkeeper earned minimum amount of money among all the mentioned fruits 20 second का question था अगर आपका multiplication अच्छा है तो क्या बोल रहा था by selling which fruit shopkeeper earned minimum amount of money बहीं simple सी बात है zeros को आप ignore कर दो एक एक जीरो हर जगा से ignore कर दो 25 इंटू 4 करोगे 100 आता है इस वाले में देखो 25 इंटू 8 करोगे 200 हो जाता है 35 इंटू 4 करोगे तो 140 हो जाता है तो minimum कहां दिख रहा है इसी में दिख रहा था पापाया में पापाया आपका answer था तो अगर आपका multiplication अच्छा है अगर आपको tables छोटे वाले याद है 25 तक 25-30 तक अगर tables याद है तो तो इसमें आएगा पापाया पापाया आपका answer ठीक है चलो next जल्दी बनाइए देखे क्या बोल रहा है दोस्तों इस question में काफी लोगों का answer तो आ रहा है उम्मीद करता हूँ try किया होगा सभी ने और answer आया होगा जिनसे नहीं solve वोगा इधर ध्यान दीजे क्या बूर if 55% of cherry got rotten आपको बोल रहा है cherry जितनी भी थी उसमें से 55% जो थी तो बही 200 kg चैरी थी जिसमें से 55% क्या हो गई भी खराब हो गई मतलब 110 kg खराब हो गई तो 90 kg अभी भी 90 kg सही है तो आपको क्या बोल रहा है shopkeeper decided to sell the rotten cherry at half price मतलब कि जो 120 रुपय का price उसने रखा था per kg का अब खराब वाली cherry को half price में बेच रहा है ठीक है और आपको क्या बोला है find the total amount अच्छा बाकी के जो cherry थे जो सही थे उनको normal price यानि की 120 रुपय में बेच रहा है तो बोल रहा है कि total पैसा निकालो कितना उसने कमाया तो बही simple सी चीज थी 11 into 6 करोगे 66 12 into 9 करोगे 108 दोनों को add 174 आपको कहा दिख रहा है यह दिख रहा है यह आपका answer ठीक है तो बहुत easy question था भई उमीद करता हूँ सभी से बन गया होगा बहुत simple question था last question जल्दी बनाईए clerical level के question है दोस्तों इसलिए हो सकता है आप लोगों को ज़्यादा easy लगे जिनकी practice अच्छी उनको easy ही लगेग तरीक लेग़न देखे क्या वो रहा है If a man buys 1 kg of each fruit then find his average expenditure per kg of all the fruits बहुत easy अगर जिसको समझ में आ गया तो वो तुरंट निकाल लेगा देखो आपको बूर है कि अगर बंदा 1 kg सारा समान खरीदता है तो 1 kg तो आप लोगों को दोस्ते प्राइस दिखी रहा है 1 kg का दिख रहा है 1 kg का प्राइस तो इन सभी को add कर लो और total 6 था तो 6 से divide कर लो ये हो गया 100 ये हो गया 200 और ये हो गया 70 मतलब बोल सकते हैं 200 और ये 300 और 70 यानि कि 370 divide by 6 तो भई 6 से divide करोगे तो कितना आ जाएगा 6 6 जा 36 होता है तो 6 वाला option ये ही दिख रहा था ये आपका answer पूरा चाहो तो पूरा divide कर लो ठीक है तो बहुत easy question था उमीद करता हूं समझ में आया होगा कल के question से थोड़ा बोल सकते हैं change था क्योंकि कुछ लोगों को नहीं समझ में आता है ये सब चलिए पहला question आपकी screen पर 3 मिनट का समय आप लोगों के पास इसको बनाने की कोशिश करिए दोस्तों जल्दी से जल्दी तीन मिनट का समय जल्दी बनाई है दो मिनट का मैच पचा है उससे पहले तो puzzle solve हो जाएगा जल्दी बनाओ वही मैच कतम होने के पहले solve वरना चाहिए कर दो मिनट कर दो करें प्या चाहिए ता तो रुी कर दो हूँ कर दो हूँ भर है उसका प्याएव प्या प्याएव कर दो बनाब कर दो चलिए उमीद करता हूं दोस्तों सॉल्व हो गया होगा तो स्टार्ट करते हैं इसको देखी क्या बोल रहे हैं पर 8% PQRSTUV and W sit on a linear row and faces in the south direction but not necessarily in the same order. तो यहां पर दोस्त के के आप मौजूद हो क्या? यहां पलटने वाला बताऊंगा मैं, ठीक है तो इसको देख लिजेगा, देखो यहां पर यहां पलटने मतलब इसमें कोई concept नहीं लगाना है, हम इसको नौर्थ लेकर बना रहे हैं, सीधा simple, क्या बोला है? इसको नौर्थ डियरेक्शन में, पर मैं बनाऊंगा इसको नौर्थ डियरेक्शन में, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, अब देखें, यहां पर क्या बोल रहे हैं? मैं इसको नौर्थ बना रहा हूँ, मैं पहली बता दे रहा हूँ, सभी को, देख लिजे एक बार अच्छे से, अब क्या बोल रहा है, they all like different color, only one person sit between w and the one who like blue, तो w और blue वाले की बीच में, सिर्फ और सिर्फ एक परसन बैठता है, ठीक है? only two person sit between the one who like blue and we who like white, तो blue दो छोड़कर व जिसको white पसंद है, ऐसी बोला है, यह देखो, इस वाले लाइन को बाड़ो, only two person sit between the one who like blue and we, who like white, तो we को white पसंद है, s sits at one of the end of the row, s जो है, वो किसी एक end पर बैठा हुआ है, हम लिख लेते हैं, हाँ पर s end, ठीक है, अभी north इसको लेने की जरुवत नहीं थी, वैसे मैं बताऊंगा थोड़ी देर में, s sits at one of the extreme end of the row, more than one person sit between s and v, s और v के बीच में more than one person बैठते हैं, तो s और v के बीच में एक से जादा मतलब plus one, आगे बोल रहा है, q sits immediate right of u, q जो है, वो u के immediate right में बैठा है, just right way, q does not like blue color, q को blue color नहीं पसंद है, green color भी नहीं पसंद है, ठीक है, t who like orange sits to the left of w, t जिसको orange पसंद है, वो w के left side में है, मतब इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, w के left side में, t, जिसको orange color पसंद है, ठीक है, left side में होगा t से ऐसा, w से left side में t बैठा होगा, ठीक है, अब बोल रहा है, the one who like gray sits immediate right of the one who like green, green के immediate right में gray वाला बैठा हुआ है, इसको भी बना लेते हैं, green के immediate right में gray वाला बैठा हुआ है, आगे आगे आपको क्या बोल रहा है, w likes yellow, w को yellow पस लोगों को, the one who like black sits to left of the one who like brown, black वाला जो है, वो brown वाले के left में बैठता है, ठीक है, यह हमने बना लिया, brown वाले के left में black वाला, और क्या बोले, w sits third to left of p, and one of them sits at end of the row, w sits third to left of p, w जो है, वो third to left में बैठा हुआ है, p से, और इन दोनों में से कोई एक end पर होगा, अब देखिए, यह जो north में आप लोगों को शुरुआत में बोल रहा था न, इसकी जरुवत नहीं थी, यहाँ पर देखना भी, इस चीज को अभी हम बनाएंगे यहाँ पर, सबसे पहले तो मुझे यह बताईए दोस्तो, एस कौन से end पर आ रहा है, पहले से बता दो ताकि मैं पलेटने वाला concept सिखा सकूँ, जल्दी बताईए, एक्चॉल बताना भई, जुट बोलने की कुशिश मत करना, वरना concept नहीं सिका पाऊंगा मैं, लेफ्ट पर आ रहा है, तो मैं राइट पर लेकर बनाता हूँ, ठीक है, जिस पर भी आ रहा है, मैं just opposite बाले पर लेकर बनाऊंगा, और उस पर मैं यह आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे सही होता है, गलत नहीं होगा, ठीक है, एक्चॉल में राइट आ रहा है, चलो छोड़ो यार, कहीं से पर लेकर बनाते हैं, मैं दोनों बनाके दिखा दूँगा, ठीक है, टेंचन मतलो, चलो, जितने भी लोगों को पलेटने वाला आता है, बहुत अच्छी बात है, जो नए स्टूडेंट से ध्यान से सुनिएगा, भी बहुत बढ़िया कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको इसमें, दूसरी चीज, आपको बोला है, P और W में से कोई एक end पर होना चाहिए, तो इसमें से भी आप P को अगर उस end पर रखना चाहो, तो रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, वहाँ पर रख सकते हो, dot method लगा देंगे, dot method आ करेंगे सबसे पहले तो conditions को, चलिए, अब सबसे पहले देखते हैं कि कौन सी condition को हम यहाँ पर merge कर सकते हैं, W से blue, yellow और WP के left side में होगा, 2% छोड़कर, W के left में orange होना चाहिए, ठीक है, तो दोस्तों यह question में कुछ भी करने की ज़रूद नहीं थी, direct आप लोगों का question solve हो रहा है, भी P को ले लो यह वाले end पर, ठीक है, P को ले लो उस वाले end पर, पी के left में W लेना है, north facing करा देते, left side में 2 छोड़कर W यहाँ पर आ जाएगा, आ सकता है, भी P को मैंने ले लिया right end पर, यह देखो end बोला था, दोनों में से कोई यह का end, मैंने P को end पर ले लिया, दो परसंट छोड़कर left में W था, तो मैंने P को north face कराया, मतलब सारे के सारे north facing हो गए, ठीक है, सारे north facing हो गए, आप क्या किया भी, मैंने यहाँ पर W को बना दिया, दो परसंट छोड़कर, अब क्या बोला भी, सबके north है न, तो बोला था न, W के left में T orange होना चाहिए, इसी वज़ास से मैंने इसको W को end पर नहीं लिया, अगर मैं W को end पर ले लेता, तो वो तो possible ही नहीं हो पाता न, भी, कि उसके left side में T जाए, उमीद करता हूं समझ रहे होगे इस चीज़ को, ये चीज़ possible ही नहीं हो पाती, क्योंकि आपको बोला है P के left side में W है, तो W के left में T वो possible ही नहीं हो पाएगा, अगर W को हम end पर लेंगे तो, ठीक है, ये तो बहुत ही simple वाला question था, clerk level है ये, ठीक है, अब इसके बाद देखिए दोस्तों कौन सी condition को हम set कर सकते है, W जो है, वो yellow है, तो यहाँ पर लिख देते हैं yellow, ठीक है, ये condition हो गई हमारी, S end पर आना चाहिए, अगर P उस end पर आ चुका है, तो S इस end पर आएगा, confirm हो गया ये वाला, ठीक है, W के left side में T orange आपको रखना है, मतलब T orange के लिए आपके पास ये तीन जगा दिखती है, ये तीन जगा आपके पास किसके लिए दिख रही है भी, T orange के लिए दिख रही है, और देखो क्या चीज है, और है हमारे पास, एक ये वाली condition थी दोस्तों, देखिएगा, W यलो से एक छोड़कर blue आपको लेना है, W यलो से एक छोड़कर blue आपको लेना है, मतलब कि W यलो से एक छोड़कर blue या तो यहाँ पर होगा, या तो W से एक छोड़कर blue यहाँ पर होगा, ठीक है, ये वाली condition की बात कर रहा था मैं, अब देखो ब्लू से दो छोड़कर V वाइट होना चाहिए ब्लू से दो छोड़कर V वाइट होना चाहिए अगर मैं इस ब्लू से दो छोड़कर V वाइट को लू तो V वाइट यहां पर आ जायेगा इस blue से 2 छोड़ कर V white को लूँ तो V white यहाँ पर आ जाएगा, मतलब definitely बोल सकते हैं, W का neighbor भी हो सकता है, बोल सकते थे V white जो है, वो W का neighbor हो सकता है, अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजेगा, एक और चीज हम कर सकते हैं, रुख जाओ पहले, और देख लेते हैं इसमें, S और V वाली condition का कोई लेना देना नहीं है, इसमें, T orange रखने के लिए फिर एक जगा बचेगी, U और Q उधर तरफ हो जाएंगे, ठीक है, देखें दोस्तों, अगर यहाँ पर हम ऐसा करते हैं इसको, कि let's suppose, let's suppose कि V जो है, वो यहाँ पर आ रहा है, ऐसा, तो ऐसे case में क्या हो होगा दोस्तों, आप यहाँ पर यह जो S और Q आपको रखना था, U और Q जो आप लोगों को रखना था, वो यही कहीं पर रखना पड़ता है, U और Q आप लोगों को यहीं कहीं पर रखना पड़ता, भई, U यहाँ रखके, just right में Q रखते हैं, तो यह Blue नहीं हो पाएगा, प अब देखिए जब हमने V को यहाँ पर ले लिया है, तो हम कौन सी condition को set कर सकते हैं यह देखो, blue, let's suppose कि blue यहाँ पर है, ठीक है तो T orange, W से left में सिर्फ यही वाली जगह दिखती है, जहाँ पर आप T orange को रख पाऊगे, यह सिर्फ एक ही possibility बन रही थी ना इधर वाली, इसके अल चाहिए, तो कहाँ पर आप green और gray को रख सकते हो, और u और q को आप कहाँ पर रख सकते हो, u और q के लिए सिर्फ एक ही जगह दिखती है भाई, वो वाली, गलत होगा, wait करो ना, wait करो न, condition चेक कर रहे, u के just right में q, मतलब u यहाँ पर q, यहाँ पर, यही जगह हो सकती है, और क्या बच गया, भी, green के just right में आपको क्या लेना है, ग्रे लेना है, अब green के just right में ग्रे लेना है, लेकिन q जो है, वो green नहीं हो सकता, मतलब definitely आप यहाँ पर green को लोग है, ऐसा, तो बचा क्या दोस्तों, आप लोगों के पास color, brown से left तरफ में black, तो यह हो गया black, यह हो गया brown, इसको एक बार चेक करो, condition को, इसमें क्या गलत है कोई बता सकता है, एक नाम जो बच गया है, उसको भी रख देते हैं, p, q, r बचा था, r को यहाँ रख देते हैं, सही है क्या एक बार चेक करके बताओ तो भी जल्दी से, यह तो सही हो गया लग रहा है मुझे, कुछ गलत कर दिया हूँ, v2 छोड़के blue है, ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह वाली condition मैं नहीं देखा न, यह गलत कर दिया मैं, चलो, कोई दिक्कत नहीं, मतलब यह condition गलत हो रही है, ठीक है, तो यह पहली possibility जो थी, यह हमारी गलत हो रही है, क्योंकि v के साथ हम blue को नहीं रख सकते थे, यह दिक्कत नहीं है भई, देखो दोस्तों मैंने क्या बताया अब ही आप लोगों को, कि अगर मैं v को यहां पर ले रहा हूं, तो मतलब definitely मुझे blue को वहाँ पर लेना पड़ेगा, अगर मैं v को यहां ले रहा हूं, तो blue को यहां पर लेना पड़ेगा, यह तो confirm वाली बात है, कि भई अगर हम v को यहां लेंगे, तो blue यहां लेना पड़ेगा, और अगर हम v को यहां पर लेंगे, तो blue वहाँ पर जाएगा, यह वाली condition के according, ठीक है, तो अगर मैं v यहां पर लेकर check कर रहा था, तो मुझे क्या करना चाहिए था, भई, blue को यहां पर लेना चाहिए था, ऐसे लेना चाहिए था blue को वहाँ पर V यहाँ तो blue यहाँ अब देखो V जो था वो white था धान से सुनते जाओ condition चेक कर रहे हैं U और Q के लिए कौन सी जगा बचती है अगर मैं U यहाँ रखूँगा तो Q blue में Q blue में नहीं हो सकता मतलब U Q पॉसिबल नहीं है तो U Q के लिए सिर्फ यही वाली जगा दिखती है आपको तो ऐसे case में W के left side में T orange जो है वो आप नहीं रख पाओगे मतलब आपकी condition गलत हो रही है सिर्फ एक condition आपकी बनती है वो है V को उस तरफ लेना यही condition आपकी बनती है दोस्तों अब देखिए U के right में Q जो है वो blue नहीं हो सकता मतलब U के right में Q को मैं यहाँ पर नहीं रख सकता तो मुझे U को यहाँ पर और Q को यहाँ पर रखना पड़ेगा तब ही यह possible है W के left में आपको अगर लेना है T orange तो T यहाँ पर orange हो गया ठीक है इसके अलावा दोस्तों और क्या बच गया था हमारे पस एक नाम बचा था R P Q R ठीक है और इससे पहले मैंने और क्या रखा था उसको भी रख देते हैं अब V जो था वो white था यह question solve हो गया न एक दो चीज़े बस बची उसको मैं काट देता हूँ पहले यह देखो blue V white हो गया क्या blue V white हो गया इसको काट देते हैं W के left में T orange यह भी हो गया इसको भी काट देते हैं और क्या बच गया था हमारे पास green के just bugle में gray तो green के just bugle में gray यही पर होगा ठीक है अब बचता है brown के left में black तो यह brown और left side में black यह आपका question solve हो गया है यह condition मैं miss कर दिया था अच्छा एक चीज और बता देता हूं दोस्तों कि जो मेरे से अभी गलती हुई इस type की गलती आप से ना हो उसके लिए मैं एक तरीका बता रहा हूं कभी भी ऐसी कोई condition को जब आप ऐसे note करते हो ना कि blue यहां तो V यहां V यहां तो blue यहां तो ऐसे मत लिखा करो जैसे मैंने लिखाए ठीक है इसको लिखने का तरीका ऐसा नहीं होता इसको लिखने का तरीका यह होता है कि pair बना दो इन में बिल्कुल एक बर चेक कर लेते हैं दोस्तों, अब काफी लोग सोच रहे होंगे कि सर ये साहूथ है तो कुछ नहीं दोस्तों बस इसको ऐसे घुमा देना है पलट देना है पूरा, उधर से ऐसे पकड़ के ऐसे इसको घुमा दो ऐसा तो हमारा आंसर बनेगा STUQWRP, बिल्कुल सही है चलिए, नेक्स्ट क्वेशन जल्दी बनाईए आज भी दोस्तों मेंस लेवल का पजल में रात को क्लास एक लूँगा अगर टाइम मिला तो वरना डाउट सेशन होगा आज क्योंकि आज संडे है तो उससे पहले वैसे मैं एक D.I. का क्लास लूँगा Profit and Loss Based D.I. बहुती सिंपल वाला जो की Prelims में पूछा जाता है उस Prelims Level वाला जिसको Profit and Loss का थोड़ा भी concept clear यह थोड़ा बहुत भी आता है उसके लिए वो question बिलकुल हलवा रहेगा तो next class होगी D.I. की आधे से एक घंटे बाद यह class खतम होने के तीन मिनट का समय भी वैसे तीन मिनट नहीं लगेंगे इसमें box puzzle है D.Method लगाओ अगर numbering दे दिया है तो D.Method की भी जरूद नहीं पड़ेगी blood relation वाला puzzle ठीक है कोशिश करेंगे दो तीन class के अंदर blood relation वाला puzzle भी करें चलिए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों काफी लोगों ने solve कर लिया होगा अभी done के messages भी आ रहे हैं काफी सारे students के देखिए क्या बोल रहा है दोस्तों यहां पर question में बोल रहा है आपको eight boxes no p q r st u were arranged from top to bottom but not necessarily in the same order u is not placed immediately below s u जो है वो s के immediate नीचे नहीं होगा ठीक है और क्या बोल रहा है only two boxes are placed between the box o and r o और r के बीच में दो boxes है ठीक है o is placed above box r o जो था वो r के उपर side है मतब ऐसा बोल सकते हैं इसको आगे आपको बोल रहा है only one box is placed between the box o and s o और s के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक ही box है t is placed immediate below box r t जो है वो r के immediate नीचे है ठीक है no box is placed between n and p n और p के बीच में कोई भी box नहीं है मतलब n के या तो उपर में p होगा या तो नीचे में p होगा ठीक है और क्या बोला है आपको n is placed below box o n जो है वो o के नीचे कहीं पर रखा गया है तो बोल सकते हैं कि n जो है o से ऐसा नीचे की तरफ में n कहीं पर होगा n is not placed adjacent to box t n जो है वो t वाले से adjacent नहीं है मतलब t के नीचे की तरफ नहीं होना चाहिए मतलब जस्त नीचे है तो हम बोल सकते हैं t के adjacent नहीं है मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए और क्या बोला है N is placed above P N जो है वो P के उपर रखा गया है मतलब हम बोल सकते हैं N और P ऐसा होगा U is not placed at topmost position U top पे नहीं होना चाहिए S के नीचे नहीं है और top पे भी नहीं है ठीक है U जो है वो S के just नीचे नहीं है top पे भी नहीं है Q is placed below box U Q जो है वो U के नीचे रखा गया है तो इसको ऐसा बोल सकते है Hello कैसे बने का जल्दी बता हो बहुत ही हला आधे लोग तो औरली solve कर लिए होंगे दोस्तों सबसे best चीज बता रहा हो जो dot method हम लगाते हैं उसको कैसे use करना है यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा यह वाली condition आपको दिखरी है यह सबसे बड़ी वाली condition आपको दिखरी है अगर इस condition को मैं लेता हूँ यहाँ पर ऐसा मान लो कि यह O है तो O से 2 boxes छोड़कर R और T थे मतलब कि यह 2 boxes छोड़कर R और T लेना था अब ध्यान से सुनिया का दोस्तों आप लोगों को बोल रहा है O से 1 छोड़कर S रखना है तो O से क्या हो सकता था वही एक छोड़कर ऊपर की तरफ यहाँ पर S हो सकता था हो सकता था ना या फिर O से 1 छोड़कर यह यहाँ पर यह वरी जग़ा पर S होता ऐसा यही दो चीज़े बन रही थी possible cases कि या तो O से 1 छोड़कर उपर की तरफ में S हो या तो O से 1 छोड़कर यहाँ पर S हो ठीक है अब यहाँ पर आप लोगों को क्या बूला गया था दोस्तों कि S के जस्ट नीचे U नहीं होना चाहिए दूसरी बात कि P के जस्ट उपर N होना चाहिए मतलब यह दोनों साथ में आने चाहिए यह दोनों साथ में आने चाहिए confirm है एकदम और O के नीचे ही आपको चाहिए था भई तो अगर O के नीचे ही हमको N और P को रखना है मतब हम बोल सकते हैं हम एक चीज बोल सकते हैं कि N और P अगर O के नीचे आएगा तो या तो ये वाली जगा पे आएगा या तो T से 1 परसंट छोड़कर नीचे की तरफ आएगा ऐसा यहां पर N और P बहु सकते हैं हाई या ना बहु सिंपल सी चीज है न यह दिये देखो आप लोगों को क्या बोला गया था कि N और P जो है वो साथ में है N जो है वो O से नीचे है तो O से नीचे या तो आप N और P को यहां पर रखते या तो भई T से एक परसंट छोड़कर N और P रखते क्यों ऐसा करते क्यों कि आपको बोलाए कि N जो है वो T का नेबर नहीं है मतलब T से जस्ट यहां पर आप आप N को नहीं रख सकते तो इस एक परसंट छोड़कर N और P को नीचे रखना पड़ता मतलब यहाँ पर अगर मैं boxes पूरे count करूं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 लोग हो रहे हैं 8 boxes हो रहे हैं तो मतलब S को हम यहाँ पर ले सकते थे ऐसा अब U अगर आप लोगों को बोला गया था कि U जो है वो top पर नहीं है और U जो है वो S के immediate नीचे भी नहीं है U के नीचे ही Q होना चाहिए तो U वाली condition यहाँ पर गलत हो जा रही है गलत नहीं सही हो रही है सही हो रही है ठीक है यह देखो U को रखेंगे हम यहाँ पर और इसको S को रखेंगे U से नीचे Q को रखेंगे यहाँ पर अब चेक करो भी एक बार condition को अब चेक करो एक बार दो ही जगा बच रही थी न वह यू को मैंने यहां रख दिया अब क्या-क्या बोला था ध्यान से देखते जाना यू जो है टॉप पे नहीं है यू जो है वो टॉप पे नहीं है ठीक है S के जस्ट नीचे यू नहीं होना चाहिए S के जस्ट नीचे यू नहीं है ये भी ठीक है यू के नीचे क्यू होना चाहिए तो यू के नीचे क्यू है ये भी ठीक है हो गया सौल अच्छा उस वाले में क्या गलती होती उस चीज को भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को कुछ लोगों को उसमें doubt होगा कि सर्फ वो वाला क्यों नहीं यही वाला क्यों तो चलिए मैं बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा अगर दोस्तों मैं S को यहां ना लेके उपर की तरफ लेता तो क्या possibility बनती हमारी और क्या गलत होता उसको ध्यान से देखेगा बई एक छोड़कर S यहां पर हम ले लेते ठीक है अब दोस्तों हमारे पास क्या था एक दो तीन चार पांट छे साथ साथ बॉक्सेस अल्रेडी हो चुके है मतब डेफिनेटली आप N और P को यहां तो ले नहीं सकते होना चाहिए तो U के नीचे ही अगर क्यू लेना है तो या तो आप उसको S के नीचे रखते यू को वो गलत हो जाता या फिर आप यू को ऐसे टॉप पे रखते वो भी गलत हो जाता दोनों ही केसे गलत हो जाते समझ में आया तो U की जो कंडिशन है पोजिशन जो है वो फिक्स नहीं हो पाती क्योंकि S के नीचे भी नहीं आ सकता U और S के उपर मतलब टॉप पे भी नहीं आ सकता U तो U के नीचे क्यों कैसे रख सकते हो तो यह गलत हो जाता आपका इससे पहले जो हमने बनाया था वो वाला बिल्कुल सही था यह देखो O से 1 छोड़कर S नीचे O से 2 छोड़कर R T और T से 1 छोड़कर N और P तो यहाँ पर देखो U के नीचे क्यों यह वाला बिल्कुल हमारा सही था उमीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को आज बहुत सारी चीज़े सीखने को मिली होंगी तो एक फीचर है Unacademy Plus पे और Iconic पे अगर आपने सब्सक्रिप्शन लिया हुगा है तो आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं जिसको हम बोलते हैं आप टीचर को देख के उसका सॉलुशन आपको करवा सकते हैं इसके लावा दोस्तों एक और फीचर जो है वह रेज हैंड का फीचर यह आप लोगों को उमीद होगा उमीद करता हूं कि आप लोगों को यह पता होगा ऐसके बारे में अगर नहीं पता तो अभी पता चल जाएगा डोस्तों यह जो फीचर में आप तीचर से जिसकी भी क्लास आप अटेंड कर रें। उनसे आप बात कर सकतेmus तो आपने रेज हैंड किया अगर टीचेर ने एक सांथ नहीं करसकते ना तो जिसकी भी एक सेप्ट करेंगे रिक्वेस्ट को उससे टीचर बात कर सकते तो घेली के डेली हर class में 2-4-5 student से बात हुई जाती है ठीक है तो उमीद करता हूँ दोस्तों आप इस चीज का भी benefit उठाएंगे classes में अगर आपने iconic का subscription लिया हुआ है तो और channel को अगर आप लोगों ने subscribe नहीं किया तो जरूर channel को subscribe कर दीजेगा, bell icon को press कर दीजेगा ताकि आने वाले videos की notification आप लोगों मिलते रहे you can and you will अगर आप चाहो तो all the best